नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल के ऊपर। मेरा नाम है संदीप। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। आज दोस्तों हम शुरू करने जा रहे हैं Building Materials का मैराथन session. इस session के अंदर दोस्तों जितने भी टॉपिक Building Material के हैं वो सारे कवर करेंगे हम, और साथ ही साथ में उनके अंदर किस प्रकार के सवाल आते हैं ये भी देखेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कैसे होंगे और उनके आंसर्स क्या होंगे। सभी को नमस्कार, सभी को good evening, a very good evening to all of you. हाँ जी, सभी को गुड इवनिंग, सभी को नमस्कार। तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारे आज के इस session को। सबसे पहले बात करते हैं Building Material के बिल्कुल बेसिक्स की। और एक्सक्यूज मी, हाँ जी, सभी को नमस्कार। बेसिक से शुरू करते हैं, चलो तीस सेकंड और वेट करते हैं, कुछ और दोस्त आ जाए फिर उसके बाद स्टार्ट करते हैं। इंडिया हार गई, मैंने मैच देखा नहीं दोस्त, इस बार कोई भी मैचेस नहीं देखे। चलो शुरू करते हैं। और सभी को नमस्कार, let's begin. इसका पीडीएफ टेलीग्राम में डाल देना, जो भी दोस्त जिनको भी पीडीएफ कंटेंट चाहिए, कुछ भी कंटेंट चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो वहां पे सारे लिंक्स हैं, टेलीग्राम के भी, INSTAGRAM के भी, जैसे भी सोशल मीडिया लिंक्स सारे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे। उसमें जा करके आप वहां क्लिक करके TELEGRAM CHANNEL है Sandeep Jyani नाम से, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Let us begin, शुरू करते हैं दोस्तों। और जो जो बातें बताई जाएं उन पर फोकस रखिएगा, ध्यान रखिएगा। ऐसा नहीं है कि सिंपल चीज़ें पूछी नहीं जाती, बहुत ही सिंपल चीज़ें जो हर टॉपिक के बिगिनिंग में होती हैं, स्टार्टिंग में होती हैं, वो एज it is exam में हमसे पूछ ली जाती हैं और कभी-कभी हम उन चीज़ों के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं बस। ठीक है, लेट्स बिगिन। डेंसिटी की अगर हम बात करें दोस्तों तो Brick की जो डेंसिटी होती है 2.5 से लेकर के 2.8 के बीच में होती है। ग्रेनाइट जो है उसकी उससे थोड़ी सी ज्यादा 2.6 से लेकर के 2.9, और वुड की अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली हल्का होता है, पानी के ऊपर भी तैरता है वो तो, तो 1.5 से 1.6, और अगर Steel की बात करें 7.8 से लेकर के 7.9। बल्क डेंसिटी की अगर हम बात करें, ये हमने बात की है डेंसिटी की, बल्क डेंसिटी तो Brick के केस में 1600 से लेकर 1800 हो जाएगी, ग्रेनाइट में 2500 से 2700 के बीच में, सैंड के केस में 1450 से 1650 के बीच में, पाइन वुड के केस में 500 से 600, और Steel की 7850 आपको पता ही है। ट्रू या एब्सोल्यूट स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है unit weight of solid upon unit weight of water. Apparent या मास स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है total unit weight upon unit weight of water के बराबर। पोरोसिटी होती है कितने वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स है with respect to total volume, और void ratio volume of void upon volume of solid होता है। हाइग्रोस्कोपी किसको बोलते हैं? <clears throat> It is the property of material to absorb water vapour from moisture. तो मॉइस्चर को, ह्यूमिडिटी को एब्जॉर्ब कर लेना, इसको क्या बोल देते हैं? हाइग्रोस्कोपिक बोल देते हैं, हाइग्रोस्कोपी। नेक्स्ट, वाटर एब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो वाटर को एब्जॉर्ब कर लेना वाटर एब्जॉर्प्शन कहलाएगा। कितना अमाउंट ऑफ वाटर को वो एब्जॉर्ब कर सकता है, उसमें कितने वॉइड्स हैं, इसके ऊपर ये डिपेंड करेगा। वेदरिंग रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें तो कभी जो वेदर की कंडीशंस है, ऑल्टरनेट वेट और ड्राइंग है, इनके अगेंस्ट कोई मटेरियल कितना रेजिस्टेंस शो कर सकता है, इसे हम उसकी वेदरिंग के अंदर रेजिस्टेंस बोलते हैं। फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें तो कोई भी मटेरियल के ऊपर अगर पोर्स हैं, वॉइड्स हैं, खाली जगह अगर उसके ऊपर अवेलेबल है, उसके अंदर कोई अगर लिक्विड आ गया जैसे कि वाटर, और टेम्परेचर गिर जाने के कारण वो फ्रीज हो गया, तो वो अब उस फ्रीजिंग को, फ्रीज हो जाने के कारण वो वॉल्यूम ज्यादा ऑक्यूपाई करेगा। जब वो फ्लूइड ज्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा तो उस मटेरियल के ऊपर वो स्ट्रेस लगाएगा जिसमें जाकर के वो फ्लूइड बैठा था। तो इसे बोलते हैं कि फ्रॉस्ट का एक्शन लगना उसके ऊपर, फ्रीजिंग एंड थॉइंग, कभी वो एक्सपेंड हो रहा है कभी कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। तो जो मटेरियल उसको रेजिस्ट करता है उसको हम बोलते हैं frost resistance. Under such condition the water contained by pores increases in volume up to 9% on freezing, thus the walls of pores experience considerable stresses. Heat conductance, heat conductance की अगर हम बात करें तो वॉइड्स के थ्रू तो ज़्यादा अमाउंट ऑफ हीट ट्रेवल नहीं करेगी। सॉलिड पार्टिकल जो कनेक्टेड हैं उनके थ्रू कितना हीट ट्रांसफर हो सकता है किसी मटेरियल के थ्रू, वो उसका हीट कंडक्टेंस कहा जाता है। रिफ्रैक्टरीनेस जो बताई जाती है that is basically कि हाई टेम्परेचर को कोई मटेरियल कितना रेजिस्ट कर पा रहा है, उसे हम बोलते हैं उसकी रिफ्रैक्टरीनेस। पर्टिकुलरली अगर हम टेम्परेचर रेंजेस की हम बात करें यहाँ पर, तो material resisting prolong temperature of 1580 degree Celsius और more are known as refractory material. तो 1580 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा जो टेम्परेचर जिनके ऊपर लगता है ऐसे मटेरियल को हम क्या बोलते हैं, refractory material. High melting materials can withstand 1350 to 1580 और लो मेल्टिंग वाले जो हैं वो 1350 से कम तक का टेम्परेचर। चलें आगे, चलिए नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं Cement. Cement पढ़ने से पहले आपके जो कुछ बातें हैं वो मैं बता देता हूं, उसके बाद दोस्तों प्लीज पढ़ाई पर फोकस रखिएगा। PDF कंटेंट्स जो हैं वो टेलीग्राम पर अपलोडेड हैं, मॉक टेस्ट के हाँ नहीं है, लेकिन मॉक टेस्ट के जो भी क्लास के अंदर सॉल्यूशन थे वो ऑलरेडी आप देख चुके हैं, फिर भी आपको उनकी PDF चाहिए तो वो भी मिल जाएगी आपको। अभी जो चीज़ें चल रही हैं वो आप कर लीजिएगा। मॉक टेस्ट आज क्यों नहीं हुआ, इसलिए नहीं हुआ दोस्तों, सुबह फ्लूइड मैकेनिक्स हमने रिवाइज किया था, अभी शाम को हम अभी Building Materials पढ़ रहे हैं, तो ऑलरेडी काफ़ी सारी चीज़ें चल रही हैं। तो एक दो चीज़ें और बची हुई हैं, ट्रैफिक इंजीनियरिंग की आपकी मैराथन बची हुई है वो भी हो जाए, फिर मॉक टेस्ट जो बचा हुआ टाइम हमारे पास है उसके अंदर वो भी कर लेंगे। और चलिए let us begin. Cement की अगर हम बात करें तो अब बिल्कुल कॉलेज वाले ज्ञान की यहाँ पे बातें नहीं करेंगे कि कॉलेज में जैसे पढ़ते हैं Cement के ऊपर एक लेख लिख देते हैं पूरा का पूरा। हम यहाँ पे बात करेंगे एग्जाम में क्या क्या चीज़ें पूछते हैं। Cement आपको पता है what is Cement. काम की चीज़ों पे चलते हैं। काम की चीज़ें यहाँ पर यह है कि Cement की अगर हम बात करें तो Joseph Aspdin was the first to introduce Portland cement in 1824, formed by heating mixture of limestone. Limestone से Cement बनती है, आपको पता ही है मेजर कॉम्पोजिशन के अंदर लाइमस्टोन आता है, तो जोसेफ एस्पिडीन ने ये बनाया था। नेक्स्ट अगर आगे हम बढ़े Cement से रिलेटेड तो आर्जिलेशियस और कैल्शियस क्ले कंटेनिंग और Lime कंटेनिंग कंपाउंड से मिलकर के ये बनता है। Lime, सिलिका, एल्यूमिना, Lime सबसे ज्यादा क्वांटिटी में, फिर सिलिका, फिर एल्यूमिना, तो मेजर क्वांटिटीज के अंदर यही आता है। 62 से 65, 17 टू 25, 3 टू 8%। उसके बाद आपका फेवरेट क्वेश्चन कि जिप्सम क्या है, रिटार्डर है। जिप्सम इसके अंदर हम ऐड देते हैं, ऐड कर देते हैं ताकि उसका सेटिंग टाइम हम बढ़ा पाए। नेक्स्ट आगे बढ़े अगर हम तो Lime जो है वो स्ट्रेंथ इंपार्ट करता है, साउंडनेस इंपार्ट करता है। अगर ज्यादा हो जाएगा Lime, Lime की क्वांटिटी अगर ज्यादा हो जाएगी तो उस केस के अंदर <clears throat> वो एक्सपेंड करवाएगा, Cement को डिसइंटीग्रेट करवा देगा, वॉल्यूम चेंजेस करवाएगा ये। तो ये हो जाता है Lime की वजह से क्या क्या पॉजिटिव्स क्या नेगेटिव्स। अगर Lime कम रह जाएगा तो स्ट्रेंथ ऑब्वियसली Cement की नहीं आ पाएगी। तो 62 से 65% ये था। सिलिका की अगर हम बात करें तो सिलिका जो है वो स्ट्रेंथ इंपार्ट करता है, अगर एक्सेस में हो जाएगा तो स्ट्रेंथ भी इंक्रीज करेगी, अगर 17 से 25% से ज्यादा हो जाएगा तो स्ट्रेंथ भी इंक्रीज करेगी, लेकिन <coughs> उसका, उससे उसका सेटिंग टाइम जो है वो भी इंक्रीज कर जाएगा। तो ये इसका एक ड्रॉबैक है। नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़े तो एल्यूमिना, एल्यूमिना जो है वो क्या करता है, क्विक सेटिंग प्रॉपर्टी इंपार्ट करता है। एल्यूमिना Brick के केस में प्लास्टिसिटी इंपार्ट करता है, लेकिन यहां पर क्विक सेटिंग प्रॉपर्टी जो है वो इंपार्ट करता है। ये क्लिंकरिंग टेम्परेचर जो Cement के क्लिंकर्स फॉर्म होते हैं उनको भी रिड्यूस करने में मदद करता है। जिप्सम जो है वो क्या करता है, इनिशियल सेटिंग टाइम को बढ़ा देता है। आयरन ऑक्साइड जो है वो कलर इंपार्ट करता है, स्ट्रेंथ इंपार्ट करता है, हार्डनेस इंपार्ट करता है। मैग्नीशिया की अगर हम बात करें <coughs> तो it impart strength and colour. Excess में अगर हो जाएगा तो Cement अनसाउंड हो जाएगी मैग्नीशिया की वजह से, Lime की वजह से, मैग्नीशिया की वजह से, सल्फर की वजह से Cement अनसाउंड हो सकती है। Lime की वजह से और मैग्नीशिया की वजह से अनसाउंडनेस पता की जा सकती है। सिर्फ Lime की बात करें तो ली चैटलियर अपरेटस, मैग्नीशिया की अगर हम बात करें तो ऑटोक्लेव अपरेटस, उससे पता कर सकते हैं Lime एंड मैग्नीशिया का। सल्फर की वजह से अनसाउंडनेस पता नहीं की जा सकती। उसके बाद मैग्नीशिया एक से तीन परसेंट होता है। नेक्स्ट अगर आगे बढ़े हम तो सल्फर एक से तीन परसेंट के बीच में होता है। It is also responsible for imparting soundness. Next alkalis की अगर हम बात करें तो ये Cement के सेटिंग टाइम को एक्सेलरेट कर देता है, एफ्लोरेसेंस आ जाता है एल्कलीज के कारण। फिर उसके बाद बोगस कंपाउंड्स ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो Cement के प्रोसेस के अंदर फॉर्म होते हैं। Cement के अंदर जैसे ही हम वाटर ऐड करते हैं उसके बाद ये फॉर्म होने शुरू हो जाते हैं। Various constituents combine in burning and form cement clinker. The compounds formed in the burning process have properties of setting and hardening in presence of water. Tricalcium aluminate जिसको सेलाइट बोला जाता है, टेट्राकैल्शियम एल्यूमिनोफेराइट जिसको फेलाइट बोला जाता है, ट्राइकैल्शियम सिलिकेट जिसको एलाइट बोला जाता है, डाइकैल्शियम सिलिकेट जिसको बेलाइट बोला जाता है। ट्राइकैल्शियम एल्यूमिनेट की बात करें तो क्विक सेटिंग जो है ये प्रोवाइड करता है इनिशियल सेट या फिर क्विक सेट या फिर Cement जो शुरू में हार्ड नजर आती है आप उसकी शेप नहीं चेंज कर पा रहे हैं तो वो किसके कारण होता है, ट्राइकैल्शियम एल्यूमिनेट सी थ्री ए के कारण होता है। इनिशियली हीट ऑफ हाइड्रेशन ये ज्यादा प्रोवाइड करता है। टेट्राकैल्शियम एल्यूमिनोफेराइट, सॉरी इनिशियली नहीं, ओवरऑल जो इसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन होती है वो सबसे ज्यादा होती है इसकी। Then talking about tetracalcium aluminoferrite C four A F, इसकी अगर हम बात करें तो ये भी लगभग 24 घंटे के अंदर फॉर्म हो जाता है। हीट ऑफ हाइड्रेशन इनिशियली ये ज्यादा करता है या फिर रेट ऑफ हाइड्रेशन जो होता है वो इसका ज्यादा होता है। ये भी फ्लैश सेट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, लेकिन इतनी हीट टोटल अमाउंट में नहीं जनरेट करता जितनी सी थ्री ए ने की थी। ट्राइकैल्शियम सिलिकेट इनिशियल स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इनिशियल स्टेजेस में लगभग एक महीने तक ये रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके बाद डाइकैल्शियम सिलिकेट जो है धीरे धीरे वो अपनी स्ट्रेंथ कंट्रीब्यूट करना शुरू करता है। If early strength is required तो सी थ्री एस की क्वांटिटी को इंक्रीज करो, लेटर स्टेजेस में स्ट्रेंथ चाहिए तो सी टू एस की क्वांटिटी जो है वो इंक्रीज कर दो। हीट ऑफ हाइड्रेशन की बात करें तो सबसे ज्यादा होती है सी थ्री ए की, फिर सी थ्री एस की, फिर सी फोर ए एफ की और फिर सी टू एस की। लेकिन अगर रेट ऑफ हाइड्रेशन की बात करें कि कितने अमाउंट में कौन जनरेट कर रहा है तो उस केस में सी फोर ए एफ सबसे ज्यादा, फिर सी थ्री ए, फिर सी थ्री एस, फिर सी टू एस होता है। यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ Cement के अंदर क्या क्या चीजें की जाती हैं, दो मेथड हैं, ड्राई मेथड और वेट मेथड हमारे पास। ड्राई मेथड के अंदर क्या करेंगे, जो क्ले कंटेनिंग कंपाउंड और कैल्शियम कंटेनिंग कंपाउंड को बहुत ही छोटा छोटा पीस करके आपस में मिक्स कर दिया। फिर उसके बाद हमने इसकी प्री हीटिंग करवाई 800 डिग्री सेल्सियस के ऊपर और फिर उसके बाद इसको किल में हीट किया 1400 से 1500 डिग्री सेल्सियस तक, क्लिंकर्स फॉर्म हो गई, फाइन ग्राइंडिंग करके ठंडा करके फिर पैक कर दिया। That's it. Wet process के अंदर यहाँ पर इनकी बस स्लरी बना देते हैं, पानी के साथ मिक्स कर देते हैं। तो इतना ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट इनसे नहीं है। ये टेम्परेचर्स की वैल्यू है जो आपको याद रखनी है, 1400 से 1500 डिग्री सेल्सियस या फिर 1500 से 1600 degree Celsius. Testing of cement के अंदर आते हैं, दो प्रकार के टेस्ट होते हैं, एक फील्ड में करते हैं, एक लैब में करते हैं। फील्ड वाले टेस्ट के ऊपर चलते हैं। फील्ड के टेस्ट जो हैं, सबसे पहले आप Cement का कलर देखेंगे, यूनिफॉर्म ग्रे कलर दिखना चाहिए। फिर उसके बाद उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज के टेस्ट करेंगे कि आप अगर Cement को अपने हाथों में लेंगे तो वो स्मूथ फील होनी चाहिए, रफ फील नहीं होनी चाहिए, उसके बीच में कोई भी कंकर पत्थर वो आपको नहीं महसूस होनी चाहिए, कोई भी लंप्स जो है वो महसूस नहीं होने चाहिए, उसके अंदर मॉइस्चर जो है वो नहीं होना चाहिए, कोई भी मॉइस्चर उसमें नहीं होना चाहिए। फिर उसके बाद नेक्स्ट टेस्ट की अगर हम बात करें तो फिजिकल प्रॉपर्टी टेस्ट के अंदर ये आता है कि अगर आप Cement को पानी के अंदर डालते हैं, cement should float for little time and then sink in water and should not float over the surface. थोड़ी सी देर फ्लोट करें फिर सिंक कर जाए। स्ट्रेंथ टेस्ट की अगर हम बात करें तो एक 200 बाई 25 बाई 25 mm का ब्लॉक हम लेंगे, 150 mm अपार्ट सपोर्ट्स के ऊपर रख करके फिर लोड लगाएंगे 340 न्यूटन का, उतने के ऊपर ये ब्रेक नहीं होना चाहिए। तो ये आपके पास स्ट्रेंथ का टेस्ट होता है। नेक्स्ट अगर आगे हम बढ़े तो लैब के टेस्ट की बात करें। लैब के टेस्ट कौन कौन से हैं? Fineness test, standard consistency test, setting time test जिसमें इनिशियल और फाइनल आ जाते हैं, साउंडनेस का टेस्ट, स्ट्रेंथ का टेस्ट, केमिकल कंपोजिशन टेस्ट। बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले फाइननेस टेस्ट। फाइननेस मतलब Cement के पार्टिकल्स कितने छोटे हैं। तो I S sieve number 9 या फिर 90 माइक्रोन की सीव यूज की जाती है और जब Cement की सीविंग करवाएंगे, 15 मिनट तक Cement की सीविंग करवाई तो जो रेजिड्यू होता है इसके ऊपर जो बचेगा वो 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement के लिए। रैपिड हार्डनिंग Cement के लिए 5 और पोर्टलैंड पोजोलाना Cement के लिए 5% से ज्यादा सीव के ऊपर मटेरियल नहीं बचना चाहिए। एग्जाम में यह पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर उसके बाद दूसरा टेस्ट आता है हमारे पास Blain's air permeability test. Blain's air permeability test जो है वो स्पेसिफिक सरफेस एरिया के अकॉर्डिंग जाता है, पार्टिकल का साइज कितना छोटा है। तो Blain's air permeability apparatus test के अंदर वैल्यूज जो आनी चाहिए 2250, 3250 और 3000 सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम, इतनी कम से कम स्पेसिफिक सरफेस एरिया इनका होना चाहिए। तो इस पूरे आपका यहां पर ये जो स्लाइड है इसमें से कौन कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। I S sieve number 9 use करेंगे या 90 माइक्रोन की सीव यूज करेंगे, 10 5 5 वैल्यूज याद रखनी है। फिर उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करेंगे एयर परमिएबिलिटी टेस्ट की तो ब्लेन्स अपरेटस इस्तेमाल होता है, 2250, 3250 और 3000, ये वैल्यूज याद रखेंगे। ये बहुत बार पूछा जा चुका है 2250 वाला। अगर 3250 की बात करें तो लास्ट ईयर ही पूछा गया था, 3000 वाला हो सकता है इस साल आपसे पूछ लिया जाए, तो याद रखिएगा ये।
क्लियर? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी टेस्ट की अगर हम बात करें तो स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी टेस्ट जो है ये आप करते हैं वाइकेट अपरेटस से। इस अपरेटस को ध्यान से देख लीजिए। और आपने पेनिट्रोमीटर जो देखा था कंक्रीट का इनिशियल सेटिंग टाइम, जिसके अंदर हमने एक ग्राफ बनाया था कि पेनिट्रेशन रेजिस्टेंस कितना है, कितने टाइम में मिला, तो उसके अंदर 3.5 एमपीए के करस्पॉन्डिंग कितने टाइम में आपको 25 mm का पेनिट्रेशन मिला था, तो वो सारी चीजें वहां पर कंपेयर करते हैं। 27, अ, एमपीए के लगभग आप देखते हैं कि उस स्ट्रेस पर या उस पेनिट्रेशन रेजिस्टेंस तक आने के लिए कितना टाइम लगा था, तो वो कंक्रीट के इनिशियल और फाइनल सेटिंग टाइम थे। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं वाइकेट अपरेटस की। वाइकेट अपरेटस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जानकारियां क्या-क्या हैं? वाइकेट अपरेटस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जानकारियां ये है कि इसके अंदर एक प्लंजर होता है जिसका डायमीटर होता है 10 mm, 50 mm उसकी हाइट होती है, और वो आपने ध्यान से सुना नहीं, मैंने ये बोला था सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम अगर हो तो 2250, 3250, 3000, यहां पर मीटर स्क्वायर पर केजी में दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, जिन दोस्तों ने अभी तक इस session को लाइक नहीं किया, आप session को लाइक कर सकते हैं। स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी टेस्ट के अंदर आपको पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो प्लंजर का डायमीटर होता है 10 mm और इसकी हाइट होती है 50 mm। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आजकल क्या-क्या पूछने लग गया है कि ये जो आप यहां पर मोल्ड यूज करते हैं ना, इस मोल्ड की हाइट कितनी होती है, तो इस मोल्ड की हाइट होती है 40 mm। और आपसे क्या पूछता है कि ये जो प्लंजर है ये कितना इंसर्ट करते हैं इसके अंदर, तो टॉप से अगर हम बात करें तो 33 से 35 mm, और अगर बॉटम ऑफ द मोल्ड से बात करेंगे तो बॉटम ऑफ द मोल्ड से 5 से 7 mm। सो स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी वो मॉइस्चर कंटेंट है जिस मॉइस्चर कंटेंट के ऊपर आपका ये वाइकेट अपरेटस का ये जो प्लंजर है जिसका डायमीटर 10 mm, हाइट 50 mm, ये पेनिट्रेट करता है कितने डेप्थ तक, 33 से 35 mm from the top of the mould. और इस मोल्ड का टॉप डायमेंशन जो है वो कितना है, 80 mm है। इस मोल्ड का टॉप डायमेंशन कितना है, 80 mm है। ये आपको याद रखना है। तो कितना मॉइस्चर कंटेंट था उसमें, ये हम उसकी स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी बताते हैं। नेक्स्ट, सेटिंग टाइम टेस्ट के अंदर अगर हम बात करें तो सेटिंग टाइम टेस्ट वो setting time, initial setting time वो टाइम होता है जब cement starts to lose its plasticity, और ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement के लिए 30 मिनट्स होता है। इस टेस्ट को करने के लिए भी क्या करेंगे आप, सेम वाइगेट अपरेटस का इस्तेमाल करेंगे। तो उस टाइम के ऊपर जब आप 500 ग्राम सॉइल ले लेंगे, सॉइल नहीं Cement, 500 ग्राम Cement ले लेंगे और उसको 0.85 पी जिस मॉइस्चर कंटेंट के ऊपर आपका ये पेनिट्रेशन 33 से 35 mm का आया था ना, उस मॉइस्चर कंटेंट को तो बोलेंगे स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी पी। और अब इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट करने के लिए इस स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी का 0.85 टाइम्स कंसीडर किया जाएगा। इस स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी का 0.85 टाइम्स मॉइस्चर लेकर के अब आप टेस्ट करना स्टार्ट करेंगे। No, lower the square needle gently and release it quickly. Note the time required by needle to penetrate 33 to 35 mm from top. This time is called as initial setting time. जिस टाइम के ऊपर 33 से 35 mm का पेनिट्रेशन मिलता है उस वक्त हम कह देते हैं कि वो उसका इनिशियल सेटिंग टाइम है। फाइनल सेटिंग टाइम की अगर हम बात करें तो उस केस में lower the annular collar with needle gently and release it quickly. Final setting time is the time when annular collar fails to make an impression over the mold, but needle does show. Ordinary Portland cement के लिए ये 10 घंटे होता है, ये आपको ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। और कितने मॉइस्चर कंटेंट से गेज करते हैं हम, कितना पानी लेते हैं फाइनल सेटिंग टाइम या इनिशियल सेटिंग टाइम के अंदर, तो हम 0.85 times of standard consistency consider करते हैं। ये यहाँ पर नीडल कितना प्रोजेक्ट करती है, तो ये प्रोजेक्शन की वैल्यू जो है वो 0.5 mm है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा गया है। फटाफट से चलते हैं आगे। नेक्स्ट, ये जो आपको अपरेटस दिखाई दे रहा है जो प्रेशर कुकर जैसा सा है, तो इसे बोलते हैं Le Chatelier apparatus. Le Chatelier apparatus जो हमारा ये अनसाउंडनेस पता करता है, किसकी वजह से, Lime की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन कि 0.78 P times of water, P अगर स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी थी तो 0.78 टाइम्स ऑफ स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी के ऊपर हम Cement जो है उसकी अनसाउंडनेस को पता करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपसे पूछने के अच्छे खासे चांसेस हैं कि ली चैटलियर अपरेटस का डायमीटर कितना 30 mm, इसकी हाइट कितनी 30 mm, इसके ये जो आर्म्स होते हैं, ये जो इसके हाथ हैं, इनकी लेंथ जो है वो 165 mm होती है। ली चैटलियर अपरेटस की मदद से हम साउंडनेस किसकी वजह से पता करते हैं, Lime की वजह से पता करते हैं। ये आपको यहां पर याद रखना है। डिफरेंस इन रीडिंग जो आएगा जब आप इसका टेम्परेचर इंक्रीज कर लेंगे, हीट कर लेंगे इसको, तो जो जो Cement जो है उसके अंदर अब अनसाउंडनेस आई, उसकी वजह से उसका वॉल्यूम इंक्रीज हुआ, तो ये जो आर्म्स हैं इन दोनों के बीच का स्प्लिट आएगा, डिस्टेंस आएगा, तो ये जो स्प्लिट है ये 10 mm से ज्यादा नहीं आना चाहिए। फिर उसके बाद Lime एंड मैग्नीशिया की वजह से अनसाउंडनेस किसकी वजह से, आ, किस अपरेटस की मदद से पता करते हैं, ऑटोक्लेव अपरेटस की मदद से हम पता करते हैं। और इसके अंदर place in autoclave in which steam pressure is increase to 21 kg per centimetre square, और मोल्ड का साइज भी आप याद रख लीजिएगा 25 25 250, ये मोल्ड हम कंसीडर करेंगे। और 0.8% से ज्यादा इसके अंदर वॉल्यूम चेंजेस नहीं आने चाहिए। ऑब्जेक्टिव में आपसे ये पूछ सकता है। Lime एंड मैग्नीशिया दोनों की वजह से पूछे तो ऑटोक्लेव अपरेटस, सिर्फ Lime की वजह से पूछे तो ली चैटलियर अपरेटस आपको याद रखना है। फिर उसके बाद strength test, last year question आया था कि स्ट्रेंथ टेस्ट के अंदर जो Cement का स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं उसके अंदर कितना मॉइस्चर कंटेंट कंसीडर किया जाता है। Cement और एन्योर सैंड लिया जाता है, one is to three, three proportion के अंदर लिया जाता है। P by four plus three point five इतना परसेंट ऑफ मॉइस्चर कंटेंट जो है standard consistency divide by four plus three point five इतना हम कंसीडर करते हैं। नेक्स्ट फेवरेट क्वेश्चन, 70.5 mm का मोल्ड कंसीडर किया जाता है जब टेस्टिंग ऑफ Cement करते हैं, कंक्रीट करते हैं, तब 150 बाई 150 बाई 150 कंसीडर किया जाता है। फिर उसके बाद 28 दिवस पर जो स्ट्रेंथ आती है, अगर 33 ग्रेड की Cement की बात करें तो 33 आएगी, 7 डेज पे बात करेंगे तो 2/3 आएगी, 3 डेज पे बात करेंगे तो 50% आती है। नेक्स्ट आगे बढ़े अगर हम तो कुछ और डेटा, अगर आपसे कुछ ऐसा सवाल भी पूछ लिया जाए, मान लीजिए कि एक साल बाद बताएं, तो एक साल बाद कितनी स्ट्रेंथ हो जाती है Cement के अंदर, जितनी उसकी 28 दिवस की स्ट्रेंथ थी उसके 1.5 टाइम स्ट्रेंथ आ जाती है। 1.5 टाइम्स 12 मंथ्स पे जितनी, अ, 12 मंथ्स पे जो स्ट्रेंथ आती है वो 1.5 टाइम्स स्ट्रेंथ होती है, जितनी स्ट्रेंथ आपको मिलती है 28 दिवस पर। नेक्स्ट 7 डेज पर 2/3 आपको ट्वेंटी एट, अ, 28 तक का तो पता ही है। 2 मंथ पर 1.1 टाइम्स होती है, 3 महीनों में 1.2 होती है, 6 के अंदर 1.4 टाइम्स होती है। नेक्स्ट, जब आप टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं, ब्रिकेट टेस्ट करते हैं, तो ब्रिकेट टेस्ट के अंदर जो मॉइस्चर होगा वो P by five plus two point five percent consider किया जाता है। और ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement के लिए ये वैल्यू 2 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर 3 दिन पर होनी चाहिए, 2.5 जो है वो 7 डेज पर होनी चाहिए। ब्रिकेट के डायमेंशंस की अगर हम बात करें तो ये वाला डायमेंशन आप याद रख लीजिएगा कि यहाँ पर ये जो क्रॉस सेक्शन बनता है ना, इस क्रॉस सेक्शन के डायमेंशन कितने हैं, तो ये विड्थ आपको 25.4 और ये जो ब्लू कलर में जो हाइट दिखाई दे रही है ये भी आपकी कितनी होती है 25.4। इसीलिए जो जितने लोड के ऊपर ये फेल होता है स्पेसिमेन, यहां से अगर ये फेल होगा तो क्रॉस सेक्शन एरिया ये यूज करते हैं, लोड अपॉन एरिया 25.4 इंटू 25.4, ये याद रखिएगा। केमिकल कॉम्पोजिशन टेस्ट में आप ये याद रख लीजिएगा कि Lime सैचुरेशन फैक्टर जो होता है वो 0.66 से 1.02 के बीच में होना चाहिए। किसकी वजह से होता है? Ratio of silica, alumina, iron oxide, ये सब। Lime हो गया आपके पास, SO3 हो गया, सिलिका, एल्यूमिनिया, एल्यूमिना और iron oxide. Specific gravity test, objective के पॉइंट ऑफ व्यू से कंफ्यूजन वाला पार्ट। स्पेसिफिक ग्रेविटी बॉटल किसके लिए यूज करते हैं? स्पेसिफिक ग्रेविटी बॉटल इस्तेमाल की जाती है, जैसा नाम ही बता रहा है स्पेसिफिक ग्रेविटी के लिए। ली चैटलियर फ्लास्क, तो ऑब्जेक्टिव में ध्यान से देख लेना कि ली चैटलियर फ्लास्क लिखा है या ली चैटलियर अपरेटस लिखा है। ली चैटलियर फ्लास्क इस्तेमाल होता है specific gravity of cement check करने के लिए और ली चैटलियर अपरेटस यूज होता है साउंडनेस चेक करने के लिए। Cement की अगर बल्क डेंसिटी की अगर हम बात करें तो मतलब बैग के अंदर अगर Cement है तो उस केस में उसकी डेंसिटी होगी 1440 केजी पर मीटर क्यूब। और अगर एक इंडिविजुअल Cement का पार्टिकल देखेंगे तो उस एक पार्टिकल की जो डेंसिटी होगी, जिसे हम क्या बोल देते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ जो सॉलिड्स हैं उनकी अगर हम बात करेंगे तो वो 3.15 होती है। ये आपको याद रखनी है। Total weight of magnesia should not be greater than 5। Important points लिखा है तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है ही ये। सो टोटल वेट ऑफ मैग्नीशिया 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर Cement को आप 1000 डिग्री सेल्सियस तक हीट करते हैं तो उस केस में 4% से ज्यादा लॉस नहीं होना चाहिए, उसको जला देने पर Cement को 4% से ज्यादा लॉस नहीं होना चाहिए। सल्फर कंटेंट 2.75% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इनसॉल्युबल रेजिड्यू जो है 1.5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। 33 ग्रेड की Cement आपके पास अगर है तो 269 में रेफर कर सकते हैं आप इसको, और बाकी दो को भी इसी के अंदर कर सकते हैं। Next grade A B C D E F. कई बार ये होता है एग्जामिनर को ना वही वो गेम खेलना होता है वो वाला बुक वाला, तो उस केस में क्या होता है कई बार स्टैंडर्ड बुक ऐसे करके ऐसे खुल जाती है गलती से उनसे, तो उस केस में क्या हो जाता है कि फिर क्वेश्चन दिख जाता है, फिर उनको क्वेश्चन ऐड करना पड़ जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन अगर कहीं कभी एग्जाम में दिख जाए तो आपको कैसे कंसीडर करना है, आप ये देख लीजिएगा कि अगर ए कैटेगरी की बात करें तो 32 से 37.5 एमपीए स्ट्रेंथ होती है। फिर उसके बाद अगर सी कैटेगरी की बात करें तो 42 से 47 होती है। ई की बात करें 52 से 57 होती है। तो कहीं पे अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए 33 ग्रेड की Cement जो है वो कौन से ग्रेड में लाई करती है, ए बी सी डी किस में लाई करती है, अगर ऐसा दे दिया स्ट्रेंथ दे दिया तो फिर तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, लेकिन वैसे अगर पूछे तो ए सी ई ऐसे याद रख सकते हैं इन तीनों को। क्लियर? 10262 के अकॉर्डिंग ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement को ग्रेड ए से लेकर के एफ तक देखो है बहुत छोटी सी चीज, और अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाता है ना और एग्जाम के बाद हमें लगता है कि पता नहीं क्या क्वेश्चन आ गया, ऐसा कोई क्वेश्चन कभी देखा ही नहीं Cement से रिलेटेड, बाद में हमें याद आता है कि अरे यार एक कुछ था तो सही क्लास में बस आया तो था लेकिन इतना ज़्यादा अच्छे से याद नहीं रह पाया, जबकि है बहुत ही सिंपल। अगर आपसे ये पूछ लेगा कि 10262 के अकॉर्डिंग ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement को कितने कैटेगरीज में डिफाइन किया गया, तो क्या याद रखना है, ए बी सी डी देखी थी कहीं पे कुछ, ए से लेकर के एफ तक था, बस इतना याद रख लीजिएगा। ए सी ई कैटेगरीज जो है इनके अंदर लाई कर रहा है। फिर उसके बाद ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, सारा डेटा इसके अंदर दिया हुआ है। अगर फाइननेस की बात करेंगे ब्लेन, ब्लेन एयर परमिएबिलिटी से 22, 22, 22, 50, ये भी वैल्यू सेम है। ली चैटलियर की बात करें तो साउंडनेस के केस में 10 mm, 10 mm, 10 mm, ऑटोक्लेव में 0.8%, initial setting time 30 minute, final setting time 10 hours, universal testing machine से टेंसाइल स्ट्रेंथ कर सकते हैं और टेंसाइल और कंप्रेसिव दोनों टेस्ट कर सकते हैं, जबकि ब्रिकेट टेस्ट करते हैं अगर हम ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आएगा, tensile strength of cement is tested by using, और चार ऑप्शन दे देगा अगर आपको, उसके अंदर क्या दे देगा आपको, फ्लेक्सर टेस्ट, बेंडिंग वाला, कंक्रीट वाले ऑप्शन देगा, फिर वो आपको दे देगा स्प्लिट टेंसाइल टेस्ट, फिर एक दे देगा ब्रिकेट टेस्ट, एक कुछ भी और टेस्ट दे दिया उसने। तो आपको याद रखना है Cement क्या टेंशन के अंदर जो स्ट्रेंथ है वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिकेट वाले टेस्ट से किया है हमने। कंक्रीट के केस में हमने किया था, उसका बेंडिंग के अंदर उसको बेंड करवाया था, बेंड करवा के फेलियर उसका चेक कर रहे हैं हम, उसके अंदर स्प्लिट टेंसाइल टेस्ट हमने किया था, तो वो सब कंक्रीट के थे। Cement के अंदर हम करते हैं सिर्फ और सिर्फ उसका ब्रिकेट वाला टेस्ट। थ्री डेज पर, सेवन डेज पर, ट्वेंटी एट डेज पर कितनी कितनी स्ट्रेंथ होती है ये you should know. Rapid hardening cement से रिलेटेड अगर हम बात करें तो इसको क्विक सेटिंग Cement से नहीं रिलेट करेंगे आप। रैपिड हार्डनिंग Cement के अंदर हार्डनिंग जो है उससे रिलेटेड है, या ये कह लीजिए कि थोड़ा स्ट्रेंथ जो है वो यहां पर ज्यादा आ रही है। क्विक सेटिंग का मतलब है कि अब वो डिफॉर्म नहीं हो रही है। रैपिड हार्डनिंग वाली जो Cement है उसका स्ट्रेंथ से रिलेशन है कि higher rate of strength is attributed to due to higher fineness, fine grinding of cement कर देते हैं हम 4500 centimetre square per gram. Specific surface area आपको पता है आर एच सी का 3250 से कम तो होना ही नहीं चाहिए, ये ऑब्जेक्टिव में आपसे लास्ट ईयर पूछा था। Under 90 days strength of rapid hardening cement and ordinary Portland cement जो है वो लगभग सेम आ जाती है। नेक्स्ट, कहां पे यूज कर सकते हैं? प्री फैब्रिकेटेड कंस्ट्रक्शन में यूज कर सकते हैं, कोल्ड वेदर कंक्रीटिंग में यूज कर सकते हैं, और where form work is used for speedy construction. यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन किया, फिर फॉर्म वर्क को आगे यूज करना है, फिर और आगे यूज करना है, तो उस केस में यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें एक्स्ट्रा रैपिड हार्डनिंग, तो इसके अंदर आप और रैपिड हार्डनिंग Cement को कैल्शियम क्लोराइड के साथ मिक्स कर देते हैं, जिसका परसेंटेज दो परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये आपको पता है एक्सेलरेटर होता है कैल्शियम क्लोराइड, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बीस मिनट के अंदर अंदर कम से कम आपको इसको यूज कर लेना होगा। सल्फेट रेजिस्टिंग Cement जो होती है वो जहां पर भी सल्फेट अटैक होता है वहां पे आप यूज कर सकते हैं, फाउंडेशन के अंदर यूज कर सकते हैं आप इनको, जहां पर सीवरेज वर्क हो वहां पर यूज कर सकते हैं इनको, मरीन स्ट्रक्चर्स में यूज कर सकते हैं सल्फेट रेजिस्टिंग Cement को। तो इसके अंदर सी थ्री ए का proportion, C four A F का प्रोपोर्शन आप रिड्यूस कर देते हैं such that C3A is not greater than and 5% and twice of C3A plus C4AF should not be greater than 25%. Sulf, super sulfated cement जो आपकी है ये और ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर पाएगी जैसे सल्फेट रेजिस्टिंग Cement करती है। पोर्टलैंड स्लैग Cement जो होती है इसकी हायर वाटर टाइटनेस होती है, लेस परमिएबिलिटी होती है इसकी। क्विक सेटिंग Cement ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आता है किससे कंफ्यूज करवा के, रैपिड हार्डनिंग Cement से और क्विक सेटिंग से। तो क्विक सेटिंग Cement के केस में उसका सेटिंग टाइम जो होता है, इनिशियल सेटिंग टाइम वो फाइव मिनट्स होता है और फाइनल सेटिंग टाइम तीस मिनट होता है। रैपिड हार्डनिंग Cement का ऑर्डिनरी के बराबर ही याद रखना है, कंफ्यूज मत होइएगा। क्विक सेटिंग Cement का इनिशियल सेटिंग टाइम जो है वो पांच मिनट होता है, फाइनल जो है वो थर्टी मिनट्स होता है।
ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद बात करते हैं दोस्तों लो हीट Cement की। लो हीट Cement जो होती है, लो हीट Cement हीट ज्यादा जनरेट किसके कारण होती है? ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट के कारण सबसे ज्यादा हीट जनरेट होती है, उसी की क्वांटिटी को कम कर दीजिए, पांच परसेंट तक रख दीजिए उसको, तो उस कारण से क्या हो जाएगा, लो हीट Cement आपकी बन जाएगी। नेक्स्ट आती है I R S T forty cement. I R S T forty cement जो आपकी होती है वो <coughs> I R S T forty cement जो होती है ये स्लीपर्स के अंदर इस्तेमाल होती है जो इंडियन रेलवेज के हमारे होते हैं। हाइड्रोफोबिक Cement मतलब वाटर को रिपेल करेगी, वाटर को इतना अट्रैक्ट नहीं करेगी। It is produced by intergrinding cement clinkers by water repellent film, जैसे कि ओलिक एसिड हो सकता है, स्टीरिक एसिड हो सकता है, इनका इस्तेमाल करते हैं। तो ये कहां पर इस्तेमाल होती है? आपकी हाइड्रोफोबिक Cement है वो इस्तेमाल होती है जहां पे भी Cement का स्टोरेज ऐसे एरिया के अंदर हो सकता है जहां कुछ ना कुछ डैम्पनेस या मॉइस्चर हो, तो Cement खराब ना हो स्टोरेज के कारण, इसलिए हाइड्रोफोबिक Cement जो है वो बनाई जा सकती है। पोर्टलैंड पोजोलाना Cement, ये पोजोलाना शब्द तो आप चाहे ईएससी के क्वेश्चन देख लीजिए, GATE के देख लीजिए, एसएससी के देख लीजिए, आपका पीछा छोड़ता ही नहीं है। पोजोलाना जो होता है वो एक ऐसा सिलिशियस सब्सटेंस होता है जो कि खुद इनिशियल कोई स्ट्रेंथ नहीं प्रोवाइड करता है, लेकिन थोड़े टाइम बाद जाकर के वो स्ट्रेंथ के अंदर कंट्रीब्यूट कर देता है, एक ऐसी जेल फॉर्म कर देता है जो कि बाद में स्ट्रेंथ कंट्रीब्यूट करती है। तो ये आपके पास जो होती है C A O S I O two N H two O, तो ये C S H gel form होती है जिसके कारण आपकी स्ट्रेंथ जो है वो इसके अंदर आती है। It has low heat evolution and is used in places of mass concreting. अब यही वर्ड्स आपको कहीं ना कहीं which out of the following statements are correct वालों में देखने को मिल जाता है कि पोजोलाना के क्या क्या इफेक्ट होते हैं। तो लो हीट एवोल्यूशन होता है, इनिशियली स्ट्रेंथ नहीं देता लेकिन बाद में स्ट्रेंथ देता है, सिलिका बेस्ड मटेरियल होता है। तो बस ऐसे करके जो जो ऑप्शन दिखे वो सारे टिक कर देने करेक्ट है। Finer grinding of cement results in early development of strength because finer the cement, higher is the rate of hydration. तो बिल्कुल सही बात है। Pozzolana is added to cement to increase its early strength, तो ये गलत बात है, अभी थोड़ी देर पहले ही हमने बात की थी। It reduces the heat of hydration, तो स्टेटमेंट वन तो सही है लेकिन सेकंड स्टेटमेंट सही नहीं है। Air permeability method is used to determine, air permeability method इस्तेमाल करते हैं फाइननेस ऑफ Cement चेक करने के लिए। The cement and water slurry coming on the top and setting on the surface is called as concrete के अंदर ये पढ़ा था हमने कि जब कंक्रीट के अंदर से पानी निकल करके बाहर आ जाता है और वो अपने साथ Cement भी ले आता है और वो Cement जो ऊपर आकर सरफेस पे जमा हो जाती है उसको बोलते हैं लेटेंस बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? लेटेंस बोलते हैं। नेक्स्ट, थोड़ा सा मैं कैमरा जूम आउट करता हूं।
चलिए next question, hydration of which of the following compound is responsible for increase in strength of cement in later age. Later age के अंदर C2S responsible होता है। Next, which one of the following statement is not correct with respect to fly ash? Fly ash से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं है? पहला statement, as part replacement of cement in the range of, मतलब पार्ट रिप्लेसमेंट, Cement को कुछ हटा दो और कुछ फ्लाई ऐश को इंट्रोड्यूस कर लो, तो ये बात ठीक है। उसके कारण क्या हो जाएगा, इनिशियल पीरियड के अंदर तो स्ट्रेंथ रिड्यूस हो जाती है, लेकिन जैसे जैसे पोजोलानिक प्रोसेस होता है वो जेल फॉर्म होती है तो बाद में स्ट्रेंथ ऑब्टेन हो जाती है, तो सही बात है। Fly ash as a part replacement of sand has beneficial effect on strength even at early stage, कि आपने सैंड की जगह हटा करके अगर फ्लाई ऐश यूज किया तो और अच्छी स्ट्रेंथ कंट्रीब्यूट कर देगा, तो वो बात तो ठीक है, लेकिन फ्लाई ऐश को रिप्लेस कर देना बिल्कुल सैंड से, ये इकोनॉमिकल नहीं है, थोड़ा सा ये महँगा पड़ता है। A simultaneous replacement of cement and fine aggregate enables the strength at specified age to be equal depending upon the water content. Next question. The constituent compound in Portland cement which reacts immediately with water and also sets first, it is tricalcium aluminate. Next, consider the following statement. High early strength of cement किस कारण से आ सकती है? Fine grinding, decreasing lime content, burning at high temperature, increasing the quantity of gypsum. तो इसके अंदर एक तो फाइन ग्राइंडिंग इंपॉर्टेंट होती है और एक हाई टेम्परेचर पे अगर आप बर्न कर देते हैं तो उसके कारण Cement की स्ट्रेंथ जो है वो जल्दी आ सकती है। One bag of Portland cement 50 KG का होता है और 0.0347 मीटर क्यूब उसका वॉल्यूम होता है, या फिर ये कह लीजिए लगभग 35 लीटर उसके अंदर वॉल्यूम होता है। Which type of cement is recommended in large mass concrete work such as a dam? Dam के केस में लो हीट Cement आप यूज करते हैं। Which compound of cement is responsible for strength of cement? तो स्ट्रेंथ जो है वो किसके कारण आती है? वो आती है सिलिका के कारण। सिलिका इंपार्ट स्ट्रेंथ और कुछ हद तक Lime जो है वो भी कंट्रीब्यूट करता है स्ट्रेंथ को। मेजर कंपोनेंट यही है, सीमेंटिंग कंपोनेंट यही है। Next question, soundness test of cement is carried out to determine its. Soundness test किसके लिए करते हैं? उसके अंदर उसका या तो मैग्नीशिया का कंटेंट या Lime का कंटेंट कितना है, फ्री Lime जो भी होगा ना, मतलब जैसे आप यूँ समझ लीजिए कि जो भी फ्री इंसान होता है जिसे हम बोल देते हैं वेला, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी को परेशान ही करता है। तो वैसे ही यहाँ पे अगर हम बात करें तो साउंडनेस टेस्ट जो होता है Cement का वो करते हैं, किसके लिए करते हैं कि एक्स्ट्रा जो बच गया ना, जो फ्री वाला Lime बच गया, एक्स्ट्रा जो Lime बच गया, अब वो वॉल्यूम इंक्रीजेस शो करता है। वॉल्यूम इंक्रीज शो करेगा तो वो एक्सपेंड होने की कोशिश करेगा, एक्सपेंड होने की कोशिश करेगा, डिसइंटीग्रेशन करवाएगा, पार्टिकल्स को अलग अलग करना शुरू कर देगा। तो फ्री Lime कंटेंट के कारण वो होता है।
Next, gypsum is added into the raw material. तो जिप्सम को आपका फेवरेट सवाल है ये, तो आप कैसे गलत कर सकते हैं। Retarding the initial setting time या इनिशियल सेटिंग टाइम को इंक्रीज करने के लिए जिप्सम यूज किया जाता है। Initial setting time of cement, cement जो है वो सबसे ज्यादा किसके ऊपर डिपेंड करता है? सी थ्री ए के ऊपर, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट पे सबसे ज्यादा डिपेंड करता है। Fineness of cement is measured, fineness of cement measure किया जाता है सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम या फिर एरिया पर यूनिट मास के अंदर उसको मेजर किया जाता है। In fineness test of rapid hardening Portland cement, the residue on sieve number 9, RHC की बात हो रही है यहां पर, तो रैपिड हार्डनिंग के केस में 5% याद रखना है आपको। अगर ऑर्डिनरी पोर्टलैंड Cement बोला जाता है तो 10%, रैपिड हार्डनिंग तो 5%, पोर्टलैंड पोज़ोलाना Cement तो 5%, ये वैल्यूज याद रखनी है। Next, the basis of classification of ordinary Portland cement as 33 grade, 43 grade, 53 grade. तो क्लासिफिकेशन क्या है इन ग्रेड्स को बताने का? तो 28 दिवस पर जो इनकी स्ट्रेंथ आती है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, वही तो हम बताते हैं, उसी से तो ग्रेड बताते हैं Cement का। If W is the percentage of water required for normal consistency, हमने P से डिनोट किया था उसको। Water to be added for determination of initial setting time, initial setting time के केस में 0.85, और जब साउंडनेस का टेस्ट करते हैं तो 0.78 P use करते हैं। फिर उसके बाद आपको इनका मैच करना है ग्रेड 33, 43, 53, तो इन ग्रेड्स को मैच, मैच करने के लिए आपको सिंपली यही यूज करना है कि 28 दिवस पर जो स्ट्रेंथ होती है वो हम इसका ग्रेड मानते हैं। 3 दिन पर स्ट्रेंथ होगी 50%, 7 दिन पर होगी 2/7। तो अगर आपको ये बोला हुआ है फॉर एग्जांपल ग्रेड 33, तो 7 डेज के ऊपर जो स्ट्रेंथ आती है वो 2/3 आ जाती है, तो 33 का 2/3 ले लीजिएगा, आंसर आ जाएगा। A cement bag contains 0.035 cubic meter of cement by volume. How many bags will 1 ton of cement comprise? 1 ton के अंदर आपको अगर पता करना है कितने बैग्स होंगे तो सिंपल सी बात है, 1 टन का मतलब होता है 1000 किलो और एक बैग जो होता है उसके अंदर 50 केजी होता है, so simply 20 bags. Next, what is the requirement of water expressed as percentage of cement for the completion of chemical reactions in the process of hydration of ordinary Portland cement? लगभग 23% पानी चाहिए होता है Cement की केमिकल रिएक्शन करवाने के लिए, और 15% पानी जो होता है वो वॉइड्स में चला जाता है। तो टोटल अमाउंट पूछा जाए अगर हमसे तो वो लगभग 38% होता है। और अगर सिर्फ और सिर्फ रिएक्शन करवाएं, अगर हम सिर्फ और सिर्फ किसकी बात कर रहे हैं, हाइड्रेशन की बात कर रहे हैं, तो लगभग 23%, तो 20 से 25% हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर हीट ऑफ हाइड्रेशन सबसे ज्यादा होती है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की, फिर सी थ्री एस की, फिर C four A F, C two S. Tetra calcium aluminoferrite का रेट ऑफ हाइड्रेशन सबसे ज्यादा होता है C three A, C three S, C two S.
ठीक है, ये ठीक वैसे ही है जैसे आप और आपके मित्र, आपके दो मित्र हैं, आप छोड़ दीजिए, आपको क्यों इन्वॉल्व करना। आपके दो मित्र हैं, मित्र ए और मित्र बी। मित्र ए के पास जो है वो एक करोड़ रुपए है, मित्र बी के पास एक लाख रुपए है। लेकिन मित्र ए जो है वो एक करोड़ बीस पच्चीस साल में भी नहीं खर्च करेगा और मित्र ए जो है वो एक लाख एक दिन में ही कर देगा। तो भले ही जिसके पास एक लाख थे उसके पास पैसे कम थे, लेकिन खर्च करने का जो रेट है, कितने टाइम में उसने स्पेंड कर दिया जल्दी से, तो वो उसका बहुत ज़्यादा है एज कंपेयर टू जिसके पास एक करोड़ रुपए थे। नेक्स्ट, तो इसका रेट ऑफ हाइड्रेशन इसका ज़्यादा है, लेकिन टोटल अमाउंट ऑफ हीट ये ज़्यादा रिलीज करता है C three A. Next, the rate of hydration is faster in finer cement, the surface area of fine cement is more in case of finer cement, तो सही भी है और एक्सप्लेन भी वो कर रहा है। Next, briquette testing machine, Le Chatelier और Vicat. Briquette testing machine tensile strength पता करती है, ली चैटलियर अपरेटस जो आपका है वो साउंडनेस पता करता है, वाइकेट अपरेटस जो है that tells us about setting time, consistency, तो कंसिस्टेंसी यहां पर ऑप्शन में दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट, उसके बाद the diameter of Vicat plunger is 10 mm and its length varies from, तो इस प्लंजर की लेंथ जो है वो लगभग 50 mm के आसपास होती है, 10 mm dia, 50 mm height होती है इसकी। Next, what will be the depth of penetration of Vicat plunger in the apparatus Indian standard 5513 from the bottom of Vicat mold when the cement paste is tested for standard consistency according to IS 4031। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा यहाँ पे आपका, बॉटम से पूछा है, टॉप से अगर 33 से 35 है तो बॉटम से 5 टू 7 हो जाएगा। एक चीज याद रखना, एसएससी कई बार ऐसी होशियारी भी करता है, ये लास्ट ईयर सवाल पूछा था तो इस बार क्या कर देगा, हमने तो क्वेश्चन तक में कोड बताया था आपको, तो आप भी हमें बता दीजिए कि cement paste is tested for standard consistency according to which code. तो कई बार ऐसी चीज़ों पर वैसे ही नज़र मार लीजिएगा, मैं ये नहीं कह रहा एकदम सारा रट ही लीजिए ऐसे वाले कोड जो कभी कभार रेयरली देखने को मिलते हैं, लेकिन कई बार इन पे नज़र मार लेनी चाहिए। सर GATE का प्रिपरेशन स्टार्ट करवाना प्लीज़। क्यों सर, हिम्मत त्याग दी है हमने कि एसएससी तो दिख रहा है हमें अभी क्या होने वाला है, तो GATE के ही सोचते हैं अब आगे। ऐसा मत करो मेरे भाई, टाइम है अभी, एकदम लास्ट मोमेंट पे आके हथियार मत डालो। यूं मान लीजिए GATE का ही चल रहा है, अच्छे से तैयारी करो। टॉप से पूछेगा तो 33 से 35, बॉटम से पूछेगा 5 टू 7।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। The diameter of cylinder in the Le Chatelier apparatus 30 mm dia होता है, 30 mm इसकी हाइट होती है। Next, the cement becomes useless if it absorbs moisture content exceeds. Cement के अंदर अगर मॉइस्चर कंटेंट 5% से ज्यादा वो एब्जॉर्ब कर लेती है तो उसकी स्ट्रेंथ चली जाएगी। Which of the following is used together to prepare high alumina cement is fuse together. किसको मिक्स कर देते हैं, फ्यूज कर देते हैं? बॉक्साइट या एल्यूमिना कह लीजिए वो यूज कर रहे हैं, लाइमस्टोन यूज कर रहे हैं। Before plastering the surface has to be made rough. Plaster करने से पहले सरफेस को रफ कर देते हैं। Consider the following type of cement. ये सीमेंट्स हैं आपके पास। Which one of the following is the correct sequence of the above cement in terms of their increasing rate of strength gain? तो सबसे कम जो स्ट्रेंथ आपके पास आती है वो किसकी आती है? Portland pulverised fuel ash cement की। फिर उसके बाद आती है ordinary Portland cement, then comes rapid hardening cement और उसके बाद हाई एल्यूमिना सीमेंट आपकी आती है। Next question, in cement generally the increase in strength during a period of 14 days to 28 days किसके कारण होता है? ट्राई कैल्शियम सिलिकेट के कारण ही होता है। डाई कैल्शियम सिलिकेट तो बहुत लेटर स्टेजेस में जाकर के स्ट्रेंथ कंट्रीब्यूट करेगा। स्पेसिफिक ग्रेविटी जो सीमेंट की यूज करते हैं वो 3.15 होती है। Quick setting cement has an initial setting time of about, quick setting cement का 5 होता है, रैपिड हार्डनिंग सीमेंट जो होती है उसका 30 मिनट्स ही होता है initial setting time. Quick setting cement का initial setting time 5 minute, final setting time 30 minutes होता है। तो इसका याद रख लीजिएगा क्विक नाम से, ये याद रख लीजिएगा। Next, the proper size of mould for testing compressive strength of cement is, तो सीमेंट के लिए जो मोल्ड यूज करते हैं वो हम यूज करते हैं 7.05 mm का, 7.05 सेंटीमीटर का। कंक्रीट के केस में 150 बाई 150 बाई 150 mm यूज करते हैं। For in, for marine work the best suitable cement is, आप इसके अंदर सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट भी यूज कर सकते हैं, ब्लास्ट फर्नेस स्लैग सीमेंट भी आप यूज कर सकते हैं। Temperature range in a cement kiln is about, तो लगभग 1400 से 1500 डिग्री सेल्सियस होता है ड्राई प्रोसेस में, वेट वाले के अंदर लगभग 1500 से 1600 हो जाता है। Before testing the setting time of cement one should test for setting time पता करने से पहले कंसिस्टेंसी पता होगी तभी तो हम कहेंगे कि 0.85 times of standard consistency moisture लीजिए उसमें। Water required per bag of cement is, तो एक बैग ऑफ सीमेंट के अंदर होते हैं 50 केजी, एक बैग ऑफ सीमेंट के अंदर होते हैं 50 केजी, इतनी सीमेंट होगी। तो वाटर सीमेंट रेशियो हम क्या बोलते हैं कि ये 0.4 से लेकर के 0.6 होनी चाहिए, तो यानी कि लगभग हाफ मान लीजिए इसका।
या तो ऐसे कह लीजिए, वैसे नहीं है, अगर आप रिएक्शन से लेना चाहते हैं तो 0.4 टाइम्स ले लीजिए, 0.38 जो हम बोलते हैं, तो 0.4 टाइम्स ऑफ 50 कर लीजिए। तो इनमें से एज सच नियरेस्ट कोई ऑप्शन बन नहीं रहा है। ऑप्शन सी वो ज्यादा हो जाएगा दोस्त। देखिए अगर हम ऐसा करते हैं कि 0.38 कंसीडर करते हैं, Cement जो है उसके अंदर अगर 23% मॉइस्चर कंटेंट रिएक्शन करवाने के लिए 15% अगर इस तरीके से हम करते हैं तो 38% मान लेते हैं। अब इस 38% के अकॉर्डिंग अगर 50 केजी Cement थी हमारे पास तो 19 केजी वाटर आता है। अगर 23% के अकॉर्डिंग देखें हम तो 23% के अकॉर्डिंग आता है हमारे पास 11.5 केजी। तो उसने शायद आंसर 14 केजी इसी पॉइंट ऑफ व्यू से दिया होगा, ये 23 के अकॉर्डिंग इसके आसपास वाला। Next, to obtain high compressive strength of cement आपको क्या करना पड़ेगा, मॉडरेट रेट पे आप उसको हीट करते हैं 1200 से 500 डिग्री सेल्सियस 15 मिनट में, फिर उसके बाद अगले 10 में आप उसको एम्बिएंट टेम्परेचर पे लेकर के आते हैं। ऐसे हीट करने के बाद आप उसको स्लो जब करते हैं, जब उसको कूल डाउन करते हैं। Next, 1 cubic metre of concrete के लिए the number of cement bag required is, for 1 cubic metre of concrete one is to two is to four, number of cement bag कितने चाहिए होंगे आपको, तो 1 अपॉन 1 प्लस 2 प्लस 4 तो 7 हो गया, और 1 मीटर क्यूब के लिए करना है 1.54 आ गया, तो इतने metre cube of concrete, uh, cement चाहिए आपको, डिवाइड बाय कर दीजिए 35 लीटर। उत्तर बताएं। 6.3 के आसपास आ रहा है लगभग ये, 6.3 bags. Next, the amount of water used in performing setting time of setting time test of cement कितना कंसीडर करते हैं हम सेटिंग टाइम के लिए, 0.85 पी कंसीडर किया जाता है, साउंडनेस के लिए 0.78 पी कंसीडर करते हैं, और जब कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट के लिए करेंगे तो P by four plus three point five, और अगर टेंसाइल या ब्रिकेट टेस्ट जब हम करेंगे तो ब्रिकेट टेस्ट के लिए कंसीडर किया जाता है P by five plus two point five percent. As a cheap alternative the fineness of cement is tested by 90 micron की सीव कंसीडर करते हैं, I S sieve number 9 होती है, 1055 इसकी वैल्यूज याद रखनी है आपको। Next, the specific surface area expressed in square Centimetre per gram of a good Portland cement. Good Portland cement पूछा है तो 2250 हो जाएगा। रैपिड हार्डनिंग अगर आपसे पूछता तो 3250 हो जाता, पोर्टलैंड पोजोलाना पूछता तो 3000 हो जाता। Gypsum is used as an admixture in cement grouts for setting time को बढ़ाने के लिए, इनिशियल सेटिंग टाइम को इंक्रीज करने के लिए। नेक्स्ट, फिर उसके बाद ये तो मिक्स हो गया। For the construction of thin RCC structure the type of cement to be avoided is rapid hardening cement avoid करेंगे, क्योंकि थिन आरसीसी स्ट्रक्चर अगर है तो उनके अंदर प्रॉपर उनका कॉम्पैक्शन नहीं हो पाएगा, वाइब्रेशन नहीं हो पाएगी, उससे पहले ही तो वो अपनी प्लास्टिसिटी लूज करना स्टार्ट कर देगी, तो रैपिड हार्डनिंग Cement यूज नहीं करेंगे। Pick up the incorrect statement applicable to the field test of good cement. इनमें से इनकरेक्ट क्या है बताएं, इनमें से इनकरेक्ट क्या है? सर टाइम तो दे दीजिए आंसर करने का दोस्त, जिनमें थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा ना, मैं उनके लिए आपको टाइम दे दूंगा। जैसे ये स्टेटमेंट्स पढ़ने हैं जहां पर थोड़ा सा जोर लगाना हो दिमाग में, लेकिन जो ऐसे हैं देखते ही बताने वाले तो वो फटाफट सुन लीजिए, वरना टाइम देख करके आप देख लीजिएगा सुबह हो जाएगी हमारी। कुछ दोस्त तो ऐसे भी तो होते हैं ना कि अभी एग्जाम है तो मुझे बस फटाफट पढ़ना है, फटाफट बस देखना है, जल्दी जल्दी बता दो। कौन सा कथन इनकरेक्ट है इनमें से अगर हम बात करें। Pick up the incorrect statement applicable to the field test of good cement. When one thrusts one hand into a bag, one should feel warm. Cool form होना चाहिए, ठंडा होना चाहिए। The color of cement is bluish. ये किसने लिख दिया? A handful of cement thrown into a bucket of water should sink immediately. थोड़ी देर फ्लोट करे फिर सिंक करे। तो all of the above are incorrect. पहला क्वेश्चन जिसमें all of the above incorrect है। Weight of one bag of cement 50 kg है। Volume of one bag of cement 0.0347 cubic meter है। The approximate ratio of strength of cement concrete at 3 months to that of 28 days of curing is, तो 1.1 कंसीडर करना है हमें। ये वैल्यूज आप याद रख लीजिएगा और ये जरूर याद रख लीजिएगा कि 12 महीने पर डेढ़ गुना स्ट्रेंथ हो जाती है जितनी 28 दिवस पर होती है उसके। 3 महीने में लगभग 2 महीने में 1.1 होती है, 3 में तो 1.2 थी, 1.2 वाला ऑप्शन दे नहीं रखा आपको यहां पर। To hydrate 500 kg cement fully water needed is, 500 kilogram अगर Cement को हाइड्रेट करना है फुल्ली तो पानी कितना चाहिए होगा? 23% के हिसाब से बताना है आपको, सिर्फ हाइड्रेशन के अकॉर्डिंग। 23% के हिसाब से अगर हम बताएंगे तो 500 केजी का 23%।
The density of cement is taken to be, density of cement is taken to be 1440 kg per meter cube. Next question, which of the following is not a grade of cement according to, तो 33 है, 43 है, 53 है, इसके अलावा जो है वो ग्रेड नहीं है कोई। The cement becomes useless, same question repeat हो गया। The cementing property of cement is mainly due to, cementing property किसके कारण होती है? Lime के कारण होती है, binding property, cementing property. For the manufacturing of Portland cement the proportion of raw material used are, for the manufacturing of Portland cement the proportions of raw material used are, lime use करते हैं, सिलिका यूज करते हैं, एल्यूमिना यूज करते हैं। Lime सबसे ज्यादा 62 से 65% के बीच में होता है, तो 63, सिलिका जो है वो 22 से 25%, 22, बाकी सब मटेरियल बच गया। The main ingredients of Portland cement are, main ingredient की अगर हम बात करें तो Lime, सिलिका, एल्यूमिना आता है हमारे पास। एफ्लोरेसेंस किसके कारण होता है? एल्कलीज के कारण होता है। Good variety of cement contains higher percentage of, तो गुड वेराइटी के अंदर मतलब स्ट्रेंथ से रिलेटेड, स्ट्रेंथ के लिए अगर हम बात करें तो tri calcium silicate C three S ज्यादा क्वांटिटी में होना चाहिए। Which of the following is added for quick setting of cement, तो क्विक सेटिंग ऑफ Cement के लिए एल्यूमिनियम सल्फेट या फिर बॉक्साइट आप ऐड कर देते हैं। Which of the following shows the correct decreasing order of the rate of hydration of Portland cement compounds, अब इसका आंसर आप बताएं। करेक्ट आंसर होगा option D, option D will be the correct answer. Next, oleic acid का इस्तेमाल करते हैं हम हाइड्रोफोबिक Cement को बनाने के लिए, जिससे कि स्टोरेज के कारण वो मॉइस्चर जो आए उससे उसकी स्ट्रेंथ खराब ना हो। For Portland cement of 43 grade 28 days की स्ट्रेंथ 43 एमपीआई होनी चाहिए। एक टॉपिक खत्म हुआ है, ब्रिक्स के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट, क्ले या क्ले के इसके इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करें तो क्ले के बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स होते हैं जिनके अंदर क्ले जो है, क्ले के अंदर होते हैं क्ले मिनरल्स, जैसे कि मोंटमोरिलोनाइट होता है, केओलिनाइट होता है, इलाइट होता है, ये सारे होते हैं। लेकिन क्ले के अंदर प्लास्टिसिटी प्रॉपर्टीज अच्छी होती है। प्लास्टिसिटी का मतलब पानी ऐड करो और उनके जो शेप देना चाहो वो आप शेप दे सकते हैं। और बाद में अगर उसको हम हीट भी कर दें तो हीट करने के कारण और उसमें अगर कुछ और इंग्रेडिएंट्स मिला दिए जाएं तो तब वो क्ले हमारे लिए बहुत अच्छी बन जाती है। और उसके क्योंकि क्ले की परमिएबिलिटी बहुत कम होती है तो अब वो Building Material के लिए हमारी बहुत अच्छी हो जाएगी अगर हम उससे ब्रिक्स या कोई और क्ले मिनरल जो है वो बनाते हैं। क्ले दो टाइप की होती है, एक रेजिडुअल वाली, एक ट्रांसपोर्टेड वाली क्ले होती है आपकी। क्या रेजिडुअल है क्या ट्रांसपोर्टेड है, you know it very well. Refractory clay की अगर हम बात करें तो हम ऑलरेडी इसको डिस्कस कर चुके हैं कि वेरी हाई टेम्परेचर्स के ऊपर 1580 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर अगर वो टेम्परेचर सस्टेन कर जाती है तो उसको रिफ्रैक्टरी मटेरियल हम बोल देते हैं। हाई मेल्टिंग क्ले जो होती है वो 1350 से लेकर 1580 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर जो है वो रेजिस्ट करती हैं, और 1350 से अगर कम टेम्परेचर की बात करें तो वो आ जाती है लो मेल्टिंग क्लेज। तो रिफ्रैक्टरी मटेरियल के लिए आप याद रखिएगा 1580 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होता है। फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ क्ले की बात करें, उसकी tensile strength, texture, shrinkage, porosity, fusibility, fuse करना, मिक्स हो जाना आपस में, फिर बर्न करने के बाद जो उसका कलर है, ये सब प्रॉपर्टीज आती हैं। ये कहाँ से आ गए? ये यहाँ से आ गए कि ये बताने के लिए कि अगर कोई कोड रेफर करना हो, अब तीन दिन पहले एग्जाम से पहले तो क्या ही रेफर करेंगे आप। तो ये क्लास में भी आपको बताया था कि इसके लिए जो कोड आप यूज़ करते हैं वो कौन सा यूज़ करते हैं। Common burnt clay building bricks के लिए जो कोड इस्तेमाल होता है, कॉमन बर्न्ट क्ले ब्रिक्स के लिए जो कोड इस्तेमाल होता है उसकी अगर हम बात करें तो वो आपका है I S one zero seven seven. Just excuse me for one moment. चलिए <coughs> 1077 I hope आपने याद कर लिया होगा ये, और रीअफर्म्ड है, इसकी फिर से पुष्टि की गई, जो भी इसके अंदर चेंजेस छोटे मोटे किए गए 2021 के अंदर। Specification for heavy duty burnt clay bricks की अगर हम बात करें तो 2180, दोनों कोड याद कर लीजिएगा, इससे स्पेसिफिक क्वेश्चंस जो है पूछे जा सकते हैं आपसे। फिर उसके बाद अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करें कोड के अकॉर्डिंग ब्रिक्स का क्लासिफिकेशन, तो उनकी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर बता रहे हैं 3.5 से लेकर के 35 एमपीए के बीच में हो सकती है, और इसी के अकॉर्डिंग इनकी हमने स्ट्रेंथ्स को क्लासीफाई कर दिया। क्लियर, आगे बढ़े। नेक्स्ट 1077, ये याद रखिएगा किसके अकॉर्डिंग ये क्लासिफिकेशन हुआ है। डायमेंशंस की अगर हम बात करें तो क्ले जो Brick जो होती है वो 190, 190, फिर 90 बाई 90, लेंथ उसकी 190 mm या 19 सेंटीमीटर बाई 10 बाई 10 डायमेंशंस। उसके बाद अगर हम बात करें नॉन मॉड्यूलर साइज की, तो नॉन मॉड्यूलर साइज हमारे पास आता है 230, 110 और 70। उसके बाद इनकी टॉलरेंस जो है वो भी आपसे पूछी जाती है। टॉलरेंस की अगर हम बात करें तो जब 20 ब्रिक्स को एक लाइन में रख दिया गया तो उनके अंदर जो चेंजेस हैं, अब 20 Brick की बात करें तो एक Brick की लेंथ है 19 सेंटीमीटर, फिर इंटू 20 कर लीजिए तो 380 आना चाहिए टोटल, 380 सेंटीमीटर या 3800। तो इसके अंदर हम कहते हैं कि 20 Brick के ऊपर 80 mm का टॉलरेंस लेंथ में दिया जा सकता है। 20 ब्रिक्स को अगर विड्थ के अलॉन्ग रख दिया जाए तो 40 mm का, अगर हाइट के अलॉन्ग रख दिया जाए तो 40 mm का, तो 80 40 40 mm का टॉलरेंस दिया जा सकता है फॉर एवरी 20 ब्रिक्स। अगर आपसे पूछा जाता है कि हर किसी Brick के लिए लेंथ में अगर Brick टेस्ट के अकॉर्डिंग देखें तो एट एन एवरेज एक Brick के ऊपर कितना टॉलरेंस होगा, तो 80 mm 20 Brick के लिए है तो एक Brick के लिए कितना हो जाएगा, फोर, फोर हो जाएगा। तो बस ये याद रखना आपको 80 40 40। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। वाटर एब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो 24 घंटों तक अगर हम कोल्ड वाटर के अंदर Brick को इमर्स करके रखेंगे तो ये <coughs> sorry water absorption should not be more than 20% for class up to 12.5 और 15% फॉर हायर क्लासेस। 15% से ज्यादा नहीं होने चाहिए हायर क्लासेस के लिए, 12.5 या उससे नीचे की क्लासेस के लिए 20% तक चल सकता है। एफ्लोरेसेंस की अगर हम बात करें तो एफ्लोरेसेंस जो होता है, कोड क्या कहता है आपको, एफ्लोरेसेंस के लिए कोड आपको क्या बोलता है, कोड कहता है कि rating of efflorescence shall not be more than moderate, moderate से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, up to 12.5 and slight for higher classes. Next बात करें अगर दोस्तों 2180 कोड के अकॉर्डिंग, 2180 इंडियन स्टैंडर्ड 2180 1988 के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो हैवी ड्यूटी ब्रिक्स जो आपकी होती हैं वो 40 और 45 एमपीए की कैटेगरी के अंदर आती हैं। अब तक ऐसे सवाल नहीं पूछे हैं, अगर एग्जाम में आ जाए, अगर क्रिकेट क्रिकेट खेलने लग जाए, इंडिया मैच हार गई जैसा आप बता रहे हैं, मैंने तो मैच देखा नहीं, एग्जामिनर बोर हो जाए तो उसके बाद वो बुक वाला क्रिकेट खेलना शुरू कर दे और ये वाला पेज अगर खुल जाए कहीं पे तो हमें दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए याद कर लीजिए अभी से। क्लास डेजिग्नेशन 4045 किसके अंदर आता है? हैवी ड्यूटी ब्रिक्स के अंदर आता है, I S 2180 के अंदर आता है। फिर उसके बाद अगर इसकी टॉलरेंस की बात करेंगे हम तो उसके इसमें plus minus four two two same tolerance है जो पहले देखा था हमने। वाटर एब्जॉर्प्शन की बात करें, immersion in water for 24 hours, average water absorption by mass shall not be more than 10%। Heavy duty के केस में 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। If specified by the purchaser, five hour, five hour boiling test according to the procedure laid down, इसका बॉइलिंग टेस्ट करते हैं और उसके अंदर 15% से ज़्यादा मॉइस्चर नहीं एब्जॉर्ब करना चाहिए। कोल्ड वाटर के अंदर अगर हम बात करें तो उस केस में 24 आवर्स पर जो आप करते हैं 10% से ज़्यादा ना हो, और हॉट में करें तो 15 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Water absorption, the bricks when tested according to the procedure, ये तो हमने अभी अभी देख ही लिया, 10% से ज़्यादा ना हो। Bulk density 2.5 gram पर सीसी। ब्रिक्स कहाँ कहाँ यूज़ होती है बताने की ज़रूरत ही नहीं है। साइड वाले लॉन्गर फेस को स्ट्रेचर बोलते हैं, साइड वाले शॉर्टर फेस को हेडर बोलते हैं। आगे अगर हम बात करें तो स्टैंडर्ड साइज होता है उन्नीस नौ नौ सेंटीमीटर। मॉड्यूलर Brick कह लीजिए, स्टैंडर्ड Brick कह लीजिए, Brick विदाउट Mortar कह लीजिए। अगर Brick के साथ Mortar यूज कर लिया गया तो 20 सेंटीमीटर बाय 10 सेंटीमीटर बाय 10 सेंटीमीटर हो जाएगा। इसका Mortar के साथ साइज कह लीजिए या nominal size of the brick कह लीजिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पास। Brick की लेंथ जो होती है वो किसके बराबर होती है? Brick की लेंथ ओवरऑल जो कंसीडर की जाती है Mortar के अंदर, वो हम ऐसे बोल देते हैं कि जितनी Brick की लेंथ है प्लस कि एक Brick ऐसे लगाई, अब आपने जैसा आपको ये यहाँ पर दिखाई दे रही है, अब इसको टॉप व्यू से अगर आप देखेंगे तो टॉप व्यू से एक Brick आपको ऐसे दिखाई देगी, फिर दूसरी Brick यहाँ पे ये दिखेगी, एक Brick यहाँ पे ये दिखेगी, एक Brick यहाँ पर आपको कुछ यूं दिखेगी। तो इस Brick की ये जो लेंथ है ना, ये Brick की लेंथ किसके बराबर है? एक Brick की विड्थ, दूसरी Brick की विड्थ और इनके बीच में जो Mortar है उसके बराबर। So length of brick is equal to twice the width of brick plus thickness of mortar, twice the width of brick plus mortar के बराबर लेंथ ऑफ Brick होती है अगर ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछा जाता है। Height of brick width of brick के बराबर ही होती है। Next conventional size of brick की बात करें तो 22.4, 11.4 और 7.6 सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट कंट्री ब्रिक्स अगर इंचेस के अंदर आपसे बात की जाए, पूछा जाए अगर, तो 9 inches by 4.5 by 3। Classification of bricks करते हैं, first class brick, second class brick, third class brick, fourth class brick. ये तो फील्ड के प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग हम बोल देते हैं, फर्स्ट क्लास Brick ये, सेकंड ये, थर्ड ये, फोर्थ ये। On the basis of strength हमने बात की थी 3.5 से 35। कई बार कंफ्यूजन होती है जो हम बोलते हैं ना 20, 22, 25 मॉइस्चर कंटेंट एब्जॉर्प्शन, वो फील्ड प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग होता है। अगर आप इंडियन स्टैंडर्ड कोड के अकॉर्डिंग जाएंगे तो कोड के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो भी हमने क्राइटेरिया देखे हैं, जैसे वाटर एब्जॉर्प्शन अगर हम बात करें जो हमारे पास कॉमन बर्न्ट क्ले ब्रिक्स थी इनके लिए पहला कोड कौन सा था, कॉमन बर्न्ट क्ले ब्रिक्स। तो कॉमन बर्न्ट क्ले ब्रिक्स के लिए अगर हम बात करें तो मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन जो है 12.5 से तक की जो स्ट्रेंथ है उनके लिए कंसीडर करते हैं 20% और उससे ज्यादा 15%, उससे ज्यादा मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। एफ्लोरेसेंस की अगर हम बात करें तो मॉडरेट होता है 12.5 तक की स्ट्रेंथ की ब्रिक्स के लिए और उससे हायर क्लासेस के लिए स्लाइट कैटेगरी का होगा। हैवी ड्यूटी के लिए हमने बात की थी दोस्तों 10% से ज्यादा मॉइस्चर कंटेंट एब्जॉर्ब नहीं करना चाहिए। और अगर फील्ड प्रैक्टिस के ऊपर बात करेंगे first class brick, second class brick, third class brick की, तो उसमें 20, 22, 25 हम याद करते हैं। स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन 3.5 से 35 हमने किया, अभी अभी कोड के अकॉर्डिंग बात की थी। On the basis of use common brick हो सकती है, फेसिंग हो सकती है, इंजीनियरिंग हो सकती है, शेप के अकॉर्डिंग हो सकती है, सॉलिड, परफोरेटेड, हॉलो या सेल्यूलर ब्रिक्स होती हैं। फर्स्ट क्लास ब्रिक्स जो होती हैं, जहां पर भी सुपीरियर क्वालिटी के काम करने होंगे वहां पर फर्स्ट क्लास Brick यूज होगी। जैसे जैसे क्वालिटी ऑफ वर्क डिग्रेड होता जाएगा वैसे वैसे ये ब्रिक्स जो हैं इनकी क्वालिटी भी गिरती चली जाएगी। Silica, alumina, lime, oxides of iron, magnesia, आप सभी के फेवरेट सुपरस्टार अलोम, आपको याद होगा S A L O M E, sorry S A L O M, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, जैसे भी आपको याद रखना हो, सलीम से याद रखना हो तो वैसे याद रख सकते हैं। एस फॉर सिलिका 50 टू 60%, फिर एल्यूमिना आता है 20 से 30%, फिर उसके बाद Lime आता है 4 से 5%, फिर उसके बाद आता है आपका ऑक्साइड्स ऑफ आयरन 5 से 6%, फिर मैग्नीशिया 1%। Silica, S for silica, S for shape, shape provide करता है सिलिका। अगर सिलिका एक्सेस में हो जाएगा तो उसके कारण क्या आ जाएगा, श्रिंकेज आ जाएगा और sorry cohesion destroys the cohesion और डिसइंटीग्रेशन ऑफ पार्टिकल होता है इसमें। If it is in excess it destroys cohesion between the particle और ब्रिक्स जो है वो ब्रिटल हो जाती है। एल्यूमिना इंपार्ट्स प्लास्टिसिटी, ये आपने पढ़ा होगा बहुत ही बार। Alumina imparts plasticity, alumina imparts plasticity. Bricks के केस में एल्यूमिना इंपार्ट्स प्लास्टिसिटी अगर ज्यादा हो जाएगा, अगर एक्सेस ऑफ एल्यूमिना हो जाएगा तो वो वार्पिंग क्रिएट कर देगा, श्रिंकेज आ जाएगा उसके कारण। So shrinkage and warping excess of alumina के कारण होता है। Lime की अगर हम बात करें तो Lime जो है वो हेल्प करता है सिलिका को जो क्ले के अंदर होता है उसको मेल्ट करने में, लेकिन if it is in excess तो ये Brick को मेल्ट कर देगा बर्निंग के प्रोसेस में, और अगर Lime एक्सेस में बच गया, बाद में अगर पानी आ गया तो Lime की स्लेकिंग हो जाएगी, वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा और फिर उसके बाद Brick की डिसइंटीग्रेशन होना शुरू हो जाएगा। ऑक्साइड्स ऑफ आयरन मदद करते हैं सिलिका और Lime को एक दूसरे के साथ फ्यूज होने में, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। मैग्नीशिया श्रिंकेज को प्रिवेंट करने में मदद करता है। येलोइश कलर जो आता है वो मैग्नीशिया के कारण आता है, रेड कलर आता है आयरन के कारण, येलोइश आता है मैग्नीशिया के कारण। Lime अगर प्रेजेंट रह गया, Lime अगर फ्री फॉर्म में प्रेजेंट रह गया Brick के अंदर, तो जैसे ही वाटर आएगा तो उसके साथ वो मिलकर के स्लेकिंग का प्रोसेस हो जाएगा, स्लेक Lime या हाइड्रेटेड Lime बन जाएगा, जो कि वॉल्यूम इंक्रीज करता है। वॉल्यूम इंक्रीज करने के कारण क्रैकिंग और डिसइंटीग्रेशन होगा, Brick का कलर रेड से येलो हो जाएगा। आयरन पायराइट्स अगर आ जाएंगे तो उसके कारण ब्रिक्स जो है उनके अंदर क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा और वो ब्रिक्स पीसेस टुकड़ों में बंट जाएगी।
एल्कलीज की अगर हम बात करें तो एल्कलीज जो हैं वो एफ्लोरेसेंस क्रिएट कर देती हैं अगर ये ज़्यादा रह गए। पेबल्स या स्टोन्स होंगे तो खाली जगह वॉइड्स रह जाएंगे, उनके कारण स्ट्रेंथ जो है वो Brick की कम हो जाएगी। ऑर्गेनिक या वेजिटेटिव मैटर अगर और अगर क्ले में प्रेजेंट होगा तो उसके कारण क्या हो जाएगा, जब भी आप Brick को हीट करेंगे, बर्न करेंगे तो उस केस में गैसेज निकलेंगी, वो गैसेज उस Brick के अंदर से बाहर जैसे ही आएंगी तो वो चैनल्स बना देंगी जिसमें फ्यूचर में पानी वहां पर जा सकता है। मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ऑफ ब्रिक्स के अंदर चार स्टेप्स होते हैं, preparation of clay, moulding, drying और बर्निंग। ऑब्जेक्टिव में ऐसा सवाल रेलवे जैसे एग्जाम पूछ लेते हैं कभी-कभी कि ब्रिक्स के कितने स्टेप होते हैं। अब हमें पता है कि Brick की मैन्युफैक्चरिंग का प्रोसेस क्या होता है, लेकिन एज it is थोड़ी ना रट रखे होते हैं कि एक दो तीन चार चार ही होते हैं। प्रिपरेशन ऑफ क्ले हम जानते हैं बहुत अच्छे से, फिर मोल्डिंग जानते हैं, फिर उसके बाद ड्राइंग करनी है उसकी, फिर बर्निंग करनी है। तो ओवरऑल प्रोसेस हमें पता है, लेकिन एग्जैक्टली किन चार कैटेगरीज में बांट रखा है ये कई बार हिट नहीं होता है एग्जाम में जाके। तो preparation of clay, moulding, drying और बर्निंग। प्रिपरेशन ऑफ क्ले के अंदर ऊपर ऊपर सॉइल हटा देते हैं, फिर उसके बाद डिग करते हैं, फिर उस उसको क्लीन किया जाता है, कंकर पत्थर वेजिटेटिव मैटर हटा दिया जाता है उसमें से, फिर उसको छोड़ देते हैं कुछ समय वेदरिंग के लिए जिससे उसकी प्रॉपर्टीज और निखर जाएं। फिर उसके बाद उसकी ब्लेंडिंग करते हैं, मतलब जो भी इंग्रेडिएंट्स क्ले के साथ मिक्स करने हैं उनको मिक्स कर देते हैं। फिर टेम्परिंग करवाते हैं जिससे कि सफिशिएंट अमाउंट ऑफ हार्डनेस और प्लास्टिसिटी उसके अंदर इंड्यूस हो जाए, और वो किस में करवाते हैं, पग मिल के अंदर करवाते हैं। ये आपसे ऑब्जेक्टिव के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हार्डनेस और प्लास्टिसिटी इंड्यूस करवाने के लिए करवाते हैं और टेम्परिंग करी जाती है पग मिल के अंदर। फिर उसके बाद दूसरा प्रोसेस आता है मोल्डिंग ऑफ क्ले। मोल्ड करते हैं आप, जो आप शेप देते हैं उसको आकार देते हैं। अब वो शेप देने का प्रोसेस आपके पास हो सकता है जमीन पे रख के कर दें, हो सकता है टेबल पे रख के करें, तो टेबल मोल्डेड ज्यादा बेटर रहेगी। फिर उसके बाद मैनुअली करें या फिर आप मशीन्स के थ्रू करें तो मशीन वाली और ज्यादा बेटर रहेंगी। सो मोल्ड्स जो हम लेते हैं उन मोल्ड्स का डायमेंशन जो होता है वो Brick के डायमेंशन से आठ से बारह परसेंट ज्यादा होता है। Brick का साइज जो है वो थोड़ी सी बड़ी Brick बनाई जाती है ताकि जब उसको हीट करेंगे तो वो उसके बाद आएगी श्रिंकेज उसके अंदर, यानी कि Brick इनिशियली आठ से बारह परसेंट बड़ी बनाई जाती है ताकि जब Brick को हीट किया जाए तो उसमें कुछ ना कुछ श्रिंकेज आएगा तो उस श्रिंकेज को वो अकाउंट कर पाए। फिर दस से बीस एम एम का आप इसके ऊपर फ्रॉक बना देते हैं। ये फ्रॉक बनाते हैं जिसपे मैन्युफैक्चरर नेम होता है। मेन काम इस फ्रॉक का क्या होता है कि अलग-अलग लेयर्स जब Brick की रखी जाती हैं तो उनके बीच में Mortar आ पाए, एक अच्छा जॉइंट बन पाए, इसके लिए ये फ्रॉक जो है वो लगाया जाता है। अगर हैंड मोल्डेड या टेबल मोल्डेड में, सॉरी ग्राउंड मोल्डेड या टेबल मोल्डेड में अगर हम बात करें तो टेबल मोल्डेड ब्रिक्स जो है वो बेहतर होंगी, कम से कम ये अडॉप्ट की जानी चाहिए। मशीन मोल्डेड के अंदर अगर हम बात करें, हैंड मोल्डेड और मशीन, इनमें से मशीन बेटर होगी। मशीन मोल्डेड के अंदर आती है आपके पास प्लास्टिक क्ले या ड्राई क्ले मोल्डेड ब्रिक्स, तो इसमें से ड्राई क्ले मोल्डेड ब्रिक्स जो होती हैं वो ज्यादा बेटर होती हैं as compare to plastic clay moulded bricks.
फिर ड्राइंग की बात करें तो ब्रिक्स को कुछ इस प्रकार से रखा जाना चाहिए कि मैक्सिमम एयर का एक्सपोजर उनको हो पाए, अच्छे से वो ड्राई हो पाए। तो इस पोजीशन से बेहतर ये है, इससे बेहतर ये है, इस तरीके से रख के उनको ड्राई कर सकते हैं। और भी तरीके हो सकते हैं, जैसे ब्रिक्स को हम स्टैकअप कर सकते हैं प्रॉपरली, जिनसे एयरेशन उसके अंदर बना रहे। डायरेक्टली हीट क्यों नहीं कर दिया, पहले ड्राई क्यों किया? अगर डायरेक्टली हम हीट कर देंगे तो उस Brick में से एकदम से बहुत सारा मॉइस्चर बाहर निकलेगा गैसेस के फॉर्म में, जिससे उसके अंदर क्रैक्स आ सकते हैं, श्रिंकेज आ सकता है बहुत ज़्यादा उसमें, तो इस वजह से हम वो नहीं करवाते हैं। So molded bricks if directly burned without drying are liable to get cracked due to excessive shrinkage. Hence its drying is carried out before the burning of bricks, in which moisture content of the brick is reduced to up to 2%. फिर बर्निंग ऑफ ब्रिक्स करते हैं क्लैम्प्स या किल्न्स में। टेम्परेचर लगभग होता है 1100 डिग्री सेल्सियस का। क्लैम्प्स जो हैं अनकंट्रोल्ड होते हैं, इनके अंदर इतना अच्छी क्वालिटी ब्रिक्स नहीं मिलती है। किल्न्स के अंदर बहुत अच्छी क्वालिटी ऑफ Brick मिलती है। बर्निंग तीन स्टेजेस के अंदर होता है ब्रिक्स का बर्निंग तीन में। पहला डिहाइड्रेशन या वाटर स्मोकिंग स्टेज, 400 से लेके 650 डिग्री सेल्सियस तक इसको हीट करते हैं, जिससे कि क्या हो जाता है कि मॉइस्चर या वाटर जो है वो इसमें से पूरा हट जाता है। Water from the pores is driven off, some of the carbonaceous material is burnt. फिर उसके बाद आता है ऑक्सीडेशन पीरियड, जो 650 से लेकर के 900 डिग्री सेल्सियस तक होता है, जिसके अंदर जो बचा हुआ कार्बन है अब वो भी बर्न हो जाता है और फेरस आयरन जो है वो फेरिक के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। सैंड इसके अंदर अलाउ कर देते हैं जिससे कि गैसेस एस्केप कर जाएं। विट्रीफिकेशन का प्रोसेस आता है 900 से 1100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर। इससे अब एक Glass लाइक अपीयरेंस आ जाती है या थोड़ी सी और बेटर रिफाइंड प्रेजेंस जो है सरफेस की वो हमें देखने को मिलती है। किल्न्स की अगर हम बात करें तो बर्निंग ऑफ सॉरी क्लैम्प्स की, क्लैम्प्स के अंदर अगर हम बर्निंग करते हैं तो ग्राउंड को लगभग 15 डिग्री के ऊपर इंक्लाइंड हम रखते हैं, ग्राउंड को लगभग 15 डिग्री के ऊपर हम इंक्लाइंड रखते हैं। आगे की कहानियां इतनी सारी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इसके अंदर लोकली अवेलेबल फ्यूल जो भी गांव में आसपास अवेलेबल होता है वो इसमें डाल डाल करके 4 से 5 लेयर ब्रिक्स की, फिर कुछ फ्यूल डाल दिया, फिर ब्रिक्स की लेयर ऐसे करके फिर मिट्टी की कवरिंग ऊपर प्रोवाइड कर देते हैं और इसको हीट कर देते हैं। 2 से 3 महीने ओवरऑल इस प्रोसेस को लगता है, अनकंट्रोल्ड होता है, कोई स्किल नहीं चाहिए होती है इसके अंदर। फिर आते हैं किल्न्स के ऊपर। किल्न्स की अगर हम बात करें तो किल्न्स के अंदर जब ब्रिक्स को बर्न किया जाता है तो दो तरीके की किल्न्स हो सकती है। एक इंटरमिटेंट जो रेगुलर सप्लाई ऑफ Brick नहीं दे रही है, एक कंटिन्यूअस जो लगातार सप्लाई ऑफ Brick मिल रही है। इंटरमिटेंट के अंदर भी up draught down draught. Up draught kilns कौन सी हो जाएंगी, जिसके अंदर आप क्या करेंगे, ब्रिक्स जो हैं अगर वो बर्न कर रही हैं तो उन बर्न्स के अंदर if the movement of gases is allowed to take place in vertically upward direction, ऊपर की डायरेक्शन में अगर आपने अलाउ कर रखा है, मान लीजिए ये किल्न थी तो आपने अलाउ कर दिया कि यहाँ से गैसेस जो हैं वो एस्केप कर जाएं, ऐसी कुछ किल्न थी, इसके अंदर आपने ये ब्रिक्स जो है यहाँ पर रख रखी हैं, तो इस केस में क्या होगा, ये जो हॉट गैसेस हैं ये बाहर निकल जाएंगी। लेकिन आपने ये कर दिया, इसको डाउन ड्रॉट किल्न बना दिया, मतलब यहाँ से गैसेस को एस्केप नहीं होने दे रहे। अब गैसेस उठ करके ऊपर आई, अब इसी चेंबर में ही रही और अब यहाँ से आकर के बाहर निकाल रहे हैं आप इनको, तो उससे क्या हो जाएगा, ये जो हॉट गैसेस यहाँ पर प्रेजेंट रहेगी ये इसकी बर्निंग के प्रोसेस के अंदर और यहाँ पर हेल्प करेगी, या फिर यूं कह लीजिए बर्निंग की एफिशिएंसी को और इंक्रीज कर देगी।
तो ये इन दोनों में से अब डाउन ड्रॉट किल्न जो है वो ज़्यादा बेटर होंगी। कंटिन्यूअस किल्न के अंदर आती है पहली बुल ट्रेंच किल्न, जिसके अंदर दिक्कत ये आ जाती है कि अलग अलग जोन्स पे ये चिमनीज को उठा उठा कर रखना पड़ता है, तो ये बुल ट्रेंच किल्न जो है इसकी ड्रॉबैक है। हॉफमैन किल्न के अंदर क्या होगा, इनिशियल इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा, ये सेंट्रल चिमनी बनानी होती है, लेकिन इसमें फिर वो प्रॉब्लम नहीं है कि बार बार आपको अलग अलग चैम्बर्स के ऊपर या अलग अलग जोन्स के ऊपर चिमनीज को रखना पड़ रहा है। तो हॉफमैन इनसे ज़्यादा बेटर है, जिसमें अलग अलग जोन्स के अंदर अलग अलग ऑपरेशन चलते रहते हैं। किसी में अगर आज लोडिंग हो रही है तो कल उसमें हीटिंग होगी, जिसमें आज हीटिंग हो रही है कल उसमें बर्निंग होगी, जिसमें आज बर्निंग हो रही है फिर नेक्स्ट डे उसके अंदर कूलिंग हो रही होगी, जिसमें आज कूलिंग हो रही है नेक्स्ट डे उसके अंदर अनलोडिंग हो रही होगी, और एक आधा बफर के लिए खाली भी रख दिया जाता है। टनल किल्न के अंदर अगर हम बात करें तो एक टनल के थ्रू ब्रिक्स को पास करवाया जाता है, जिसमें अलग अलग जोन्स बने होंगे, जहां पर उसको प्री हीट कर रहे हैं, फिर हीट कर रहे हैं, फिर और ज़्यादा टेम्परेचर पे ले जा रहे हैं, फिर कूलिंग कर रहे हैं, फिर अनलोडिंग कर रहे हैं। नेक्स्ट बात करें तो Brick के टेस्ट पर आते हैं। Brick के टेस्ट के अंदर अगर हम देखें, पहला टेस्ट कि ब्रिक्स जो हैं वो कम से कम कैसी होनी चाहिए। Brick को अगर आप देखेंगे तो कम से कम वो टेबल मोल्डेड होनी चाहिए। दूसरे डायमेंशन टेस्ट की अगर हम बात करें तो इनकी टॉलरेंस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हम कि 20 Brick की लेंथ में 80 mm, उनकी विड्थ में 40 mm, उनकी हाइट में 40 mm से ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं नजर आने चाहिए, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। फिर उसके बाद साउंड टेस्ट साउंड टेस्ट की अगर हम बात करें तो दो ब्रिक्स को आपस में अगर हम टकराते हैं तो मेटेलिक रिंगिंग साउंड आनी चाहिए। स्ट्रक्चर टेस्ट की अगर हम बात करें तो यूनिफॉर्म होमोजेनियस स्ट्रक्चर उसके अंदर होना चाहिए, कोई वॉइड्स नहीं होने चाहिए। वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट की अगर हम बात करें तो वाटर एब्जॉर्प्शन 20, 22 और 25 ये आपको याद रखना है, ये वैल्यू तो याद होनी होनी चाहिए। थर्ड क्लास Brick के लिए 23 याद रख सकते हैं आप। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 10.5, 7, 5, 3.5 ये आपको याद रखनी है। नेक्स्ट टफनेस टेस्ट की अगर हम बात करें तो Brick को एक मीटर की हाइट से अगर आप गिराएंगे तो वो टूटनी नहीं चाहिए, ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है अक्सर। हार्डनेस या एब्रेजन की अगर हम बात करें तो Brick के ऊपर अगर आप स्क्रैच करेंगे तो फिंगर नेल से जैसे ही आप स्क्रैच करते हैं तो उसके ऊपर कोई निशान नहीं पड़ना चाहिए। एफ्लोरेसेंस टेस्ट की अगर हम बात करें तो Brick को 24 घंटे तक आप पानी के अंदर इमर्स करके रखेंगे और फिर क्या होगा ये आप देखिए यहाँ पर, अगर आपको उसके ऊपर कोई भी एफ्लोरेसेंस नहीं नजर आता है, अगर आपको उसके ऊपर कोई भी एफ्लोरेसेंस नहीं नजर आता है तो बोलेंगे निल एफ्लोरेसेंस है। जब डिपॉजिट ऑफ एफ्लोरेसेंस 10% से ज्यादा एरिया को कवर नहीं करे, अगर जितना एरिया हमने सब्जेक्ट किया था उसका पानी के अंदर, उसमें से 10% से ज्यादा के ऊपर एफ्लोरेसेंस अगर नहीं आया है तो आप बोल देते हैं कि स्लाइट। तो ये स्लाइट वाली वैल्यू हमने याद की थी कि जब 12.5 एमपीए से ज्यादा स्ट्रेंथ की ब्रिक्स की बात कर रहे हैं तो उनमें स्लाइट एफ्लोरेसेंस इतना ही परमिटेबल है। और अगर 12.5 तक की स्ट्रेंथ की ब्रिक्स की हम बात करें तो उस केस में आप मॉडरेट तक जा सकते हैं। तो मॉडरेट वाला जो एफ्लोरेसेंस है वो क्या कहता है आपको कि 10% से ज़्यादा एरिया कवर्ड हो लेकिन 50 से कम हो तो मॉडरेट एफ्लोरेसेंस है। फिर उसके बाद हैवी एफ्लोरेसेंस, जब 50% से ज़्यादा एरिया के ऊपर एफ्लोरेसेंस हो जाए लेकिन अभी ये सरफेस से हट नहीं रहा है, यहाँ पर डिपॉजिट्स do not powder और flake away from the brick surface. Serious efflorescence तब होता है जब उस Brick के ऊपर से सरफेस जो है, एफ्लोरेसेंस जो है, सॉल्ट्स जो है वो सेपरेट होने लग जाएं, पील अवे होने लग जाएं, तो आप ये बोलते हैं। The specification limit of the efflorescence to be not more than moderate for up to class 12.5 and not more than slight for higher classes. अभी अभी जो हमने बात की थी। वॉरपेज टेस्ट की अगर हम बात करें तो ये आप फ्लैट Steel या Glass सरफेस जो है उसका इस्तेमाल करते हैं। 60 इंटू फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन एम एम की ये वेज होती है और 10 ब्रिक्स का इस्तेमाल करते हैं लॉट में से आप इनके वॉरपेज के टेस्ट करने के लिए। डिफेक्ट्स Brick में क्या क्या होते हैं? ओवर बर्न हो सकता है, कम बर्न रह जाएगी, अंडर बर्न हो सकती है, ब्लैक कोर, कार्बन के कारण ब्लैक कोर इसके अंदर फॉर्म हो सकता है, बिटुमिनस या कार्बन वाला कंपाउंड अगर प्रेजेंट है। अगर गर्म ब्रिक्स के ऊपर पानी गिर जाए तो चफ्स आ सकते हैं इसके अंदर। चेक्स या क्रैक्स जो हैं वो अगर Lime प्रेजेंट था या लम्प्स ऑफ Lime अगर प्रेजेंट थे या बहुत ज़्यादा पानी ऐड कर दिया तो उसके कारण चेक्स या क्रैक्स आ सकते हैं। स्पॉट्स जो होते हैं आयरन सल्फाइड के कारण ब्लैक स्पॉट्स फॉर्म होते हैं। ऑब्जेक्टिव में अगर आपसे पूछे तो याद रखिएगा आयरन सल्फाइड के कारण ब्लैक स्पॉट्स जो हैं वो फॉर्म होते हैं। ब्लिस्टर्स जो फॉर्म होते हैं यहाँ पे आपको बहुत ही छोटे छोटे ब्लिस्टर्स फॉर्म यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं सरफेस के ऊपर। So broken blisters are generally caused on the surface of sewer pipes and drain tiles due to air imprison during their molding. Laminations के अंदर क्या हो जाएगा, यहाँ पर वॉइड्स ऑफ क्ले के बीच में एयर एंड ट्रैप हो जाएगी तो वो यहाँ से ये कुछ मास जो है उसको पील अवे कर देगी, हटा देगी यहाँ पर, तो ये छोटे छोटे थिन लेयर्स इसकी हटती चली जाएंगी, तो इसको क्या बोल देते हैं, लैमिनेशन बोल देते हैं। स्पॉलिंग के अंदर क्या हो जाएगा, irregular portion of the brick break away off fall off, heating of water inside brick is the cause of spalling. Stretcher longer side, header side वाली शॉर्टर साइड कहलाती है। अलग अलग टाइप की ब्रिक्स हो सकती हैं आपके पास, राउंड एंडेड Brick हो सकती है, फिर केंट Brick हो सकती है। ऑब्जेक्टिव में अगर एसएससी शेप बेस के ऊपर आपका नॉलेज चेक करना चाहता है तो वो आपको इसका डायग्राम दे देगा और पूछ लेगा कि ये कौन सी Brick है, तो ये केंट Brick है, दोनों साइड से इस तरीके से चैम्फर्ड अगर है ये तो। बुल नोज Brick के अंदर यहाँ से ऐसे राउंड शेप आपको दे रखी है। फिर Kent bricks are used for doors and windows jambs, double Kent brick दोनों तरफ इस तरीके से प्रोवाइडेड है अगर आपको। फिर आती है कॉर्निस Brick, जो कि कॉर्निसेस के अंदर आप प्रोवाइड करते हैं इस तरीके से कुछ आर्किटेक्चरल फीचर देने के लिए। Then comes compass brick. Compass brick जो होती है उनका क्रॉस सेक्शन एरिया ऐसे रिड्यूस होता चला जा रहा है, टेपर्ड होता चला जा रहा है।
इनका इस्तेमाल कर सकते हैं आर्चेस बनाने के लिए। परफोरेटेड ब्रिक्स, इसके अंदर ये परफोरेशंस प्रेजेंट होते हैं, वॉइड्स प्रेजेंट होते हैं। हॉलो Brick के अंदर ये वाला पोर्शन पूरा ही यहाँ पर हॉलो रहेगा। परफोरेटेड ब्रिक्स के अंदर small holes may exceed 25% of the volume of brick but should not exceed 30 to 45% of the face. These are not sound bricks. अगर हम बात करें हॉलो Brick की तो इस केस में 25% से ज्यादा एक्सीड कर सकता है वॉल्यूम को। One third of the weight of nominal bricks इनका वेट होता है and they are sound and heat proof but are not suitable where concentrated loads are expected. तो ये बस इंसुलेशन के लिए यूज कर सकते हैं हॉलो ब्रिक्स का हम। नेक्स्ट कुछ और ब्रिक्स आती हैं, कोपिंग ब्रिक्स, जो कि आप, आपके ऊपर पैरापेट वॉल होती है वहां पे आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, कोपिंग पर्पसेज के लिए यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लोजर्स होते हैं। अगर आपने एक Brick को लेंथ के पैरेलली ऐसे कट लगा करके काटा है, या यूं कह लीजिए विड्थ को आधा कर दिया है, अब इस केस में इसकी विड्थ हाफ हो गई है, लेंथ के पैरेलली कट लगा है, तो इस केस में क्वीन क्लोजर, फिर उसको और आधा कर दिया अगर लेंथ के अलोंग भी, तो क्वीन क्लोजर क्वार्टर हो गया ये। किंग क्लोजर के अंदर एक लेंथ को हाफ किया, एक विड्थ को हाफ किया और ऐसे ये ट्रायंगुलर पोर्शन रिमूव कर दिया, तो इसको बोलते हैं किंग क्लोजर। बिवेल्ड क्लोजर के अंदर एक लेंथ पूरी, एक विड्थ हाफ रिमूव की गई। मिटर्ड क्लोजर के अंदर विड्थ पूरी लेकिन लेंथ हाफ रिमूव की गई। स्क्विंट Brick के अंदर यहां पर दोनों साइड से इसको काट दिया गया, 90 डिग्री का यहां पर एंगल बना दिया। बैट्स के केस में अगर हम देखें तो अब लेंथ के अलोंग, यहां पर अब विड्थ के अलोंग कट लगाया गया, मतलब लेंथ को आधा काट दिया यहां पर। फिर थ्री क्वार्टर बैट के अंदर अब लेंथ को थ्री फोर्थ पे कट कर दिया, या यूं कह लीजिए विड्थ के पैरेलल कट लगाया है इसमें। बिवेल्ड वाले बैट के अंदर एक तरफ से वन फोर्थ ऑफ लेंथ हटाई, दूसरी तरफ से थ्री फोर्थ ऑफ लेंथ हटाई, तो इसको बोल देते हैं बिवेल्ड बैट बोल देते हैं। क्यूआइन जो एक्सटर्नल एंगल आपको यहाँ पर सरफेसेस के बीच में दिखाई देता है वो क्यूआइन कहलाता है। बॉन्डिंग इन Brick मैसनरी क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अगर बीच में से कहीं से भी जॉइंट फेलियर हुए तो प्रॉपर बॉन्डिंग ना होने के कारण, प्रॉपर इंटरलॉकिंग ना होने के कारण ये फेलियर, इस प्रकार के फेलियर देखने को मिलते हैं। इंग्लिश बॉन्ड के अंदर क्या क्या होता है? एक लेयर पूरी स्ट्रेचर की, एक लेयर पूरी हेडर की, लेकिन इन दोनों के बीच में ये जो वर्टिकल जॉइंट्स एक सेम लाइन में आ रहे हैं, इनको अवॉइड करवाने के लिए क्या यूज करते हैं हम? यहाँ पे हम यूज करेंगे क्वीन क्लोजर। इस क्वीन क्लोजर के कारण अब इनके ये वर्टिकल जॉइंट्स जो हैं ये हट जाएंगे, ये थोड़ा थोड़ा आगे शिफ्ट हो जाएंगे। क्वीन क्लोजर को कभी भी कॉर्नर वाली जगह पर नहीं लगाया जाएगा, एक दो Brick छोड़ करके ही हम इसको लगाते हैं। For walls having thickness in all odd multiples of half brick thick, मतलब 1.5 के मल्टीपल्स में अगर हम बात कर रहे हैं। Each course shows header on one face and stretcher on the other face, कि अगर इस तरफ आपने देखा तो ये यहाँ पे आपको ये स्ट्रेचर दिखाई दे रहा है, लेकिन ऑपोजिट फेस पे यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हेडर दिखेगा, यहाँ पे भी आपको हेडर दिखाई देगा। तो कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ दिखाई देगा। मिनिमम लैप अवेलेबल जो होगा, कम से कम दो ब्रिक्स ऊपर एक दूसरे के ओवरलैप कर रही हैं, वो कम से कम one fourth the length of brick के बराबर तो ओवरलैप करेंगे ही करेंगे।
फ्लेमिश बॉन्ड की अगर हम बात करें तो अब इसके अंदर चेंज क्या है, एक layer stretcher header stretcher header, ऊपर वाली लेयर भी स्ट्रेचर हेडर स्ट्रेचर हेडर इस तरीके से है। और अब इनका अलाइनमेंट ब्रेक करने के लिए यहाँ पर हम क्वीन क्लोजर का इस्तेमाल करते हैं इसके अंदर। तो इस केस में आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, एक पूरी लेयर जो है वो स्ट्रेचर हेडर स्ट्रेचर हेडर की, दूसरी भी ऐसी स्ट्रेचर हेडर स्ट्रेचर हेडर की है आपकी। फ्लेमिश बॉन्ड जो होता है वो दिखने में ज्यादा अच्छा होता है, लेकिन इंग्लिश बॉन्ड जो होता है उसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होती है। तो English bond has more strength than Flemish bond. जहां पर भी एस्थेटिक अपीयरेंस चाहिए होती है, थोड़ा सुंदर दिखाना होता है, वहां फ्लेमिश बॉन्ड यूज कर सकते हैं। स्ट्रेचर बॉन्ड में सब कुछ स्ट्रेचर दिखेगा, जैसे पार्टीशन वॉल्स के केस में दिखता है आपको, तो स्ट्रेचर की लेयर, स्ट्रेचर की लेयर, स्ट्रेचर की लेयर, इन दोनों के बीच में, दो लेयर्स के बीच में ये जो सेम आपका यहाँ पर वर्टिकल जॉइंट्स आ रहे थे, इनको अवॉइड करवाने के लिए हम हाफ बैट्स का इस्तेमाल करते हैं। ऑब्जेक्टिव में ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे कि जॉइंट्स का वर्टिकल अलाइनमेंट ब्रेक करने के लिए स्ट्रेचर के केस में क्या यूज करते हैं, फ्लेमिश बॉन्ड में क्या यूज करते हैं, इंग्लिश में क्या यूज करते हैं। हेडर बॉन्ड के अंदर क्या होगा, सारी लेयर्स हेडर की यूज की है आपने यहाँ पर। जब सारी लेयर्स आपने हेडर की यूज कर ली हैं तो इनके अंदर अब अलाइनमेंट को ब्रेक करने के लिए आप क्या यूज करेंगे, थ्री क्वार्टर बैट जो है इसका इस्तेमाल करते हैं, थ्री क्वार्टर बैट्स का आप इस्तेमाल करते हैं। फिर उसके बाद कुछ और है, टेराकोटा होता है जिसके अंदर dry clay, ground glass, crushed pottery, clean white sand ये प्रेजेंट होता है। Terra means clay and cotta means burnt, तो एक रिफ्रैक्टरी क्ले मटेरियल है टेराकोटा। कहाँ कहाँ पे यूज होता है, hollow blocks of terracotta are used for masonry, cornice arches में, स्टैचूज में यूज होता है, ऑर्नामेंटल वर्क्स में यूज होता है, फायर प्रूफ होता है, Steel कॉलम्स की केसिंग के अंदर इस्तेमाल होता है, पोरस टेराकोटा का साउंड इंसुलेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। पोर्सिलीन जो होता है ग्लेजिंग प्रोवाइड कर देते हैं, so high grade ceramic ware होता है, वाइट कलर होता है, वाटर एब्जॉर्प्शन जीरो होता है, ग्लेज सरफेस होता है। ये कॉम्पोजिशन में china clay, ordinary clay, whiting, feldspar ये सब होता है। लो या जीरो वाटर एब्जॉर्प्शन, हार्ड होता है, ग्लेज्ड होता है, रिफ्रैक्टरी मटेरियल है, इलेक्ट्रिक इंसुलेटर भी है। फिर आती हैं burnt clay jalis, clay ridge and ceiling tiles. इनका ये याद रख लीजिए, कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है आपसे। Maximum water absorption class A A tiles के लिए अठारह परसेंट, क्लास ए टाइल के लिए बीस परसेंट। लेकिन ये ऐसे क्वेश्चन वो जो होते हैं ना दस बारह क्वेश्चन, उनमें से हैं ये वाले क्वेश्चन। जैसे मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि अगर सौ क्वेश्चन टेक्निकल क्या है तो उन सौ क्वेश्चन में से आप मान कर चलिए दस से लेके पंद्रह क्वेश्चन तो ऐसे होंगे विच आर मेंट कि कोई कर ना पाए या छोड़ दे, तो ये उनमें से पूछेगा आपसे, उन क्वेश्चंस में से है ये।
अब दोस्त इधर उधर की जो टेस्ट सीरीज होती है वो मत दीजिएगा। आपका अगर कोई और टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, आपको लग रहा है मेरे मार्क्स बहुत कम आ रहे हैं, तो अब वो सब मत दीजिएगा। अभी बचे हुए दिनों में आप अपने आप से सेल्फ स्टडी करें, अच्छे से रिवाइज करें। नेक्स्ट रिफ्रैक्टरी वाला केस हम ऑलरेडी देख चुके, व्हाट आप उसको ये याद रखना है। मोजालिका अर्दन इटालियन वेयर है, इटालियन अर्दन वेयर है, coated with an opaque white enamel. Doorways के अंदर, विंडो केसिंग के अंदर, टाइल्स के अंदर इनका इस्तेमाल होता है। फिर ग्लेजिंग जो हम प्रोवाइड कर देते हैं, जो आप सिंक्स के ऊपर देखते हैं, ब्रिक्स के ऊपर, टाइल्स के ऊपर, अर्दन वेयर्स, इन सब पे ग्लेजिंग प्रोवाइड कर देते हैं। Questions, When the deposit of efflorescence is more than 10, लेकिन 50 से कम है तो मॉडरेट कैटेगरी का एफ्लोरेसेंस इसको हम बोलते हैं। Next, efflorescence of brick is due to, efflorescence किस कारण से होता है? जो सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं, एल्कलीज प्रेजेंट होते हैं, उनके कारण होता है। Fly ash bricks are used in construction as an alternative to burnt clay bricks because fly ash bricks are lighter in weight and are stronger than the burnt clay bricks. तो बात सही भी है और एक्सप्लेन भी कर रहा है। As per 3102 first class bricks के लिए वाटर एब्जॉर्प्शन किससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जिन दोस्तों ने अभी तक इस session को लाइक नहीं किया है, आप लाइक कर सकते हैं अगर आपको ये अच्छे लगते हैं तो। 20% correct. Next, brick masonry in mud mortar is weak in strength. Cement mortar enhances the strength of the brick relative to mud mortar. दोनों स्टेटमेंट सही है लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं है। Next question, bricks are soaked in water before using in brick masonry for removing dirt and dust. Bricks are soaked in water before using in brick masonry so that the brick do not absorb moisture from the bonding cement mortar. तो सेकंड वाला कथन सत्य है, फर्स्ट वाला इनकरेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, सेकंड वाली करेक्ट है। Which of the following is an odd one regarding the requirements of good brick earth? Good brick earth के लिए कौन सा ऑड वन है बताएं, इनमें से कौन सा ऑड वन है? होमोजीनियस होनी चाहिए brick earth. Brick earth should be homogeneous. Next, IS code specified that compressive strength of brick shall be determined by keeping the brick. Brick को आप कैसे रखते हैं, एज पे रखेंगे या बेड के अलोंग रखेंगे? एज का मतलब ऐसे रखेंगे या ऐसे रखेंगे? और आफ्टर सोकिंग फॉर 2 आवर्स या फिर आफ्टर सोकिंग फॉर 24 आवर्स, तो आप उसको बेड के हिसाब से रखेंगे और 24 घंटे तक सोक करके फिर यूज करेंगे Brick को। As per Indian standard classification the minimum compressive strength of first class bricks, तो 10.5 MPM कंसीडर करते हैं। Which one of the following ingredients of brick earth enables the brick to retain its shape? तो S for silica, S for shape. Plasticity is imparted through which one of the following? Alumina imparts plasticity. Excess में हो जाएगा तो श्रिंकेज और वॉर्पिंग क्रिएट करता है। Which of the following helps silica in clay to melt? तो कौन मदद करता है आपकी सिलिका को मेल्ट करवाने में? Lime मदद करता है। Lime also prevents the shrinkage of bricks. It helps silica in clay to melt and helps in binding, but if it is in excess, it causes the brick to melt. Which of the following helps silica and lime to fuse with each other? तो आयरन के ऑक्साइड जो है वो हमारी मदद करते हैं Lime और सिलिका को फ्यूज करवाने में। Which of the following effect or ingredient changes the color of brick from red to yellow? Red to yellow करवाएगा, डिसइंटीग्रेशन करवाएगा, कौन करवाएगा? Lime करवा देता है या स्लेकिंग ऑफ Lime करवा देता है। अनसॉइलिंग, डिगिंग, वेदरिंग, ये सब किसका पार्ट है? ये सब क्ले को प्रिपेयर करने का पार्ट है। पहले क्ले को प्रिपेयर करते हैं उसका पार्ट है। At what temperature burning of the bricks is carried out? तो ब्रिक्स की बर्निंग लगभग 1100-1200 डिग्री सेल्सियस के आसपास करते हैं। Which of the following kiln does not provide continuous supply of bricks? तो कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ Brick नहीं जो प्रोवाइड करते हैं वो कौन सी है? इंटरमिटेंट किल्न्स है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Intermittent. Which test involves checking the brick by dropping from 1 meter height? तो टफनेस टेस्ट करते हैं जिसमें 1 मीटर की हाइट से Brick को गिराया जाता है। When provided with alternating courses, all headers, फिर दूसरे ऑल स्ट्रेचर्स, तो ये कौन सा बॉन्ड है जिसके अंदर ऑल हेडर्स प्रोवाइड किए, ऑल स्ट्रेचर्स प्रोवाइड किए, तो ये बॉन्ड आपका कहलाता है English bond. Next, the standard size of brick is 19 centimetre into 9 into 9, या मॉड्यूलर साइज भी इसको हम बोलते हैं। Consider the following statement. Perforated bricks जो होती हैं वो लाइटर होती हैं, हीट इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज उसके अंदर होती हैं, स्ट्रॉन्गर नहीं होती हैं फर्स्ट क्लास Brick से, चीपर भी नहीं होती हैं, Mortar ज्यादा चाहिए होता है उनको। The average compressive strength of a burnt clay brick is less than 12.5. 12.5 newton per mm square से अगर उसकी स्ट्रेंथ कम है तो एफ्लोरेसेंस उसको मॉडरेट तक का अलाउड है। अगर 12.5 से ज्यादा स्ट्रेंथ है तो उस केस में स्लाइट तक का ही आपको अलाउड है। Consider the following statement. Strength of the brick masonry is influenced by the type of mortar. सही बात है। Brick masonry with lime mortar achieves full strength earlier than cement mortar. Lime mortar जल्दी स्ट्रेंथ अटेन कर लेता है क्या?
आप में से जितने मित्र जिन्होंने एसएससी के रिजेक्शन के लिए अप्लाई किया था, अगर आप देख रहे हैं ये वीडियो तो कुछ दोस्तों के मैसेजेस आने शुरू हो गए हैं कि उनका सिग्नेचर वाले जो हैं वो तो एक्सेप्ट हो रहे हैं, वो एक्सेप्ट हो गए। सो that is relieving, या फिर कुछ अच्छा लग रहा है बस ये सुन के इतनी न्यूज़। I hope so बाकी जो दोस्त बचे हुए हैं उनका भी एक्सेप्ट हो जाए। तो जो मेहनत कर रहे हैं हम कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत हेल्प कर रही है। देखिए अगर हम बात करें तो Lime Mortar जो है वो स्ट्रेंथ इतने जल्दी अचीव नहीं करता है जितने Cement अचीव करती है। Mortar strength decides the strength of masonry, बिल्कुल सही बात है। In order to achieve a safe compressive strength of 20 kg per centimeter square in a brick masonry, what should be the suitable range of crushing strength of bricks? Next, modular bricks nominal size 20 10 10 है, 20% वॉल्यूम लॉस्ट हो गया है उसका Mortar के अंदर। Then what is the number of modular bricks required per cubic metre of brick work? तो इस केस में आपको क्या करना है, इस केस में आपको देखो थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। एक मीटर क्यूब Brick वर्क था, उस एक मीटर क्यूब Brick वर्क में से आपने क्या करना है, आपको पता है 500 ब्रिक्स आते हैं। एक मीटर क्यूब Brick वर्क अगर पूरा हुआ है आपके पास तो एक मीटर क्यूब Brick वर्क के अंदर 500 ब्रिक्स होते हैं। अब एक मीटर क्यूब Brick वर्क में अगर 500 ब्रिक्स हैं तो वॉल्यूम ऑफ Mortar कितना होगा उसमें? ये तब है जब कोई वेस्टेज अकाउंट नहीं कर रहे हैं। वॉल्यूम ऑफ Mortar होगा कि एक मीटर क्यूब Brick वर्क था उसमें से 500 ब्रिक्स थी और हर Brick के डायमेंशन कितने हो जाएंगे, 0.19 इंटू 0.09 इंटू 0.09। अब आप बताएं कितना आ जाएगा ये?
0.2305। अगर नॉर्मली होता, नॉर्मली अगर हम बात करते तो नॉर्मली आपके पास वन मीटर क्यूब अगर आपका Brick वर्क होता तो one metre cube Brick work के अंदर 500 Brick होती और इन 500 Brick की वजह से जो वॉल्यूम होता वो अगर हम हटा देते एक मीटर क्यूब में से तो सिर्फ Mortar का आता 0.2305। अब इसका 20% और एक्स्ट्रा वॉल्यूम ऐड जो है 20% of the volume is lost in mortar between the joints and 20% of the volume is lost in mortar between the joints. तो 20% जो है आपका जॉइंट्स के बीच में चला गया, तो आपके पास कितना बचा, इसका 20% और बढ़ा लीजिए, 29.9, ठीक है, 30 लगभग माइनस करेंगे तो 500 में से 30 माइनस करेंगे तो 470 आ गया, सही है। सुनिए कैसे किया क्वेश्चन को, दोबारा सुन लीजिए आप इस क्वेश्चन को एक बार फिर से देखिए। एक मीटर क्यूब में नॉर्मली 500 Brick होती हैं। अगर हम ये मान लें कि 20 इंटू टेन इंटू टेन का डायमेंशन आपने ऑप्ट किया, ये होता है। अब 1 metre cube of Brick work अगर आपके पास था, उसमें 500 ब्रिक्स थी और बाकी Mortar था, तो Mortar का वॉल्यूम हमने कैलकुलेट कर लिया। तो नॉर्मली ये होना चाहिए था कि 0.2305 metre cube of mortar use होता, लेकिन अब आपको ये बोल दिया 20% जो यूज हो रहा है वो कहां पर यूज हो रहा है, इस Mortar में से वो जॉइंट्स में जा रहा है। अगर 20% जॉइंट्स में जा रहा है तो ये 20% कितना होगा, तो 20% जो है ये कितना हो जाएगा आपके पास, 20% ऑफ 0.2305 मीटर क्यूब, ये हो जाएगा आपके पास 0.0461। इतना Mortar जॉइंट्स के अंदर चला गया। मतलब जनरली जो हम बोल रहे थे कि ये 20% और मान रहे हैं हम Mortar इसके अंदर, इसका 20% और आ गया, तो ये 20% जो एक्स्ट्रा Mortar आया ये ब्रिक्स की जगह ले गया, ये जो एक्स्ट्रा 20% आया ये ब्रिक्स की जगह ले गया, ये एक Brick की लेयर, ये Brick की लेयर, तो ये जो एक्स्ट्रा आया ये ये वाली जगह ले गया, यहाँ Brick आ सकती थी, तो जब ये जगह कंसीडर हो गई, यहाँ पर और जगह ये ले गया, तो इतने वॉल्यूम के अंदर कितनी ब्रिक्स आ सकती थी, कितनी Brick आ सकती थी, तो एक Brick का साइज आप 19 सेंटीमीटर इंटू 9 इंटू 9 और इनको मीटर में कर लीजिएगा आप, तो डिवाइड बाय 0.19 किया, फिर से डिवाइड बाय 0.09 किया, फिर से डिवाइड बाय 0.09 किया, तो 29.95, तो इसका मतलब लगभग 30 ब्रिक्स आ जाती हैं। तो नॉर्मली 500 Brick होती, लेकिन इस 20% एक्स्ट्रा Mortar के कारण अब क्या हो गई, 30 कम आ जाएंगे। ये 30 ब्रिक्स की जगह ये वाला Mortar ले रहा है, तो अब हमारा आंसर हो जाएगा यहां पर 500 माइनस 30 कर देंगे, तो 500 माइनस 30, 470। Next, the volume of Mortar needed for plastering on both faces of one brick wall is more than the same area on both faces together of any other thickness of brick wall. More water evaporates from wetted bricks in case of one brick wall and also the joints have to be more commonly raked. Second statement जो है वो गलत है, पहला statement सही है कि volume of Mortar जो चाहिए होगा for plastering on both faces of a one brick wall is more than that for the same area on both faces together of any other thickness of brick wall. कोई बात नहीं, कैलकुलेटर एक आधे क्वेश्चन में अगर अलाउड नहीं भी है तो चल जाएगा। नेक्स्ट देखिए, for high class brick masonry which are the proper bricks. High class brick masonry अगर हमें करनी है तो मॉड्यूलर ब्रिक्स का इस्तेमाल हम करेंगे। For which one of the following process pug mill is used. Pug mill का इस्तेमाल करते हैं प्रिपरेशन ऑफ क्ले के अंदर। Why are bricks soaked in water before using the brick masonry, ताकि वो Mortar में से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब ना करें। Which one of the following is the nominal size of standard modular brick. तो नॉमिनल साइज पूछा है, मॉड्यूलर वर्ड भले ही यूज कर लिया लेकिन नॉमिनल साइज पूछा है उसने, तो 20 इंटू टेन इंटू टेन बोलेंगे। The temperature at which the bricks are burnt in kilns, तो ब्रिक्स की बर्निंग लगभग 1100-1200 डिग्री सेल्सियस पर हम करते हैं। When a first class brick is immersed in cold water for 24 hours, तो 20% से ज्यादा एब्जॉर्ब नहीं करें। The strength of brick masonry is purely dependent upon the type of Mortar used, तो कितना Mortar यूज किया उस पर डिपेंड करेगा, सही है। Mortar is the binding material in masonry, तो बात जो है strength of brick masonry is purely dependent, purely शब्द नहीं पढ़ा, प्योरली डिपेंडेंट नहीं होगा। Brick मैसनरी की स्ट्रेंथ Brick के ऊपर और Mortar दोनों के ऊपर डिपेंड करेगी ना, यहां पे लिखा हुआ है प्योरली डिपेंडेंट अपॉन मॉइस्चर।
Next, refractory bricks high temperature को रेजिस्ट कर सकती हैं, केमिकल एक्शन को भी, डैम्पनेस को भी, all of the above. Consider the following stages in the manufacturing of bricks. तो पहले कौन होता है, फिर कौन होता है, फिर कौन होता है, ये बताएं। वेदरिंग करवाते हैं पहले, फिर उसके बाद क्या करवाएंगे, टेम्परिंग करवाएंगे, फिर मोल्ड करेंगे उनको। तो 1 3 2। नेक्स्ट, मैच करना है आपको, इनमें से जल्दी से मैच करें और आंसर बताएं। किसी को नींद तो नहीं आ रही, कोई थक गया हो, कोई परेशान हो रहा हो, किसी को ब्रेक चाहिए हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए एल्यूमिना की अगर हम बात करें तो इम्पार्ट्स प्लास्टिसिटी। सिलिका जो है वो क्या करता है, शेप को प्रिवेंट करके रखता है, श्रिंकेज प्रिवेंट करने में मदद करता है। मैग्नीशिया की अगर हम बात करें तो मैग्नीशिया क्या करेगा, कलर को कंट्रोल करता है। लाइमस्टोन की अगर हम बात करें तो limestone reacts with silica during burning and causes particle to unite together and development of strength. Next, for checking the length of bricks as per Indian standard, how many bricks are to be taken? तो 20 ब्रिक्स यूज करते हैं और टॉलरेंस लेंथ में 80 mm का, विड्थ और हाइट में 40-40 mm का टॉलरेंस। किस कोड के अकॉर्डिंग ये करते हैं, 1077 के अकॉर्डिंग करते हैं। Next, more uniformly burned bricks are obtained from a downward draught kiln. The bricks are laid in circular form in this kiln. तो पहली बात तो ठीक है, दूसरी बात जो है वो भी ठीक है, सर्कुलर में रख सकते हैं और भी शेप में रख सकते हैं इसको, लेकिन एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं। The minimum compressive strength of first class brick should be 10 newton per mm square. Strength based classification किस कोड के अकॉर्डिंग किया जाता है? स्ट्रेंथ बेस्ड क्लासिफिकेशन किया जाता है 1077 के अकॉर्डिंग। स्ट्रेंथ बेस्ड क्लासिफिकेशन 1077 के अकॉर्डिंग किया जाता है, पुराने कोड में लिखा हुआ था 3102। Next, फिर उसके बाद आपको ऑब्जेक्टिव के अंदर लास्ट ईयर ऐसा क्वेश्चन दिया गया था कि आपको ऐसे दे दिया कि अलग-अलग आपके पास सेलर्स हैं A one, A two, A three, A four, इस तरीके से वो ब्रिक्स जो हैं उनसे आप लेकर के आए, फिर उनके अंदर एब्जॉर्प्शन की वैल्यू 20, 12, 24, 10, 14 इस तरीके से मिली आपको, और फिर आपको इनकी स्ट्रेंथ्स कुछ ऐसी मिली, तो कौन-कौन सी चूज करेंगे आप। तो वाटर एब्जॉर्प्शन डिपेंड करता है कि क्वालिटी कैटेगरी आपको कौन सी दी हुई है। अगर आपको स्ट्रेंथ चाहिए, जैसे इस क्ला-, इस केस में देखिए आपको दिया था उसने कि क्लास 15 एंड अबव, तो 15 एंड अबव क्लास की अगर हम बात करें तो जिनकी स्ट्रेंथ जो है वो 15 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से ज़्यादा होनी चाहिए, एक चीज़ तो ये। और 15 एंड अबव क्लास के लिए वैसे तो क्राइटेरिया हमारा क्या था, 12.5 वाला था कि 12.5 से अगर कम वाली हैं तो 20%, उससे ज़्यादा हैं तो 15% मॉइस्चर कंटेंट कंसीडर करते हैं। तो आपको उसने बोल दिया the criteria to be adopted corresponding to the use usage of brick of class 15। तो 15 के केस में अब मॉइस्चर कंटेंट की रिक्वायरमेंट तो हमारी क्या हो गई कि 15% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो 15% से ज़्यादा किसमें नहीं है, इसमें और इसमें, इन दो के अंदर नहीं है। सॉरी ये रहा एक 12 वाला, एक 14 वाला, एक 10 वाला, ये तीन है मॉइस्चर कंटेंट के अकॉर्डिंग। तो इनमें से ये तीन पास हुई। फिर स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग हमारे पास 15 से ज़्यादा स्ट्रेंथ इसकी आ गई एक तो, और एक इसकी आई है, इसकी आई है, ये फेल हो गया स्ट्रेंथ में। तो ये दो सैंपल ओवरऑल पास होकर के हमारे निकले A two and A four. समझ में आया ये क्वेश्चन? ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है आपको? हमने पढ़ा था इंडियन स्टैंडर्ड कोड 1077 के अकॉर्डिंग कि अगर आपका ब्रिक का ग्रेड कोड के अकॉर्डिंग हमने बात की थी, फील्ड प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग क्लास जो आपकी first class, second class, third class bricks बोलते हैं, लेकिन कोड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो अगर आपके पास क्लास ऐसी है कि जिसकी स्ट्रेंथ 12.5 एमपीए से कम है तो उस केस में वाटर एब्जॉर्प्शन जो आपका है वो 20% तक का अलाउड है, और अगर ग्रेटर देन 12.5 एमपीए है तो उस केस में मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन जो आपका है वो 15% ही अलाउड है। अब इस क्वेश्चन में आपको ये दिया गया कि क्लास 15 है तो क्लास 15 के लिए मतलब वाटर एब्जॉर्प्शन 15% ही अलाउड है। तो water absorption, water absorption 20 not allowed, water absorption 24 not allowed, ये तीनों अलाउड हैं। तो वाटर में तो ये तीन पास हुई। स्ट्रेंथ के अंदर कौन कौन सी पास हुई, ये फेल हो गई, ये क्योंकि वाटर एब्जॉर्प्शन में फेल हो गई, इसमें तो चाहे पास थी, वाटर एब्जॉर्प्शन में फेल हो गई, इसमें स्ट्रेंथ में फेल हो गई, ये आपकी ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर अगर 15 एमपीए से ज़्यादा की स्ट्रेंथ चाहिए थी तो इनमें सिर्फ और सिर्फ सेकंड और फोर्थ ये दो ही पास हुए हैं जो कि मॉइस्चर में भी ठीक है, स्ट्रेंथ में भी ठीक है, मॉइस्चर में भी ठीक है, स्ट्रेंथ में भी ठीक है। तो लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आया था, तो थोड़ा सा सोच कर फिर करने वाला क्वेश्चन था, जिसे सब कुछ पता है, जिसे ये भी पता है, जिसे ये भी पता है, वो इस क्वेश्चन को कर पाया होगा। अब brick masonry could fail due to, brick masonry किसके कारण फेल कर सकती है? Rupture along any vertical joint, shear along horizontal plane, crushing due to overloading, any of the above. When the corner of brick is removed along the line joining midpoints of adjoining sides.
ये वाली साइड, ये वाली साइड, इनको ऐसे करके रिमूव कर दिया तो क्या बन जाएगा हमारा, किंग क्लोजर बन जाएगा। Next, percentage of alumina in a good brick hearth lies between 20 से 30% के बीच में लाई करता है। The plasticity to mould bricks in suitable shape is contributed by alumina. Next, excess of silica के कारण क्या हो जाता है, Brick ब्रिटल हो जाती है, वीक हो जाती है। Water absorption second class brick के लिए अगर हम बात करें तो 22% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इंडेंटेशन जो प्रोवाइड करते हैं, बीच में जो गड्ढा प्रोवाइड कर देते हैं वो फ्रॉग होता है। When a brick is cut into two halves longitudinally, length के अलोंग अगर काट दिया उसको हमने तो हम उसको बोल देते हैं queen closure. A layer of dry brick put below the foundation concrete, तो उसको बोलते हैं सॉइलिंग करवाना उसकी। The shape of the brick gets deformed due to rain water, तो इसको बोलते हैं चफ्स आ जाना। Hollow bricks are generally used with the purpose of, hollow bricks जो इस्तेमाल की जाती है वो इंसुलेशन प्रोवाइड करने के लिए, हीट या साउंड का इंसुलेशन प्रोवाइड करने के लिए। What is the thickness of one and half brick wall, तो अगर एक Brick ऐसे ऐसे है तो ऐसी वॉल की थिकनेस कितनी हो जाएगी, एक Brick तो पूरी लेंथ, एक की आधी, तो 20 सेंटीमीटर और 10 30 हो जाएगा हमारा answer, 30 centimetre. A layer of dry bricks put below, तो सॉइलिंग बोलते हैं उसको। परसेंटेज ऑफ एल्यूमिना 20 से 30%। नेक्स्ट आते हैं Lime के ऊपर। Lime शुरू करने से पहले अगर आप कोई अपने विचार व्यक्त करना चाहते हैं तो आप व्यक्त कर सकते हैं। 30 सेकंड के लिए आप अपनी आंखें भी बंद कर सकते हैं ताकि आपको थोड़ा सा रेस्ट मिल जाए। <clears throat> कल वल कुछ नहीं है, ओके सर फिर कल, ये किसने बताया आपको कल वाला? नींद आ रही है तो आप खड़े हो जाएं, वॉक कर लीजिए, पानी पी लीजिए। नेगेटिविटी से कैसे बचें, तो ऐसे बच्चों से बचें जो नेगेटिविटी फैलाते हैं। आपके जो मित्र हैं, मित्र नहीं फैलाते हैं लेकिन आपके मित्र से जब भी आप फ़ोन पे बात कर रहे हो तो ये सब चीज़ें ना डिस्कस करें कि तुमने कितना कर लिया, मैंने कितना कर लिया, ये तुम्हें आता है, मुझे आता है, नहीं आता है। थोड़ी पॉजिटिव वाली बातें करें, थोड़ी ज्ञान भरी बातें करें जो आप बहुत करते होंगे।
ऐसी बातें कर लीजिए, बाहर चाय की टपरी पे जाके बैठे हैं तो क्या सोचते हैं कि ये दिन में कितनी चाय बेचता है, कम से कम 500 चाय तो बेच ही देता है, 15 रुपए की एक बेचता है तो कितने कमा लेता है एक दिन में, फिर महीने में कितने कमा लेता है, साल में कितने कमाता है, जीएसटी भी नहीं पे कर रहा, टीडीएस भी नहीं पे कर रहा, इनकम टैक्स भी नहीं पे कर रहा, तो देखो। तो ध्यान डाइवर्ट करना हमारे हाथ में होता है, कहाँ पे लेके जाना है। कल वल कुछ नहीं, अभी अभी पढ़ना है। हाँ, रेवेन्यू कितना जनरेट हुआ, एडमिट कार्ड पर एड्रेस, एड्रेस का इतना कोई इशू नहीं है दोस्त, एडमिट कार्ड पे नाम, date of birth, father's name, ये सही होने चाहिए। कंसिस्टेंसी बेसिकली हम ये बताते हैं कि डिफॉर्मेशन से रिलेटेड कि क्या अब आप उसको डिफॉर्म, कंसिस्टेंसी का मतलब था उसकी फर्मनेस से रिलेटेड कि कितना पानी उसके अंदर ऐड करें कि अब वो पेस्ट बन पा रहा है, तो वो उसकी कंसिस्टेंसी सॉलिड है, सेमी सॉलिड है, स्टिफ है, कैसा है, तो ये कंसिस्टेंसी होती है। वर्केबिलिटी का मतलब कितनी आसानी से आप उसको प्लेस कर पा रहे हैं, रख पा रहे हैं। सर अभी कब तक क्लास चलेगी? सर ने पहन रखे हैं आज स्पोर्ट्स शूज़, सर ने चला रखा है एसी, तो आप इमेजिन कर लीजिए क्लास कब तक चलेगी सर्दी में अगर एसी चल रहा है तो। चलो शुरू करते हैं आगे, Lime की बात करते हैं, काफी बातें हो गई, लेट्स बिगिन। Lime की अगर हम बात करें तो Lime से रिलेटेड, Lime मिलता कहाँ से है? कैल्शियम कार्बोनेट के फॉर्म में Lime मिलता है हमें। Lime को हीट कर देते हैं, हीट करने पर क्या होगा, कैल्सिनेशन का प्रोसेस होता है, रेड हॉट हीट करेंगे और रेड हॉट हीट करने पर ये कैल्शियम ऑक्साइड बना देता है, जिसे कैल्शियम ऑक्साइड बोल देते हैं, क्विक Lime बोल देते हैं। ये क्विक Lime जो होता है इसका बहुत एफिनिटी होता है, बहुत प्यार होता है, किसके लिए? पानी के लिए। जैसे इसको वाटर मिल जाएगा तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना देता है, स्लेक्ड Lime बोल देते हैं या हाइड्रेटेड Lime इसको बोल देते हैं। ये स्लेक्ड Lime, हाइड्रेटेड Lime, ये इसका किसके लिए प्यार होता है? कार्बन डाइऑक्साइड के लिए। उसको कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाएगी तो फिर से ये कैल्शियम कार्बोनेट बना देगा। इसी तरीके से ये क्या कर देगा, पूरा एक सर्किल फॉर्म करता रहता है, जिसको बोल देते हैं Lime साइकिल। तो कैल्सिनेशन हुआ, फिर उसके बाद स्लेकिंग हुआ, फिर कार्बोनेशन हो गया, तो Lime साइकिल इस तरीके से फॉर्म हो जाता है।
ठीक है, नेक्स्ट वेराइटीज ऑफ लाइमस्टोन जो यूज होते हैं वो ट्यूफा, बोल्डर्स, कंकर्स ये यूज होते हैं। Lime can also be obtained by calcination of shell, coral, chalk etcetera. Coral और शेल्स जो होते हैं ये सी एनिमल्स हैं। कोरल Lime जो है वो सबसे प्योरेस्ट Lime माना जाता है। Lime के अंदर क्या क्या होता है? क्ले होता है, सिलिकेट्स होते हैं, मैग्नीशियम कार्बोनेट होते हैं और सल्फेट्स प्रेजेंट होते हैं। Clay hydraulicity, under water setting property provide करती है, लेकिन क्ले एक तो बेचारी स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रही है Lime को, फिर ऊपर से बदनाम भी क्ले हो जाती है कि क्ले के कारण Lime जो है उसका गोरापन नहीं रह पाता है, उसके अंदर वो निखार नहीं रह पाता है। Clay under water setting property provide करेगी या हाइड्रोलिसिटी प्रोवाइड करेगी, जितना ज्यादा क्ले उतनी ज्यादा हाइड्रोलिसिटी, लेकिन उतना ही Lime जो है वो व्हाइट कम दिखेगा, उतना ही वो क्या दिखेगा, इंप्योर दिखेगा। सॉल्युबल सिलिकेट्स की अगर हम बात करें तो कैल्शियम सिलिकेट, मैग्नीशियम सिलिकेट के फॉर्म में वो प्रेजेंट होगा और ये भी हाइड्रोलिसिटी को इंपैक्ट करते हैं। मैग्नीशियम कार्बोनेट अगर प्रेजेंट होगा तो ये स्लेकिंग और सेटिंग को स्लो करता है। सल्फेट्स की अगर हम बात करें तो सल्फेट भी रिटार्डर का काम यहाँ पर ये करेंगे। Fat lime, rich lime, high calcium, white lime, इनको किस हिसाब से ये सब बोला। फैट Lime की बात करें वॉल्यूम इंक्रीज टेंडेंसी के कारण बोला। रिच Lime की बात करें तो Lime का कंटेंट ज्यादा है एज कंपेयर टू क्ले की अगर हम बात करें। हाई कैल्शियम यानी कि कैल्शियम वाली क्वांटिटी ज्यादा है क्ले के कंपैरिजन में। व्हाइट Lime व्हाइट कलर है उसका ऐसा। हाइड्रोलिक Lime या वाटर Lime इसलिए बोलते हैं क्योंकि अंडर वाटर सेटिंग प्रॉपर्टीज अच्छी हो जाती हैं, क्ले ज्यादा होता है इसमें। Poor lime, impure lime, lean lime, इसके अंदर क्ले की क्वांटिटी और बढ़ जाती है जिसकी वजह से अब उतना व्हाइट नहीं दिख पा रहा है ये, लेकिन अंडर वाटर सेटिंग प्रॉपर्टीज अच्छी हैं इसकी। तो जहां पर भी फिनिशिंग पर्पसेज के लिए सिर्फ सुंदर दिखाना है, व्हाइट वॉशिंग करवानी है, तो वहां में ये यूज कर सकते हैं, pure lime, white lime use कर सकते हैं। Lime slakes vigorously and its volume is increased nearly, कितना इंक्रीज हो जाता है, दो से ढाई गुना लगभग इंक्रीज हो जाता है, इसीलिए इस टाइप के Lime को बोल देते हैं फैट Lime. बाकी प्योर व्हाइट कलर होता है इसका, इसीलिए इसको प्लास्टरिंग के अंदर यूज कर सकते हैं। Lime जो है अगर प्लास्टर में यूज कर दिया जाए तो उसकी प्लास्टिसिटी को इंप्रूव कर देता है, आराम से अच्छे से वो स्प्रेड होता है, स्मूथली स्प्रेड होता है। हाइड्रोलिक Lime या वाटर Lime की अगर हम बात करें तो इसके अंदर Lime होगा सत्तर से नब्बे परसेंट और क्ले जो होगा वो दस से तीस परसेंट होगा। तो अब इसके अंदर कुछ इंप्योरिटी आ गई है, अंडर वाटर सेटिंग प्रॉपर्टीज इसकी इंप्रूव हो गई। पुअर Lime, इम्प्योर Lime के अंदर अब तीस परसेंट से ज्यादा भी क्ले कंटेंट हो गया, मतलब Lime कंटेंट सत्तर परसेंट से कम रहेगा, तो अब वो इम्प्योर Lime कहलाएगा। फंक्शंस की बात करें, प्लास्टरिंग, वाइट वॉशिंग में यूज होगा, मैसनरी में यूज होगा, सॉइल स्टेबलाइजेशन के अंदर इस्तेमाल होता है। Lime जो है आपका वो सोडिक सॉइल को रिप्लेस कर देता है, सोडियम को रिप्लेस कर सकता है वो, तो इसीलिए उस ट्रीटमेंट में भी इसका यूज़ होता है। Glass के मैन्युफैक्चरिंग के अंदर और reducing the temperature, it acts as a flux in metallurgical operation etcetera etcetera. Mortar की अगर हम बात करें तो Mortar के अंदर हमारे पास दो चीज़ें होती हैं, एक Cement होता है, एक सैंड होता है। The binding material used for the preparation of mortar is termed as matrix. मतलब बाइंडिंग मटेरियल Lime भी यूज कर सकते हैं, बाइंडिंग मटेरियल Cement भी यूज कर सकते हैं। एग्रीगेट्स जो यूज करते हैं उनको हम बोलते हैं एडल्ट्रेंट्स। तो ऑब्जेक्टिव में एक बार ये मैट्रिक्स वाला क्वेश्चन आया हुआ है। Good qualities of mortar, mortar की अच्छी क्वालिटीज क्या होनी चाहिए? Mortar जो है वो बाइंडिंग अच्छी करवा दे, अच्छे से बाइंड हो जाए जहाँ पे भी हम उसको अप्लाई कर रहे हैं। Mortar यूनिफॉर्म होना चाहिए, उसके अंदर स्ट्रेंथ जो है वो आ जानी चाहिए और वाटर टाइटनेस होनी चाहिए, उसके अंदर परमिएबिलिटी उसकी कम से कम होनी चाहिए, चीप होना चाहिए, ड्यूरेबल होना चाहिए। तो इस प्रकार की सारी अच्छी अच्छी बातें उसमें होनी चाहिए। On the basis of bulk density, अगर डेंसिटी 1500 किलोग्राम पर मीटर क्यूब से ज़्यादा है तो हैवी वेट, अगर उससे कम है तो लाइट वेट Mortar उसको हम बोल देते हैं। Cement Mortar हो सकता है, Cement अगर बाइंडिंग मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, Lime यूज़ कर रहे हैं बाइंडिंग मटेरियल तो Lime Mortar हो सकता है, जिप्सम यूज़ कर रहे हैं जिप्सम हो सकता है, मड यूज़ कर रहे हैं, क्ले का यूज़ कर रहे हैं तो मड Mortar हो सकता है। गेज Mortar की अगर हम बात करें तो इसके अंदर Cement और Lime दोनों मिले हुए होते हैं, अगर आपसे इस तरीके से कुछ क्वेश्चन पूछता है तो। On the basis of application, अगर ब्रिक्स को जोड़ने में मदद कर रहे हैं तो Brick लेइंग हो सकता है, फिनिशिंग के अंदर कर रहे हैं फिनिशिंग हो सकता है। स्पेशल Mortar जैसे कि एक्सरे के अंदर अगर हम बात करें तो वहां पे इस्तेमाल किया जा सकता है एक्सरे शील्डिंग के केस में, प्लगिंग कंक्रीट, वहां पर आप स्पेशल Mortar यूज कर सकते हैं। लिथियम Mortar यूज होता है जब भी एक्सरे अगर हमें शील्डिंग करवानी है, एक्सरे से बचाना है, अगर किसी एक्सरेज जो है वो बाहर तक ना जाएं, वहीं रह जाए, तो उस केस में। नेक्स्ट बात आती है इंग्रेडिएंट्स, Cement, सैंड, ये दो Cement होगा, सैंड होगा, ये मेन दो होंगे अगर Cement Mortar है तो। Lime या सैंड हो जाएंगे, Lime Mortar है। गेज्ड होगा तो ये तीनों हो जाएंगे। सुर्खी या मोलेसिस जो है या गुड़ जो होता है या स्वीट जो होता है वो भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं Lime के अंदर, सॉरी Mortar के अंदर। Cement, Lime ये बाइंडिंग मटेरियल है, Cement lime are binding material. Sand reduces shrinkage, और सैंड जो है स्ट्रेंथ की एडजस्टमेंट में मदद करता है। सैंड की खुद की स्ट्रेंथ नहीं होती है लेकिन स्ट्रेंथ एडजस्टमेंट में मदद करता है कि अगर Cement और सैंड लिया, सैंड की क्वांटिटी ज़्यादा कर दी तो स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, सैंड की क्वांटिटी कम कर दीजिए तो ओवरऑल Mortar की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। सुर्खी जो है वो इकोनॉमी के लिए यूज करते हैं और हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज के लिए यूज करते हैं। सुर्खी इज ब्रोकन ब्रिक्स, ब्रिक्स का जो पाउडर होता है वो कह लीजिए आप यूज करते हैं। मोलेसिस और गुड़ जो है वो आप फैट Lime के साथ ऐड करते हैं। Solubility of lime is increased and it readily crystallizes and mortar solidifies easily, जल्दी से सॉलिडिफाई हो जाता है। सैंड बल्क का काम करता है, मतलब सैंड जो है वो वॉल्यूम सबसे ज़्यादा वही कैरी करता है। स्ट्रेंथ को एडजस्टमेंट करने में मदद करता है, स्पेसिफिक सरफेस एरिया बढ़ा देता है। स्पेसिफिक सरफेस एरिया नहीं बोलेंगे, सरफेस एरिया यूटिलाइजेशन बढ़ा देता है कि Cement जो थी उसके हर एक पार्टिकल को दूर दूर कर लिया उसने बीच में खुद आकर के सैंड ने, तो अब वो क्या कर रहा है, हर एक पार्टिकल का अच्छे से वहां पर हाइड्रेशन हो रहा है, वाटर जब आ रहा है तो हर एक पार्टिकल को अच्छे से हाइड्रेट कर रहा है, श्रिंकेज को प्रिवेंट करता है। ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, पॉइंटिंग वर्क के अंदर अगर Cement Mortar यूज कर रहे हैं तो वन इज टू वन का यूज करेंगे, डीपीसी के अंदर यूज करेंगे तो one is to two use करेंगे, कंक्रीट पेवमेंट में one is to two, plastering में one is to four, masonry super structure के अंदर है तो one is to three, lime use कर रहे हैं तो one is to two, foundation में है तो one is to six, lime use कर रहे हैं तो वन इज टू थ्री. एक बार इस पर नजर मार लीजिए, फिर क्वेश्चंस पे चलते हैं।
Lime कैसे वर्केबिलिटी इंक्रीज करता है? Lime वर्केबिलिटी नहीं इंक्रीज करता है, Lime प्लास्टिसिटी इंक्रीज कर देता है। मतलब जब आप मान लीजिए प्लास्टर कर रहे हैं तो Cement और सैंड यूज कर रहे हैं, उसमें अगर थोड़ा सा Lime भी यूज कर लिया ना आपने तो अब वो आराम से अच्छे से स्प्रेड हो पाएगा, स्मूथली स्प्रेड हो पाएगा। हाँ जी, thank you so much दोस्त। Lime के अंदर भी बेसिकली पार्टिकल साइज छोटे होते हैं, पार्टिकल साइज छोटे होने की वजह से क्या करता है वो, उसकी प्लास्टिसिटी अच्छी होती है, अच्छे से स्प्रेड हो जाता है। चलें आगे, next the effect of alkali और सी वाटर Mortar के ऊपर बात करें तो सल्फेट्स और क्लोराइड्स प्रेजेंट रहते हैं। अब जो Lime होता है उसके साथ वो रिएक्ट करके कैल्शियम सल्फेट फॉर्म कर सकता है, डिसइंटीग्रेशन हो सकता है Mortar का। Carbonate of soda withdraw silica from the cement, crystals of large size are formed and they disintegrate the cement paste. Oil या एसिड जो होते हैं उनका क्या इफेक्ट होता है Mortar के ऊपर? Well cured cement mortars are not affected, but lean mortar, lean का मतलब जैसे आप जिम जाते हैं आप क्या बोलते हैं, मुझे तो लीन बॉडी चाहिए एकदम, ठीक है, तो एकदम स्लिम ट्रिम वाली टाइप्स। वैसे यहाँ पर लीन का मतलब होता है कि जिनमें Cement की क्वांटिटी कम हो, रिच Mortar मतलब जिनकी Cement में Cement की क्वांटिटी बाकी इंग्रेडिएंट्स के मुकाबले अगर ज़्यादा हो। So lean mortar shows reduction in abrasive resistance. pH की वैल्यू अगर सात से कम है तो Lime रिमूव हो जाएगा Cement से और स्ट्रेंथ रिड्यूस हो जाती है अगर ऑयल या एसिड Cement Mortar के ऊपर आते हैं तो। शुगर की बात करें अगर Cement Mortar के ऊपर क्या इफेक्ट होता है, या गुड़ या मोलेसिस जो हम ऐड करते हैं, सो पॉइंट फिफ्टीन परसेंट तक तो ये क्या करता है, सेटिंग टाइम को डिले करता है, अर्ली स्ट्रेंथ को रिड्यूस करता है। लेकिन दो परसेंट तक अगर हम ऐड करते हैं इसको तो it increases the strength at an age of two to three months, बाद में स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर देता है। नेक्स्ट आगे देखें, टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो rate of setting of cement falls for temperature falling below 4.5 degree Celsius. जितना ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज करता है उतना ही ज़्यादा हाइड्रेशन का प्रोसेस जो है जल्दी होता है और स्ट्रेंथ गेनिंग जो है वो जल्दी आती है। फिर उसके बाद कुछ स्पेशल टाइप्स ऑफ Cement आते हैं। ग्राउट जो होते हैं हाई स्ट्रेंथ Mortar होते हैं जिनका इस्तेमाल करते हैं कि आप जहाँ पर भी ऐसी जगह जहाँ बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ चाहिए, आप ये कह लीजिए एक तरीके का ये फेविकोल होता है, यूँ समझ लीजिए। वैसे तो इपॉक्सीज भी होती हैं जो टाइल्स वगैरह ज्वाइन करवाने के लिए आप यूज़ करते हैं, बाथरूम्स या वॉशरूम्स के अंदर जो आप यूज़ करते हैं, अगर फोर बाई टू की बड़ी बड़ी टाइल्स भी अगर होती हैं तो उन वो भी चिपक जाती हैं उनसे, तो उनमें स्पेशल टाइप के ग्राउट्स या इपॉक्सीज जो हैं वो यूज़ किए जा सकते हैं। तो ये स्पेशल Mortar होते हैं जिनके अंदर फ्लूइडिटी, फ्लो ज़्यादा जल्दी अच्छे से कर सकते हैं और स्ट्रेंथ इनकी बहुत ज़्यादा होती है। Compressive strength of grouts should be 20 से लेकर के <clears throat> Seven newton per M M square, tensile strength 1.5 से 3.5 newton per M M square, water absorption 5 से 12% के बीच में। गनीटिंग के अंदर हम क्या करते हैं, Mortar को अब प्रेशर के साथ इसको थ्रो कर रहे हैं, जिससे कि इसका कॉम्पैक्शन भी अपने आप ही हो जाता है यहाँ पर, और फिर ये अपनी पोजीशन ले लेगा या प्लेसमेंट हो जाता है इसका इसी के अंदर। गनीटिंग के अंदर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 42 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर कम से कम होनी चाहिए। यूनिट वेट गनाइट का 2300 किलोग्राम पर मीटर क्यूब होता है। स्विमिंग पूल बनाने के लिए, टनल्स बनाने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। The nozzle velocity should not be more than 140 metre per second. Next questions, questions देखिए। A gauged mortar is obtained by adding which of the following ingredients of cement. A gauged mortar is obtained by adding which of the following ingredients to cement. तो सैंड के साथ अगर Lime भी मिला दिया जाए Cement में तो वो गेज्ड Mortar फॉर्म कर देता है। Lime mortar is generally made with, lime mortar का इस्तेमाल करते हैं आप हाइड्रोलिक Lime के लिए। Which of the following are correct, सारे स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। जे क्या कहते हैं आपको, milk lime is a thin pourable solution of slaked lime in water, मतलब कैल्शियम ऑक्साइड में पानी ऐड कर दिया आपने तो वो वाइट मिल्की अपीयरेंस देता है। Lump lime is the quick lime, calcium oxide होता है, इसको लंप Lime भी बोलते हैं। Hydraulic lime contains small quantity of silica, alumina, iron oxide in chemical combination with calcium oxide component and has the property to set and harden under water. Which of the following mortar is most suitable for construction work in waterlogged areas? Waterlogged areas के अंदर Cement Mortar ही ज़्यादा बेहतर रहता है। One of the main demerits in using the lime mortar is that lime mortar जल्दी से सेट नहीं होता है, ये इसका डीमेरिट है। Why is lime added to cement slurry for the top coat of plastering? थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि प्लास्टर के सरफेस को स्मूथ कर देता है, इजीली स्प्रेड हो जाता है वो। Which one of the following limes will be used for finishing coat in plastering and white washing? तो मैग्नीशियम या डोलोमेटिक Lime जो है इसका इस्तेमाल हम करते हैं। After addition of cement the gauged mortar should be used within एक से दो घंटे के अंदर अंदर इसका इस्तेमाल हम कर लेंगे। Which of the following are uses of lime? Lime का इस्तेमाल किस किस में कर सकते हैं? फिनिशिंग एक्टिविटीज में कर सकते हैं, मैसनरी वर्क में कर सकते हैं, सॉइल स्टेबलाइजेशन में कर सकते हैं। The maximum bulking of sand is likely to occur around the moisture of 5%. Guniting is the application of mortar. Guniting के अंदर हम क्या करेंगे, न्यूमेटिक प्रेशर के अंदर Mortar को अप्लाई करते हैं। Next chapter timber. Timber के ऊपर आए तो Timber जो है वो इंजीनियर्ड वुड जो होती है उसको Timber बोलते हैं। आम लोगों के लिए वुड होती है, लकड़ी होती है, हमारे लिए क्या होता है Timber. जो इंजीनियरिंग प्रॉपर्टीज जिस वुड की अच्छी होती है वो Timber कहलाता है। कहाँ से मिलता है हमें? एक्सोजीनस ट्रीज, एंडोजीनस ट्रीज ये होते हैं हमारे पास। एक्सोजीनस बाहर की तरफ ग्रो करने वाले, एंडोजीनस अंदर की तरफ ग्रो करने वाले होते हैं।
अब अगर क्लासिफिकेशन ऑफ Timber की बात करें तो ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है बहुत बार। 600 इंटू फिफ्टी इंटू फिफ्टी वो आप स्पेसिमेन यूज करते हैं Timber का जो कि ड्यूरेबिलिटी टेस्ट के लिए यूज करते हैं। एवरेज लाइफ Timber की 10 साल से ज्यादा है तो हाई ड्यूरेबिलिटी का, 5 से 10 है तो मॉडरेट का, उससे कम है लो ड्यूरेबिलिटी। Timber के क्लासिफिकेशन, ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछने के अच्छे खासे चांसेस रहते हैं। लास्ट ईयर भी बताया था तो क्वेश्चन आया, इस साल फिर बता रहे हैं, क्वेश्चन आ जाता है इस टॉपिक से related. So modulus of elasticity की अगर हम बात करें तो ग्रुप ए का Timber आप तब बोलेंगे जब उसका मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी 12.5 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर से ज्यादा हो, 9.8 से 12.5 हो अगर किलो न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, 9.8 से 12.5 तो ग्रुप बी, और अगर 5.6 से 9.8 है तो ग्रुप सी उसको हम बोलेंगे। इससे रिलेटेड नहीं पूछा गया है अब तक। एक्स वाई जी कैटेगरी की अगर हम बात करें अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंग तो जो कॉमनली अवेलेबल होता है वो होता है एक्स, फिर उसके बाद कॉमन होता है वो fifty, uh, fourteen, fifteen metre cube per year, और अगर बहुत ही कम हुआ है लेस कॉमन तो 355 मीटर क्यूब पर ईयर से कम अगर मिलता है तो उसको लेस कॉमन बोल देते हैं। Classification on the basis of position, इस पे भी क्वेश्चन पूछा गया है। एक स्टैंडिंग ट्री या लिविंग ट्री जो होता है उसको स्टैंडिंग Timber बोल देते हैं। फिर उसके बाद आता है रफ Timber, पेड़ को काट दिया तो अब ये गिरा हुआ पेड़ जो है ये रफ Timber कहलाता है। फिर हमने उसको अगर शेप दे दी, उसके प्लैंक्स बना दिए, या फिर इसके हमने ये प्रॉपर यहाँ पर Timber को सॉ कर दिया, काट दिया, शेप दे दी, इसको लॉग्स बना दिए अगर हमने इसके, तो इसको कह देते हैं हम कन्वर्टेड Timber या फिर लुम्बर। तो lumber is, lumber is converted timber या फिर सॉन Timber, काट दिया गया जिस Timber को वो वाला Timber लुम्बर है। नेक्स्ट, एक्सोजेनस ट्रीज जो होते हैं, एक्सोजेनस ट्रीज बाहर की तरफ आउटवर्ड ग्रो करने वाले होते हैं, और ये अपने लीव्स जो हैं इनमें से कुछ एवरग्रीन भी होते हैं जिनको कॉनिफर ट्रीज बोलते हैं। ये लीव्स अपने कभी शेड नहीं करते हैं, एवरग्रीन रहते हैं हमेशा। दीज ट्री बियर, ये कॉनिफर वाले होते हैं, इनके कोन शेप के जो फ्रूट्स या फिर इनके लीव्स होती हैं। इनके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो chir, deodar, pine, spruce, kale etcetera इनके कुछ एग्जाम्पल है। एक्सोजेनस में सेकेंड टाइप आता है डेसिडुअस ट्रीज। ये कॉनिफर जो थे ये सॉफ्ट वुड थे, इतनी हार्ड नहीं होती इनकी वुड, लेकिन डेसिडुअस जो होते हैं वो हार्ड वुड होते हैं। तो एक्चुअल में जो इंजीनियरिंग पर्पसेज के लिए हम इस्तेमाल करते हैं Timber, वो कौन सी होती है, डेसिडुअस होती है। डेसिडुअस मतलब हार्ड वुड होती है, एक्सोजेनस के अंदर डेसिडुअस होती है। सो ऑटम के अंदर ये अपने पत्ते जो हैं वो झड़ जाते हैं, जो कि स्प्रिंग में फिर से इनके अंदर आ जाते हैं। साल, टीक, ओक, बबूल, ये कुछ इनके एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट एंडोजीनस ट्रीज, ये डायरेक्टली जहां पर भी लोड कैरी करना होता है वहां नहीं यूज करते हैं, लेकिन स्कैफोल्डिंग के अंदर और इन पर्पसेस के अंदर आप इस्तेमाल इनका कर सकते हैं, जैसे बैम्बू का यूज करते हैं। तो endogenous tree, bamboo, cane, palm tree etcetera इनके कुछ एग्जाम्पल हैं। स्ट्रक्चर ऑफ ट्री के अंदर बॉटम मोस्ट पोर्शन रूट्स हैं, फिर ट्रंक आ जाता है, फिर उसके बाद क्राउन आ जाता है। यंग्स मॉडुलस ज्यादा होना चाहिए दोस्त।
तो देखो जितने भी ट्रीज होते हैं दोस्त, सबके कुछ ना कुछ अपने बेनिफिट्स होते ही होते हैं। अगर जैसे इनके केस में आप बात करें तो बैम्बू है, तो ये आप जब भी कंस्ट्रक्शन करते हैं तो कंस्ट्रक्शन में स्कैफोल्डिंग्स चाहिए होंगी, टेम्परेरी स्ट्रक्चर्स चाहिए होंगे जिन पे खड़े होकर के लोग काम कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली उसके अंदर इन्हीं का रोल आएगा, इन्हीं का इंपॉर्टेंट रोल है। इनको ग्रो करने की अगर हम बात करें तो बैम्बू जो है वो इनिशियली ग्राउंड के नीचे ज़्यादा ग्रो करता है, ग्राउंड के सरफेस पे इतनी ग्रोथ उसकी नहीं दिखाई देती है। बहुत लंबे समय बाद जाकर के ग्राउंड के सरफेस पे इसकी ग्रोथ का पेस जो है वो पकड़ने लगता है और बाद में एकदम से ग्रो करता है। तो इनसे भी कुछ चीज़ें सीखने वाली हैं। अब भले ये एंडोजीनस ट्री हैं, ये दिखने में कमज़ोर लगते होंगे, लेकिन आप इनकी स्ट्रेंथ तो देखिए कि लेटर स्टेजेस में आकर के ये इतना रैपिडली ग्रो करता है जैसे इंजीनियर्स ग्रो करते हैं। फिर पाम ट्रीज जो होते हैं आसमान की ऊंचाइयों को छूते हैं, हाइट अच्छी खासी होती है, तो वैसे ही जैसे इंजीनियर्स आसमानों को छूते हैं, आपका कद, आपकी हाइट या जो आपकी सोच है वो पाम जैसी होनी चाहिए। नेक्स्ट स्ट्रक्चर ऑफ ट्री पे बात कर रहे थे। रूट्स हैं, ट्रंक है, क्राउन है। रूट्स की अगर हम बात करें तो इतना ज़्यादा इनका कोई यूज़ नहीं आएगा, लेकिन पेड़ को जब भी काटा जाना चाहिए, पहली चीज़ तो पेड़ काटना बुरी बात है, दूसरी चीज़ अगर मजबूरी में या यूज़ के लिए काटना भी पड़ रहा है तो उससे ज़्यादा पेड़ लगाएंगे और उसके बाद आगे ये चैप्टर पढ़ना शुरू करेंगे। तो पेड़ को जब भी काटा जाएगा तो रूट्स के पास से काटेंगे। क्यों काटेंगे पास से? ताकि मैक्सिमम वुड जो है वो हमें ऑब्टेन हो पाए। फिर ट्रंक वाला पोर्शन वही मेजर पोर्शन होता है जिससे हमें जो Timber है वो मिलता है। पिथ आता है, फिर हार्डवुड आता है, सैपवुड आता है, कैम्बियम लेयर, फिर इनर बार्क, आउटर बार्क। ये सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। पिथ पीएच स्केल से याद रख सकते हैं, P H S C, pH scale बस मतलब इतना, फिर इनर बार्क आउटर बार्क आ गया आपके पास। पिथ या मेडुला जो होता है वो जब प्लांट छोटा होता है, जब बच्चा होता है वो, तो उस वक्त उसकी ग्रोथ के अंदर मदद करता है यंग एज के अंदर। जैसे जैसे प्लांट बड़ा होता चला जाता है तो ये सेंट्रल पोर्शन जो है ये डेड हो जाता है, सेंटर वाला पिथ। फिर उसके बाद आती है हार्टवुड आपकी। हार्टवुड इसके अराउंड जो ये रेड कलर में या डार्क कलर में प्रेजेंट है ये होती है, जनरली डार्क इन कलर होती है। यही वो पोर्शन है जो स्ट्रेंथ ज्यादा प्रोवाइड कर रहा है, जो कि ये कह लीजिए कि डेड हो चुका है या इतना अब ट्री की ग्रोथ के अंदर एक्टिव पार्टिसिपेशन इसका नहीं है, लेकिन ट्री को स्ट्रेंथ या रिजिडिटी प्रोवाइड कौन करता है? हार्डवुड प्रोवाइड करता है। इंजीनियरिंग पर्पसेज के लिए जो भी वुड यूज करते हैं उसमें हार्डवुड ही ज्यादा होना चाहिए, हम वही कोशिश करते हैं। सैपवुड या एल्बर्नम भी इसको बोलते हैं। सैपवुड जो होता है, सैप मतलब इसके अंदर न्यूट्रिएंट्स होंगे, सॉल्ट्स होंगे प्लांट की ग्रोथ के लिए जो चाहिए होते हैं, तो वो न्यूट्रिएंट्स इसके थ्रू फ्लो करते रहते हैं। लेकिन उन न्यूट्रिएंट्स के अंदर और साथ में जो मॉइस्चर प्रेजेंट होता है, ये मॉइस्चर अगर रह गया, जब पेड़ को हमने काट दिया तो उसके अंदर अगर ये रह गया तो उसी को वो डीकम्पोज कर देगा, उस उस पेड़ को वो धीरे धीरे डीकम्पोज कर देगा, उसकी स्ट्रेंथ को खत्म कर देता है। इसीलिए सैप को रिमूव करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। सैप इंपॉर्टेंट है जब तक ट्री इंपॉर्टेंट है, जब तक ट्री जिंदा है तब तक सैप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन जब ट्री को काट दिया हमने तो अब उसके अंदर वो सैप अगर रह गया तो वो उसको डीकम्पोज भी कर देता है, तो इसीलिए सैप को रिमूव करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये ग्रोथ जो करवाता है वो सैप ही करवाता है। कैम्बियम लेयर की अगर हम बात करें तो ये सैप जो होता है, ये सैप धीरे धीरे कन्वर्ट होता रहता है किसके अंदर, हार्डवुड के अंदर। और कैम्बियम लेयर जो है वो कन्वर्ट होती है किसके अंदर, सैप वुड के अंदर, धीरे धीरे वो उस फॉर्म में कन्वर्ट होती रहती है। तो अगर किसी कारण से ये बाहर की जो छाल है पेड़ की या जो बार्क है, अगर ये किसी कारण से हट गई और कैम्बियम लेयर डिस्ट्रॉय हो गई, तो कैम्बियम लेयर डिस्ट्रॉय होने का मतलब फ्यूचर में सैप लेयर नहीं बनेगी, मतलब अब ट्री जो है उसकी ग्रोथ जो है वो रुक जाएगी और उसकी डेथ हो जाती है। So it is the sap being converted to sapwood, that is future growth of tree is dependent upon cambium layer only. If due to any reason bark of the tree is removed, exposing the cambium layer, it can lead to seizure of cells of wood and in cambium layer, which can finally lead to the death of tree. Medullary rays जो होती हैं वो रेडियल डायरेक्शन में इस तरीके से कुछ चलती हैं। एनुलर रेज जो होती हैं वो ऐसे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स फॉर्म करते हुए चलते हैं। बार्क बात करें तो आउटर कवरेज जो है ये प्रोवाइड करता है। हर साल एक लेयर जो है वो फॉर्म होती रहती है, एक हर साल एक एनुलर रिंग्स फॉर्म होती रहती है। तो अगर आपको ट्री की एज बतानी हो तो एनुअल रिंग्स काउंट करके आप उसको बता सकते हैं। Timber की प्रोसेसिंग के भी चार स्टेप्स हैं। पहले ट्री को काटा जाएगा, फिर उसकी सीजनिंग की जाएगी, फिर कन्वर्जन ऑफ Timber करेंगे, फिर प्रिजर्व करेंगे, उसको बचाएंगे। फॉलिंग ऑफ ट्रीज की अगर हम बात करें तो पेड़ को ना तो बहुत ज्यादा वो जब यंग है तब काटा जाए, ना वो बहुत ज्यादा ओवर मैच्योर हो गया तब काटा जाए। यंग होगा तो उसमें सैप की क्वांटिटी ज्यादा होगी तो वो पेड़ का वुड जो है वो डिकम्पोज हो जाएगा। अगर ओल्ड हुआ तो उसकी स्ट्रेंथ चली जाएगी, उतनी उसके अंदर हमें स्ट्रेंथ नहीं मिल पाएगी। अब पेड़ को काटना कब है? पेड़ को काटना तब है जब उसके अंदर सैप का मूवमेंट मिनिमम हो, इसीलिए हम उसको ऑटम के अंदर और स्प्रिंग के अंदर अवॉइड करते हैं। We avoid in autumn and spring. Falling of trees की अगर हम बात करें तो in hilly areas cutting should be done in mid summers, और विंटर्स के अंदर रेनफॉल होती है तो अवॉइड करेंगे उसको। प्लेन एरियाज के अंदर अगर हम बात करें तो cutting should be done in winters, क्योंकि समर में मॉइस्चर कंटेंट जो है वो बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा उसमें से।
नेक्स्ट, सीजनिंग ऑफ ट्रीज की अगर हम बात करें तो जो नए नए पेड़ काटे जाते हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट होता है, उस मॉइस्चर कंटेंट को हटाना इंपॉर्टेंट होता है। अगर एयर ड्राइंग की बात करें या प्रैक्टिकली बात करें तो 15% तक मॉइस्चर कंटेंट को हटाया जा सकता है। बहुत ही अच्छे से करें आइडियली तो 12% तक मॉइस्चर कंटेंट आ जाएगा रिड्यूस होकर के। तो हम कोशिश करेंगे सीजनिंग करके 12 से 15% के बीच में मॉइस्चर कंटेंट को लाने की। नेक्स्ट, सीजनिंग में आते हैं आर्टिफिशियल सीजनिंग और नेचुरल सीजनिंग। आर्टिफिशियली करेंगे तो बॉइलिंग के थ्रू इलेक्ट्रिकल या किल्न केमिकल सीजनिंग हो सकता है, नेचुरली है हवा में छोड़ दीजिए और उसको पानी में आप छोड़ सकते हैं। आर्टिफिशियल सीजनिंग में अगर आप बॉइलिंग करवाएंगे तो बॉइलिंग के अंदर क्या होगा यहाँ पर कि आपको टेम्परेचर या हीट प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तो कॉस्ट यहाँ पर उस चीज़ का लगेगा। लेकिन ये क्विकेस्ट मेथड होता है, 3-4 घंटे में सीजनिंग आप करवा सकते हैं बॉईल करवा के। इलेक्ट्रिकल सीजनिंग में क्या होगा, ऑल्टरनेटिंग करंट जो है लॉग ऑफ वुड के थ्रू पास करेंगे, जिसके कारण हीट जनरेट होगी और वो सैप या मॉइस्चर जो है वो उसमें से हट जाएगा। किल्न सीजनिंग, लेकिन इसके कारण क्रैक्स भी आ जाते हैं, इसके कारण क्रैक्स या स्प्लिट्स जो हैं वो भी इसके अंदर आ जाते हैं इलेक्ट्रिकल सीजनिंग के कारण। किल्न सीजनिंग के अंदर अगर हम बात करें तो मास स्केल पे जब भी सीजनिंग करनी होगी वुड की तो किल्न सीजनिंग यूज की जा सकती है, यही ऑब्जेक्टिव में स्टेटमेंट में मिलता है। Fully saturated air is forced into the log at 35 to 40 degree Celsius, जिसके कारण वो सैप जो है वो निकलेगा, फिर नॉर्मल मॉइस्चर या वहां पर ये जो आप स्टीम यूज कर रहे हैं वो बचेगी, वो इजीली हट जाती है। लॉग ऑफ वुड के अंदर सैप रहेगा, सैप रिमूव होना डायरेक्टली मुश्किल होता है। अगर आप जैसे नेचुरल सीजनिंग में हम करते हैं तो कोई रिवर के अंदर आपने लॉग ऑफ वुड को रख दिया तो वो बहता हुआ पानी उस लॉग ऑफ वुड के अंदर जाएगा, उसमें से न्यूट्रिएंट्स या जो सैप होगा उसको वॉश कर देगा और सिर्फ पानी रह जाएगा, वो इजीली उसमें से हट सकता है। केमिकल सीजनिंग में सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट्स के अंदर उसको हम डाल देते हैं जिससे कि उसकी सीजनिंग हो जाए। नेचुरल सीजनिंग में एयर सीजनिंग, वाटर सीजनिंग आती है हमारे पास। एयर सीजनिंग के अंदर हम ये बोलते हैं कि आपने स्टैक्स लगा करके एक के ऊपर एक रख करके और एयर उनके अंदर से सर्कुलेट होती रहे, इस तरीके से स्टैकिंग कर दी उसकी, कुछ इस प्रकार से उनको रख दिया एक के ऊपर एक, ताकि एरेशन भी मेंटेन रहे और उनको हम रख दें तो सीजनिंग होती रहे उनकी। वाटर सीजनिंग के अंदर लॉग को कुछ इस प्रकार से रखा जाएगा कि लॉग का जो बड़े वाला डायामीटर है उसको अपस्ट्रीम साइड पे और छोटे वाले डायामीटर को डाउनस्ट्रीम साइड पे, ताकि जब वाटर ऐसे बहे इस डायरेक्शन में तो बड़े वाली साइड से एंटर करे और इस वाली साइड से एग्जिट करे, जिससे कि इसके न्यूट्रिएंट्स वॉश अवे हो जाएं और फिर इसमें सिर्फ मॉइस्चर बच जाएगा जो आराम से इसको हटाया जा सकता है। सॉइंग की अगर हम बात करें तो जब Timber को आप कट करते हैं तो अलग-अलग फॉर्म में कर सकते हैं, ऑर्डिनरी, क्वार्टर, टेंजेंशियल या फिर रेडियल सॉइंग आप इसकी कर सकते हैं। ऑर्डिनरी सॉइंग की अगर हम बात करें तो इन सर्कुलर जो आपकी एनुअल रिंग्स है इनके टेंजेंशियली आप कट लगाते हैं। क्वार्टर सॉइंग में अगर आप बात करेंगे तो परपेंडिकुलर 90-90 डिग्रीज पे आप इसके ऊपर ऐसे कट लगा करके वुड के सेक्शंस ऑब्टेन करेंगे। तो ऑर्डिनरी सॉइंग जो होती है वो सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकल होती है। ऑर्डिनरी सॉइंग जो होती है वो सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकल होती है, वेस्टेज उसके अंदर मिनिमम होता है। क्वार्टर सॉइंग की अगर हम बात करें क्वार्टर सोइंग की अगर हम बात करें तो इसके अंदर 90 डिग्रीज पे कट्स जो हैं वो लगाए जाते हैं। These are used when annual rings are indistinct, अलग अलग नहीं दिख रही, आपस में मिक्स सी हो रही हैं, तो उस केस में यूज कर सकते हैं। टेंजेंशियल सोइंग के अंदर इस तरीके से कट लगाएंगे, यहाँ पर भी कट लगाएंगे। तो टेंजेंशियल सोइंग और ये जो क्वार्टर सोइंग है इनमें डिफरेंस ये है कि इस केस में हम ऐसे कट लगा रहे हैं और टेंजेंशियल वाले में कुछ इस प्रकार के कट्स जो हैं वो हम यूज कर रहे हैं। वेस्टेज ऑर्डिनरी के अंदर मिनिमम थी, टेंजेंशियल सोइंग के अंदर स्ट्रेंथ जो है वो मिनिमम मिलती है। स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा किसमें मिलती है? रेडियल सोइंग के अंदर, कि ये जो मेडुलरी रेज होती हैं इनके पैरेलली कट लगाते हैं, लेकिन वेस्टेज जो है वो भी इस केस में मैक्सिमम होती है। वेस्टेज और स्ट्रेंथ किस केस में मैक्सिमम? रेडियल सोइंग के केस में मैक्सिमम होती है। ये आपको पॉइंट्स याद रखने हैं। फिर प्रिजर्व करना, Timber को अगर आप प्रिजर्व करना चाहते हैं वाइट एंड से तो आर्सेनिक कॉपर ट्रीटमेंट आपको करना है। केमिकल सॉल्ट्स आप यूज कर सकते हैं, copper sulphate, zinc chloride, sodium fluoride का, मरकरी क्लोराइड का, जिससे ड्यूरेबिलिटी कंक्रीट और ड्यूरेबिलिटी आपके Timber की बढ़े। कोल टार से अगर आप उसको अप्लाई कर देते हैं तो आप फायर से उसको रेजिस्टेंट बना सकते हैं। क्रियोसोट ऑयल की अगर हम बात करें तो डिस्टिलेशन ऑफ टार वुड या कोल आप यूज कर सकते हैं इसके अंदर। Application of creosote oil almost doubles the life of timber. कितने प्रेशर पे ये अप्लाई किया जाता है? 0.7 से लेकर के 1 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से इतने प्रेशर पर इसको अप्लाई करते हैं। ऑयल पेंट या सॉलिग्नम पेंट जो होते हैं वो रेजिस्टेंस ऑफ वाटर बढ़ा देते हैं Timber का। फिर उसके बाद कुछ और प्रोसेस आते हैं, बॉचरी प्रोसेस आपका आता है जो कि आप ग्रीन Timber को ट्रीट करने के लिए यूज कर सकते हैं। फ्यूल सेल या फिर बेथल प्रोसेस भी होता है। सीजनिंग डिफेक्ट किस किस के कारण से हो सकता है? Timber के अंदर जो डिफेक्ट्स होते हैं सीजनिंग के कारण हो सकते हैं, नेचुरल डिफेक्ट्स हो सकते हैं, कन्वर्जन के कारण या फंजाई के कारण हो सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है which out of the following are natural reasons या नेचुरल डिफेक्ट्स इन Timber. तो सीजनिंग के कारण बोइंग, स्प्रिंग, कप या ट्विस्टिंग आती है। Defect due to natural resources की बात करें तो उसमें चेक्स आते हैं, शेक्स आते हैं, जिनके अंदर हार्ट शेक आता है, कप शेक्स आते हैं, ये होते हैं। हार्ट शेक और स्टार शेक्स की अगर हम बात करें तो स्टार के केस में स्टार नहीं बनता, हार्ट के केस में स्टार बनता है। कुछ इस प्रकार से आपको दिख रहा है कि ये जो क्रैक्स आए, ये क्रैक्स जा करके पॉइंट करते हैं किस तरफ? आउटवर्ड की तरफ। किस केस में? हार्ट शेक में। लेकिन स्टार शेक में स्टार नहीं बनता है। यहाँ पे ये कहाँ की तरफ पॉइंट करते हैं? सेंटर की तरफ पॉइंट करते हैं। स्टार शेक्स में स्टार नहीं बनता है, ये याद रख सकते हैं आप। कप शेक्स या रिंग शेक्स के केस में अब ये एनुअल रिंग्स यहाँ से सेपरेट हो जाती हैं, तो इस कारण से ये बन गया, लेंथ के डायरेक्शन में बनता चला जाता है। रिंड गेल्स, अगर स्वेलिंग आ गई कोई यहाँ पर, अगर मान लीजिए कोई ब्रांच कट गई, उसकी स्वेलिंग आ गई, तो उस कारण से रिंड गेल बन जाता है। नॉट जो बनते हैं ये कैम्बियल एक्टिविटी के अंदर ही ब्रांचेस अगर दबी रह गई तो वो नॉट्स बन जाती हैं। ये सब डिफेक्ट्स किसके कारण है? नेचुरल रिसोर्सेज के कारण ये डिफेक्ट्स हैं। चिप मार्क की बात करें, ये कन्वर्जन के कारण कि जो टूल्स अगर अच्छे से नहीं यूज किए किसी ने, अगर कोई एक्सपीरियंस्ड पर्सन या स्किल्ड पर्सन नहीं है तो उस कारण से तो चिप चिप मार्क बन जाता है। टर्न ग्रेन, कोई पार्टिकल यहाँ से हट गए, डायगोनल ग्रेन्स आ गए, कट करते वक्त प्रॉपरली यहाँ पर स्मूथली नहीं कट किया उसको। फिर वेन, अगर ओरिजिनली सरफेस के अंदर कोई राउंडेड सरफेस प्रेजेंट था आपके Timber के अंदर तो वो वेन्स फॉर्म कर देगा। फिर फंजाई के कारण अगर हम बात करें तो ब्लू स्टेन आ जाता है। Fungi carries decomposition of sap and leaving blue colour spot over it, ऐसे ब्लू कलर स्पॉट्स दिखाई देते हैं। ब्राउन रॉट फॉर्म होता है, सेल्यूलोज अगर हट जाता है तो उसके कारण रेडिश कलर या ब्राउन रॉट बन जाता है। व्हाइट रॉट जो होता है वो लिग्निन के रिमूवल के कारण होता है, जो सेल वॉल फॉर्मेशन के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फिर ड्राई रॉट जो फॉर्म होता है, जहां पर सर्कुलेशन ऑफ एयर नहीं होता, दीमक हम बोल देते हैं जिसको, तो ड्राई रॉट फॉर्म हो जाता है। नेक्स्ट आता है वेट रॉट, ये ऑल्टरनेट वेटिंग और ड्राइंग ऑफ Timber के कारण होता है। फिर वुड प्रोडक्ट्स में विनीर्स आते हैं, विनीर होती हैं बहुत ही पतली पतली लेयर्स ऑफ वुड, उनको बोलते हैं विनीर। प्लाईवुड के अंदर क्या होगा, ये बहुत ही पतली पतली लेयर्स या विनीर जो होती हैं ये रखी होती हैं, बहुत सारी लेयर्स होते हैं। इन लेयर्स को कुछ इस प्रकार से रखा जाता है कि एक के अंदर अगर ग्रेन्स की डायरेक्शन कुछ यूं है तो दूसरी लेयर में ग्रेन्स की डायरेक्शन ऐसे परपेंडिकुलर होनी चाहिए। सो प्लाईवुड की अगर हम बात करें तो प्लाईवुड के अंदर ये ऑल्टरनेट ऐसे लेयर्स जो हैं वो रखी हुई होती हैं। A wood panel glued under pressure from an odd number, usually तीन से लेकर तेरह लेयर्स इसके अंदर प्रेजेंट रहती है। यूजेस ऑफ प्लाईवुड आप सबको पता है क्या होते हैं। फाइबर बोर्ड के अंदर आप जो वेस्ट मैटर होता है, वेजिटेटिव मैटर होता है, उन्हीं के बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स जो हैं उनको प्रेशर के साथ यहाँ पर बाइंड कर देते हैं फाइबर बोर्ड। ये प्लाईवुड से थोड़ा चीपर होता है, सॉफ्ट मीडियम हार्ड फॉर्म में ये हमें मिलता है। चलिए जल्दी से क्वेश्चंस करते हैं। देखिए, a long sawn timber piece with parallel sides having its thickness less than 50 mm and width more than 50 mm is called as, इसको क्या बोलते हैं?
प्लैंक बोलते हैं। Long timber piece with parallel sides of width more than 50 mm and thickness less than 50 mm. Boards बोलते हैं एक प्लैंक जो होता है जिसकी साइड्स पैरेलल होती हैं, थिकनेस 50 mm से ज्यादा नहीं होती, विड्थ 200 mm से ज्यादा नहीं होती। Scantling are pieces of timber with different sizes and depending upon the type of work. The timber extracted from felled tree is classified based on then position of the tree as per IS one, IS three double nine, IS three double nine के according the timber extracted from felled trees, felled tree से आपको क्या मिलता है? रफ Timber मिलता है पहले तो। The portion of timber between heartwood and cambium, heartwood और कैम्बियम के बीच में सैपवुड होती है। फिर आपको किससे क्या मिलता है? सबसे पहले अगर हम बात करें तो डेसिडुअस जो है हार्डवुड ट्रीज होते हैं, कॉनिफर जो है वो सॉफ्टवुड होते हैं, एंडोजिनस का एग्जांपल बेम्बू हो जाएगा, एक्सोजिनस का एग्जांपल यूकेलिप्टस हो जाएगा। Next, the defects of tree caused by injuries sustained during its young age are called as burls बोलते हैं उनको हम। For the manufacturing of plywood, veneers are placed so that grains of adjacent veneers are एक दूसरे के परपेंडिकुलर हों उनके grains. Match list 1 with list 2। अच्छा, Timber की स्ट्रेंथ जो होती है वो उसके ग्रेन के अलोंग मैक्सिमम होती है ना, उसके ग्रेन जिस अलोंग होते हैं, जिस डायरेक्शन के अलोंग होते हैं उसके मैक्सिमम होती है। तो दो लेयर्स के अंदर ग्रेन्स की डायरेक्शन परपेंडिकुलर हो गई तो दोनों ही डायरेक्शन में स्ट्रेंथ ज्यादा मिल जाएगी उसमें हमें। Match list 1 with list 2 and select the correct answer, ये तो देख चुके हैं। इन अ ट्री, ये भी हो चुका। What is the standard dimension of a test specimen of wood for conducting durability test? तो 600 into 50 into 50 size use करते हैं। Necking is making a notch below a bud by removing a wedge shaped piece of bark. फिर उसके बाद आते हैं ड्रॉबैक ऑफ इलेक्ट्रिकल सीजनिंग, तो उसके कारण क्या हो जाते हैं, स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, स्प्लिटिंग हो जाती है। How many days a timber may require for natural seasoning, तो नेचुरल सीजनिंग के लिए लगभग एक साल भी लग सकता है। Seasoning of timber is necessary to, तो सीजनिंग जो हम करते हैं वो सैप या मॉइस्चर को हटाने के लिए करते हैं। प्लाईवुड is made by, तो प्लाईवुड जो आप यूज करते हैं वैसे तो common timber, general timber use करते हैं, जनरल Timber या कॉमन Timber यूज करते हैं। On the basis of what category can timber be classified as X Y Z grades? किसके अकॉर्डिंग बताते हैं इन ग्रेड्स को? अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंग बताते हैं एक्स वाई जेड ग्रेड्स में। Seasoning of timber is required to, seasoning of timber हम किसके लिए करते हैं? सैप को रिमूव करने के लिए करते हैं। Which one of these defects in timber is due to natural forces? Knots जो है वो नेचुरल फोर्सेस के कारण होते हैं। The modulus of elasticity of timber is about, timber का मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी लगभग कितना होता है?
हमने kilo newton per mm square में पढ़ा था, यहाँ पे न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में आपको रेंज दे रखी है। सो इनके according 0.5 to 1 into 10 raised to the power 4 newton per mm square. The timber which is sawn and cut into suitable commercial sizes is known as, तो उसको कन्वर्टेड Timber या फिर लुम्बर बोलते हैं हम। The process of reducing the moisture content from the timber in order to prevent the timber from possible fermentation is, तो सीजनिंग करवाते हैं हम उसकी। Next, the preservative arsenic copper treatment for timber is given against termite attack के अगेंस्ट हम कर सकते हैं। Next, during the conversion of timber by sawing in order to obtain strong timber pieces, strong timber pieces radial sawing के अंदर हमें मिलते हैं, लेकिन वेस्टेज भी उसी के अंदर ज्यादा होता है। Consider the following methods of preservation of timber, dipping, brushing और स्प्रेइंग, प्रेशर इम्प्रेग्नेशन। इनमें से करेक्ट सीक्वेंस क्या है? डिक्रीजिंग ऑर्डर में सबसे ज्यादा इफेक्टिव कौन, फिर कौन कम, फिर और कम कौन। तो सबसे ज्यादा इफेक्टिव होता है आपका प्रेशर के थ्रू जो हम अप्लाई करते हैं। फिर अगर आप Timber को पूरा डिप ही कर देते हैं किसी सॉल्यूशन में, फिर अगर ब्रश कर रहे हैं या स्प्रे करके अप्लाई कर रहे हैं तो वो। The ratio of tangential shrinkage to the radial shrinkage of wood due to reduction in moisture content is, तो ये 1 से 2 के बीच में रहता है। लीनियर श्रिंकेज की बात करें तो 0.1 से 0.3 होता है, रेडियल की अगर हम बात करें तो ये 3 से लेके 6 तक, टेंजेंशियल की बात करें तो 7 से 12% होता है। Compressive strength in structural timber is minimum in a direction. Compressive strength किसी स्ट्रक्चरल Timber के अंदर कम किस डायरेक्शन में होती है? Perpendicular to the grain, parallel to the grain में ज्यादा होती है, पैरेलल टू द ग्रेन में ज्यादा होती है। क्वेश्चन उल्टा पूछा हुआ है, ध्यान रखना एग्जाम में ऐसे questions. Compressive strength in structural timber is minimum in a direction. हम कई बार क्या करते हैं, इतना पढ़ा कंप्रेसिव स्ट्रेंथ Timber, टिक कर दिया पैरेलल टू द ग्रेन्स, जबकि इसमें पूछा है मिनिमम कौन सा है। ठीक है, next, which one of the following is the most preferred wood for high quality and durable furniture? तो टीक वुड जो है वो ड्यूरेबल होती है। As a natural material timber is which one of the following? तो Timber एनआइसोट्रॉपिक होता है क्योंकि अलोंग द ग्रेन स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, पैर, uh, parallel to the grain strength ज्यादा है, परपेंडिकुलर टू द ग्रेन्स कम होती है स्ट्रेंथ, इसीलिए इसको बोल सकते हैं कि ये आइसोट्रॉपिक नहीं है। होमोजेनियस तो डेफिनेटली नहीं है। अगर एक पर्टिकुलर पॉइंट पे खड़े होके अलग-अलग डायरेक्शंस में अगर हम देख रहे हैं तो स्ट्रेंथ सेम नहीं मिल रही, तो मतलब एनआइसोट्रॉपिक ही हुआ।
The specification of plywood, plywood की जो स्पेसिफिकेशन उसकी थिकनेस के थ्रू भी बता सकते हैं, नंबर ऑफ प्लाईज जो यूज की गई हैं उसके अकॉर्डिंग भी बता सकते हैं। The wood adopted for doors and windows is teak wood. The defects due to seasoning which indicate by the curvature formed, curvature form अगर होता है तो उसको क्या बोल देते हैं, बाउ फॉर्म हो गया। सीजनिंग के अंदर आपसे बोल रहा है defect due to seasoning. The cracks which partly और completely separates the fibre of wood, तो शेक्स बोलते हैं, अलग अलग टाइप के शेक फॉर्म होते हैं। During the conversion of timber by sawing to obtain strong timber pieces, the cut should be made by radial sawing. The wood preservative creosote, wood या कोल से मिलता है हमें। Expansion and shrinkage of plywood are comparatively very low. क्यों लो होते हैं? क्योंकि प्लाईज को 90 डिग्री पे रखा गया, दोनों डायरेक्शन में हमें स्ट्रेंथ जो है वो बेहतर मिलती है। रेडियल स्प्लिट्स जो आते हैं Timber में, originating from bark and narrowing towards the pith, तो ऐसे की तरफ, ऐसे बार्क से चल रहे हैं और पिथ की तरफ नैरो हो रहे हैं, ऐसे वाले स्प्लिट्स जो आते हैं, तो इनमें हार्ट शेक्स में स्टार बनता है, लेकिन स्टार वाले में हार्ट, स्टार वाले में स्टार नहीं बनता है, तो ये स्टार शेक्स हो जाएंगे, बाहर से ऐसे यहाँ की तरफ पॉइंट कर रहे हैं। Dash are longitudinal cracks which usually normal to the annual rings, तो चेक्स बोलेंगे उनको हम। Generally wooden mould are made from shisham wood या हाई क्लास फर्नीचर जो भी बनता है वो शीशम से बनता है। Wood is impregnated with creosote oil in order to protect against fungi. Durability बढ़ाने के लिए करते हैं ऐसा। The strength of timber is maximum in a direction, strength of timber parallel to the grains maximum होती है। वेस्टेज ऑफ Timber भी मैक्सिमम, रेडियल सॉइंग के केस में वेस्टेज मैक्सिमम होता है। Seasoning of timber is done for removing sap from the timber. The decay of wood is caused in acid if medium pH जो है वो अगर 4 से कम होगी तो वुड खराब होना शुरू हो जाती है। Next, on application of external stress on timber it behaves like, अगर एक्सटर्नल स्ट्रेस करेंगे लगाएंगे उसके ऊपर एक इलास्टिक मटेरियल की तरह वो बिहेव करता है। प्लाईवुड को उसकी थिकनेस और नंबर ऑफ लेयर दोनों से स्पेसिफाई कर सकते हैं। अगर हम इसमें देखें तो देखिए इंडियन स्टैंडर्ड 303 के अकॉर्डिंग क्लासीफाई कर रहे हैं। बोर्ड अगर आपके पास 3 प्लाई का, 5 प्लाई का, 7 प्लाई का, 9, 11 प्लाई का या फिर उससे अबव का आपके पास है, तो इसके अंदर थिकनेस जो अवेलेबल होगी जनरल पर्पसेस के लिए यूज कर रहे हैं तो 3 M M, 4 M M, 5 M M, 6 M M की आ जाएगी 3 प्लाई के अंदर भी। 5 वाले में 5 6 8 9 की आ जाएगी, 7 वाले के अंदर 9 12 15 16 की भी आ जाएगी। तो हम डिपेंड करता है, हम ऐसे भी कर सकते हैं कि कितने प्लाई वाला बोर्ड लेना है हमें और फिर उसकी थिकनेस बता सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग बताया जा सकता है। तो थिकनेस या नंबर ऑफ लेयर दोनों के अकॉर्डिंग कर सकते हैं।
The age of tree may be ascertained by, ये जितनी एनुअल रिंग्स, रिंग्स फॉर्म होती जाती हैं उसके अकॉर्डिंग हम ट्री की एज बता सकते हैं। The defect in timber that arises due to the swelling caused by growth of layers of sapwood, soapwood नहीं होगा, सैपवुड होगा। The defect in timber that arises due to the swelling caused by growth of layers of sapwood over the wounds after branch is cut off is known as rindgale, इसको हम बोलते हैं। Due to attack of dry rot, the timber, dry rot के कारण timber जो है वो पाउडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। Timber having maximum resistance against white ants जो है वो टीक वाली timber होती है। रीजन बिहाइंड लो एक्सपेंशन, ये तो repeated question. Pick up the correct statement from the following, इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है पिक करें और बताएं, फिर मैं भी आपको एक खास बात बताऊंगा। Correct statement, tangential to annual rings is known as tangential. Four quarters में होगा तो उस केस में आप उसको क्वार्टर सॉइंग बोलेंगे। Cut out quarter logs parallel to the medullary rays and perpendicular to annual rings is known as radial sawing, all of the above. According to Indian Standard Code, what moisture content weight of the timber is noted? तो 12% पे करते हैं और एयर ड्राइंग के अकॉर्डिंग लगभग हमें अचीव हो पाता है 15% तक। As per IS 1141, moisture content of well seasoned timber should be in the range of 10 to 12%. Which of the following timber is used to make the goods that are used in sports industry? Sports के अंदर जो यूज होते हैं मलबरी के जनरली यूज होते हैं। अल्दर जो होता है वो फर्नीचर या म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में, असनफूना म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट फ्लोरिंग्स में, बालसा जो है वो मॉडल एयरक्राफ्ट या मॉडल ब्रिजेस के अंदर इस्तेमाल होता है। ये क्वेश्चन तो हो चुका। Which, which of the seasoning method is adopted for the rapid seasoning of timber on large scale to obtain any desired moisture content? Large scale पे kiln seasoning हम करते हैं। The defect in timber that causes longitudinal separation of woods between the annual rings is known as shakes बोलते हैं उसको। Which of the following represents the moisture content in the properly seasoned timber? एक properly seasoned timber के अंदर moisture content कितना होता है? 10 से 12%। Next question.
For the manufacturing of plywood veneers को 90 डिग्री पे एक दूसरे के रखा जाता है। Solution of salts from the soil absorbed by the trees which becomes a viscous solution due to loss of moisture and action of carbon dioxide is known as sap की डेफिनेशन अंग्रेजी में दे रखी है। Reason behind low expansion and shrinkage of plywood, तीसरी बार। According to the Indian Standard Code, what moisture content weight of timber, repeated question. Highly durable timber की average life more than 10 years होगी। What is the grade of timber as per timber grading if the modulus of elasticity of bending is above 12.5 kilonewton per mm square? तो 12.5 से ऊपर अगर है तो ग्रेड ए का हो जाएगा। 9.8 से 12.5, अब यहाँ पर यूनिट्स किलो न्यूटन पर एमएम में दे रखी है आपको, किलो न्यूटन पर एमएम स्क्वायर। एग्जाम में हो सकता है कुछ और दे दे, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में भी पूछ सकता है आपसे। Next, the process by which timber is cut and sawn into sections is known as, इसको बोलते हैं कन्वर्जन ऑफ Timber. और ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाता है तो कंफ्यूज कर देता है। प्रिजर्वेशन ऑफ Timber तो चलो नहीं होगा, सीजनिंग नहीं होगा, फेलिंग और कन्वर्जन इन दोनों में हो सकता है कंफ्यूजन हो जाए। Next, the quality of timber does not depend upon size of tree पर डिपेंड नहीं करता, मेचोरिटी पे करता है, कब टाइम किस टाइम काटा गया उस पर करता है, टाइप ऑफ ट्री कैसा है उस पर डिपेंड करता है। Where is the property of shock resistance and important parameter. जितने भी आप टूल्स देखेंगे ना, जो भी आप हैमर्स देखते हैं या जो भी आप देखेंगे, कोई मिस्त्री के पास सामान देखेंगे, उनके हैंडल्स जनरली आपको वुड के ही दिखते हैं। क्यों दिखते हैं? क्योंकि अगर लोहे के हैंडल या मेटेलिक हैंडल्स होंगे ना, और अगर आप उससे हिट करेंगे एकदम कहीं पे, तो आपका हाथ एकदम ऐसे वाइब्रेशन सी आ जाएगी आपके हाथ में, हाथ झनझन आएगा आपका, इम्पैक्ट जो आएगा वो इसके थ्रू आ जाएगा आगे तक, तो ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं उस चीज़ को, तो इसीलिए वुडन हैंडल्स जो है आपको देखने को मिलेंगे। सो टूल हैंडल्स के अंदर इनका इस्तेमाल होता है। The drawback of electrical seasoning, split हो जाता है Timber इलेक्ट्रिकल सीजनिंग के कारण कुछ इस प्रकार से। As a natural material timber is an, ये तो कर चुके हैं, एनाइसोट्रॉपिक मटेरियल है। अलॉन्ग द ग्रेन पर, uh, स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, perpendicular to, to the grain कम होती है। Strength obtained is minimum in case of tangential sawing के केस में मिनिमम होती है। During the conversion of timber by sawing in order to obtain stronger pieces, radial sawing करेंगे, रिपीटेड क्वेश्चन। 30 सेकंड के लिए आंखें बंद कर लीजिए, फिर अगले टॉपिक पे चलते हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक इस session को लाइक नहीं किया, आप इस session को लाइक कर सकते हैं। अगर आप थक गए हैं, परेशान हो गए हैं तो आप बता सकते हैं। अगर ब्रेक चाहिए तो आप बता सकते हैं। लोकतंत्र की हत्या नहीं की जाएगी, जो आप कहेंगे उसे सुना जाएगा, पूर्णतः सुना जाएगा। Thank you timber. आप ये भी तो देखें कि पूरे इंजीनियरिंग का एक सब्जेक्ट एक बार में पढ़ रहे हैं आप।
सर आज तो लेट चली क्लास, अभी तो चल रही है, अभी कहाँ ख़त्म हुई है। जिन्हें नींद का आभास हो रहा है कृपया करके अपनी रजाई से, कंबल से बाहर निकल आए, थोड़ा पानी पी लीजिए, थोड़ी वॉक कर लीजिए। ब्रेक चाहिए तो बता दीजिए ना, शर्मा क्यों रहे हैं आप? यस सर ब्रेक चाहिए। ब्रेक नहीं मिलेगा, पढ़ना तो है ही। ब्रेक चाहिए तो बता सकते हैं आप, पार्टिसिपेट कर सकते हैं कि हाँ चाहिए ब्रेक। ब्रेक किस लिए चाहिए होता है? थकान आ जाती है इसलिए चाहिए होता है, हम थक जाते हैं, एनर्जी कम हो जाती है। और किस लिए चाहिए होता है ब्रेक? इन सब चीज़ों के लिए। थकान, इंजीनियर्स और थकान ऑपोजिट वर्ब हैं, विलोम शब्द हैं। अगर कभी पेपर में आ जाए हिंदी में तो लिख सकते हैं वहाँ पर, जहाँ भी थकान आ जाए उसका विलोम शब्द इंजीनियर लिखे आना, पूरे नंबर मिलेंगे आपको। तो एनर्जी लो हो ही नहीं सकती, इंजीनियर्स की एनर्जी लो। खाना पीना वो तो हम वैसे ही चलती क्लास में पीछे बैठ के पूरे टिफिन निपटा देते हैं, तो अब तो ऑनलाइन क्लास में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। खास बात बताइए। हाँ खास बात सुनिए ना आप। खास बात यह है कि अगर पेजेस की टर्म्स में मैं बात करूं, जितने पेजेस अभी यहाँ पे आपको दिखे, ठीक है, जितने पेजेस आपको दिखे, 643 पेज आप पढ़ चुके हैं इसी क्लास में अब तक, 643। यकीन नहीं आ रहा तो ये PDF मिलेगी, इस PDF में देख लेना स्टोन्स पे आकर के कि स्टोन्स तक कितने पेजेस आ गए थे। तो आप अपनी शक्तियों को पहचानें कि कितना कवर कर लिया है आपने और कितना सही तो बचा है। और वो सारे दोस्त भी देख लीजिए, यहाँ पे कुछ दोस्त होते हैं ना, जैसे क्लास का टाइम 9 बजे रख दिया, अब 9:05 या इन दिनों कुछ कुछ ऐसी चीज़ें हो गई हैं कि स्टूडियो के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो क्लास स्टार्ट करते हैं, फिर माइक्स जो हैं वो भी अभी नए आ गए हैं तो उनको स्टार्ट करने में बार बार कनेक्ट करना पड़ता है, तो उनमें थोड़ी सी इश्यूज आते हैं, अभी फिक्स हो जाएंगे, लेकिन 5-10 मिनट उसमें भी लग जाता है। फिर ये PDF कितने पेज के है तो मैं बाद में बताऊंगा आपको। फिर ये अपलोड होने में बहुत ज़्यादा टाइम ले जाती है। अब आपको इतने पेजेस पढ़ने में अगर इतना जोर आ रहा है तो आप ये सोच लीजिए कि जब ये कंटेंट क्रिएट किया गया होगा, वो कंटेंट सेलेक्ट करना, चूज़ करना, क्या बनाना है, क्या पढ़ाना है, क्या नहीं पढ़ाना, क्या इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर में क्या आया, वो सारी एनालिसिस, वो मेहनत, वो कलेक्शन, वो रिसर्च, वो सब तो छोड़ ही दीजिए। सिर्फ यही इमेजिन कर लीजिए कि इतना सब ऐसे प्रेजेंट करने में, टाइप करना भी छोड़ दीजिए, सिर्फ और सिर्फ अरेंज करने में कितना टाइम लगता होगा, तो वो आप देख लीजिए। फिर उसके बाद कुछ आ जाते हैं मैनेजर साहब, क्लास शुरू नहीं हुई, 5 मिनट हो गए हैं, सर लेट हो गए हैं।
अभी और कितना है? अभी तो हो गया, बस लगभग ख़त्म है, हो गया, बस थोड़ा ही बचा है। चले आगे। हाँ जी दोस्त, स्टूडियो ही है एक्चुअली, गुड़गांव में भी मेरा घर है और घर के थोड़ा पास में ही वहीं पर एक जगह है छोटी सी प्यारी सी, जिस जगह स्टूडियो सेटअप कर रखा है, वर्क प्लेस कह लीजिए पर्टिकुलरली काम करने के लिए। जी गुड़गांव में ही रहते हैं। हाँ स्टार्ट कर रहे हैं दोस्त, तब से स्टार्ट ही किया हुआ है। शादी जल्दी करेंगे, आप चिंता ना करें। आपने कब सोचा था कि टीचिंग स्ट्रीम में जाऊंगा मैं? जब दोस्त सारे काम कंप्लीट हो गए थे, जो जो मेरे टारगेट थे कि कुछ घर वालों की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, कुछ मेरी पर्सनल थी खुद से कि हाँ ये ये घर में जो कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, चाहे वो किसी भी टर्म्स में हो, मॉनेटरी एस्पेक्ट्स में हो, लोन्स की हो, कैसी भी किसी भी एक्स वाई जेड टाइप की जो भी प्रॉब्लम्स हो, जब वो सारी ख़त्म हो गई, जितने भी जो ऐसे होता है ना हर टाइप के कि घर वाले या रिश्तेदारों की एक्सपेक्टेशन होती है कि सरकारी नौकरी होनी चाहिए, फिर उस एक्सपेक्टेशन होती है अच्छी जगह वेल सेटल्ड होनी चाहिए, अच्छी इनकम होनी चाहिए, सब कुछ होना चाहिए। जब सब कुछ हो गया, जब इतना रिक्वायर्ड जो भी एक्सपेक्टेशन इन एनी एस्पेक्ट, चाहे मॉनेटरी एस्पेक्ट में, चाहे जॉब स्टैंडर्ड्स या इस एस्पेक्ट में कह लीजिए, किसी भी एस्पेक्ट में, जब वो सारी चीज़ें सॉर्ट हो गई, then I decided कि एक ही चीज़ है कि जो काम, जिस काम में आपका मन लगे वो काम करना चाहिए। So I started pursuing teaching. उसके बाद ऑब्वियसली स्टार्टिंग से ही अच्छा लगता था, शुरू से ही, जब कॉलेज में था तब से या उससे पहले। तो धीरे धीरे और चीज़ें जो है वो इम्प्रूव होती गई, फिर आप जैसे दोस्त मिल गए तो और ज़्यादा चीज़ें और अच्छी लगने लगी और इंटरेस्ट डेवलप हो गया। तभी तो आप ये देख लीजिए कि रात को बारह बारह बजे भी अगर क्लास चल रही है तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है, इतनी क्या होती ही नहीं है पढ़ाने में। तो सिविल 101 चैनल जो है वो ग्रो किया था ज़ीरो सब्सक्राइबर से, आप और हमने ही, ठीक है। उसके अंदर किसी और की क्लास नहीं लगी आज तक या कहीं कोई और किसी का इन्वॉल्वमेंट नहीं रहा, लेकिन उसके अंदर जो ऑनरशिप है वो अनअकैडमी की रह गई। तो वो उस टाइम पे इतना ज़्यादा सोचा नहीं था कि हाँ किसकी ऑनरशिप होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए। तब तो एक ये था कि हाँ पढ़ाना है, अच्छे से पढ़ाना है, सब कुछ करना है, तो वो ठीक है। ये चैनल है, ये अपना है, इसके अंदर ऑनरशिप अपनी है।
चलो शुरू करते हैं। और हाँ, I use to work in Europe, काफ़ी टाइम तक वहाँ पे मैंने काम किया था, ऑलमोस्ट टू, टू या टू पॉइंट फाइव ईयर्स हो गए थे। आपकी सैलरी कितनी है? ठीक है दोस्त, अच्छा दाल रोटी मिल जाती है, बढ़िया, सेटिस्फैक्ट्री। चलो आगे बढ़ें, स्टार्ट करते हैं Building Materials. बाकी जो भी घर घर की बातें पेपर के बाद आराम से बैठ के कभी डिस्कस करेंगे, जो भी आप कहेंगे, जो भी आप पूछेंगे, सब सवाल जवाब। अनअकैडमी डिफॉल्टर हो गया, ये कैसे ऐसी न्यूज़ आपको कौन देता है? ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। कहीं ना कहीं देखो पूरा ओवरऑल जो ग्लोबल मार्केट है ना, आप जितने भी बड़ी से बड़ी कंपनीज का हालात इस वक्त देख लीजिए, सबके अंदर ही ऐसा चल रहा है। ओवरऑल जो ग्लोबल मार्केट है वो इम्पैक्ट हुआ है, तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि अनअकैडमी इम्पैक्ट हो रहा है। और रही बात अगर जो आप जो वर्ड यूज़ कर रहे हैं वो तो सही नहीं है कि ऐसा कुछ हो गया है, ठीक है। अच्छा खासा पैसा है सभी के पास है, सभी जितने भी अभी स्टार्टअप चल रहे हैं ऑलमोस्ट दो दो तीन तीन साल के सभी के पास प्लान्स हैं, तो ऐसे कुछ प्रॉब्लम नहीं है पैसों के मामले में। एजुकेटर्स के मामले में अगर हम देखें तो मतलब अनअकैडमी ठीक है, बाकी अब मार्केट में कोई कुछ भी बोले, चाहे यहाँ पे काम करके अनअकैडमी में काम करके बाहर जाके कोई कुछ भी बोल दे, कितनी बुराई कर दे, just for the sake of खुद की हाइप लेने के लिए कि किसी को बुरा बोलेंगे तो हमें रिलेटिवली हम अच्छे बन जाएंगे उस चीज़ को लेके, तो वो गलत तरीका है वो करने का। अगर आपके साथ कुछ गलत होता है तो उसी टाइम बोलो ना, करेक्ट वे में बोलो ना, जिस पर्सन को बोलना चाहिए उससे बात करो ना आप। तो ये बच्चों के सामने जाके रोने का, बच्चों के सामने जाके ये सारी चीज़ें नाटक करने का कोई पॉइंट नहीं होता है। वो गलत चीज़ें होती हैं। आप बहुत भोले भाले होते हैं, आपके सामने आधा सच निकल करके आता है, पूरा सच नहीं होता है। तो आपको जितना दिखाया जाता है उतना आपको पता होता है, उसके अकॉर्डिंग आप मोल्ड हो जाते हैं, इसी चक्कर में आप परेशान होते हैं। सबसे ज़्यादा जो इमोशनल अगर आज के टाइम पे कोई है तो वो स्टूडेंट्स हैं, और इस चीज़ के कुछ लोग जो हैं वो बहुत गलत फ़ायदा भी उठा लेते हैं। चलो आगे बढ़ें अभी। बाकी पैसे वैसे ठीक है एज ऑफ now अगर देखें तो, एज़ कंपेयर टू जितने भी एडटेक्स हों, मतलब अनअकैडमी जितना तो जो आप कह लीजिए, चाहे बेनिफिट्स कह लीजिए, सैलरीज कह लीजिए, no edtech else can pay या फिर पे कर रहा हो एज ऑफ now. तो वो डिफरेंट मैटर है, सबको अपनी अपनी चीज़ें अपनी अपनी वो लगती हैं। कुछ चीज़ें कहीं पर अच्छी हैं, कहीं पर कुछ जो ड्रॉबैक्स हैं वो भी होते हैं, हर चीज़ के पॉजिटिव नेगेटिव्स होते हैं। तो अपने ऊपर है कि आपको कैसे चीज़ों के अगेंस्ट आपके वैल्यूज़ क्या है, आपकी सोच क्या है। तो जहाँ जिस पर जिसकी मैटर कर गई, जो अलाइन हो गया जिस डायरेक्शन के अलॉन्ग, तो उसका ठीक है। अब मेरे अगर मैं बात करूँ तो मुझे अच्छा लगता है कि हाँ फ्री कोर्सेज जो हैं वो भी होने चाहिए। सो आई एम ट्राइंग, मैंने यूट्यूब पे चाहे सिविल 101 हो, चाहे इस चैनल के ऊपर हो, कहीं भी हो, तो फ्री सेशंस आपको मिले हैं और अभी भी चल ही रहे हैं, चाहे एग्जाम की बात हो, एग्जाम से पहले की बात हो, कभी भी हो। So that has always been there.
तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई, तो मुझे ओवरऑल कभी कोई प्रॉब्लम लगी नहीं प्रोसेस के अंदर। बाकी कुछ और चीज़ें हैं, कहीं ना कहीं छोटे मोटे छोटे मोटे दिक्कतें तो हर जगह हर किसी के बीच में हो ही जाती हैं, लेकिन वो मैटर नहीं करता। मैटर सिर्फ ये करता है कि आपके जब तक आपका विजन जो है, जो आपकी वैल्यूज़ है, जो आप सोचते हैं उन वैल्यूज़ से अलाइंड है जब तक जो आप काम कर रहे हैं। अब मुझे लगता है कि हाँ, I am able to contribute, चाहे वो एक परसेंट ही क्यों ना हो, आप सबकी ग्रोथ के अंदर, आप सबकी जो प्रोसेस है, जो जर्नी है, जो लर्निंग है, उसके अंदर अगर मेरा एक परसेंट भी मुझे लगता है कि कॉन्ट्रीब्यूशन है तो I am happy with it, I am satisfied with it कि जो भी मैं काम कर रहा हूँ, चाहे मैं जहाँ भी रह के कर रहा हूँ, तो वो सही चल रहा है, उसमें मुझे तब कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। जो मॉनिटरी एस्पेक्ट्स या मनी के एस्पेक्ट्स की अगर हम बात करें तो वो सबसे लीस्ट वाला पोर्शन होता है जिसके ऊपर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि उसके ऊपर अगर फोकस किया तो फिर फ्यूचर बर्बाद हो ही जाता है अल्टीमेटली, क्योंकि क्वालिटी ऑफ वर्क फिर मेंटेन नहीं रह पाता है अगर आप सिर्फ उसी चीज़ पे स्टिक रह के करते हैं तो। तो मेन चीज़ ये है कि आपकी वैल्यूज़ क्या हैं, वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग अगर आप काम करेंगे तो आप खुश रहेंगे, आप जो भी काम कर रहे हैं वो आपको अच्छा लगता रहेगा। फिर जो काम आपको अच्छा लग रहा है वो आप अगर कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो आगे ग्रो ही करेगा, आप उसको करते हुए थकेंगे नहीं, आपको वो परेशान नहीं करेगा वो। आपकी क्लासेस यहीं चलेंगी सारी, हाँ इस चैनल पे चलेंगी, इस चैनल पे आप एक्टिव रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं स्टोन्स। काफ़ी बातें हो गई, बाकी बातें एग्जाम के बाद करेंगे आराम से कभी किसी दिन बैठ के। स्टोन्स के केस में देखते हैं, स्टोन्स में अगर हम बात करें तो स्टोन्स से मॉन्यूमेंट्स, हिस्ट्री, स्ट्रक्चर्स आपने बहुत देखे हुए हैं, काम की चीज़ों पे चलते हैं। स्टोन्स की जो साइंस होती है, स्टोन्स को जो हम पढ़ते हैं वो हम किसके अंदर पढ़ते हैं? स्टोन्स को हम पढ़ते हैं पेट्रोलॉजी के अंदर। पेट्रोलॉजी मतलब ये ग्रीक वर्ड है जिसके अंदर पेट्रो मतलब रॉक होता है, लॉजी मतलब साइंस, रॉक्स की जो साइंस है इसके अंदर structure, crystal system, colour, lustre, streak, hardness, specific gravity, ये सब स्टोन्स की कुछ प्रॉपर्टी होती है। स्ट्रक्चर का मतलब कि वो कैसा है, फाइब्रस है, कॉलमनर है, क्रिस्टलाइन है, या फिर ब्लेड लाइक स्ट्रक्चर है, कैसा स्ट्रक्चर है उसका, तो ये स्ट्रक्चर आ जाता है। क्रिस्टल्स, इसके कैसे क्रिस्टल अगर माइक्रोस्कोपिक लेवल पे देखें तो कैसे कैसे क्रिस्टलाइन अरेंजमेंट है। कलर आपको देखने में वो कैसा लग रहा है। इरिडिसिन किसको बोलते हैं? Some mineral show rainbow colours, तो उनको हम क्या बोल देते हैं? इरिडिसेंस, इनको इरिडिसेंस बोल देते हैं। लस्चर मतलब होता है कि जो शाइन मार रहा है। It is defined as appearance of mineral in reflected light. Lustre जो होता है वो appearance of mineral in reflected light. फिर it depends on amount of reflection at the surface, it is independent of colour of mineral. Then streak जो होता है वो अगर रॉक के पाउडर्ड फॉर्म को निकाल दिया जाए तो उसका कलर क्या है, वो स्ट्रीक कहलाता है। हार्डनेस की अगर हम बात करें तो हार्डनेस को मोज स्केल के ऊपर मेजर करते हैं, ये क्वेश्चन एग्जाम में हर बार पूछा जाता है।
Then talc, gypsum, calcite, fluorite, apatite, feldspar, quartz, topaz, corundum और डायमंड वन से लेकर के टेन तक मोस्ट स्केल ऑफ हार्डनेस में आते हैं। स्पेसिफिक ग्रेविटी आप सभी को पता है क्या होता है। क्लीवेज की अगर हम बात करें तो स्प्लिट हो जाने की जो टेंडेंसी होती है उसको क्लीवेज बोलते हैं। फ्रैक्चर की अगर हम बात करें तो उसके अंदर क्रैक्स जो आ रहे हैं या वो टूट रहा है, ब्रोकन सरफेस ऑफ मिनरल, उसको हम फ्रैक्चर बोलते हैं। रॉक का जो साइकिल बनता है वो कैसे बनता है? रॉक का जो साइकिल बनता है वो कैसे बनता है? वोल्केनिक इरप्शन हुआ, वोल्केनिक इरप्शन हो जाने के बाद इग्नियस रॉक्स उससे फॉर्म हुई। इग्नियस रॉक के भी कुछ टाइम वो रही सॉइल के अंदर, जब सॉइल के अंदर कुछ टाइम रही तो उसके पार्टिकल्स अलग-अलग हुए, उससे अलग-अलग हो करके अब वो बहुत सारे पार्टिकल्स की लेयर बन गई। लेयर्स फॉर्म हो करके अब उनका क्या हो गया, और ज्यादा सेडिमेंटेशन हो गया, आपस में और ज्यादा अच्छे से वो एक बाइंड हो गई, कंसोलिडेट हो गई, तो उसको सेडिमेंट्री रॉक फॉर्म हो गई। हाँ, इग्नियस रॉक के ऊपर मेटामॉर्फिज्म का एक्शन अगर होता है तो मेटामॉर्फिक रॉक भी बन जाती है, सेडिमेंट्री से भी मेटामॉर्फिक रॉक्स बन जाती हैं। तो इग्नियस रॉक जो आपकी थी, इग्नियस रॉक से मेटामॉर्फिज्म भी हो जाएगा, यहाँ पर मेटामॉर्फिक रॉक्स भी बन सकती हैं। मेटामॉर्फिक रॉक्स जो है वो फिर हाई टेम्परेचर के कारण बहुत ही सारे सालों में वो मैग्मा में कन्वर्ट हो जाएगी, फिर से वोल्केनिक इरप्शन हो जाएगा, तो ये पूरा रॉक साइकिल बन जाता है। रॉक साइकिल के अंदर फिर से अगर हम देखें तो इग्नियस रॉक अर्थ के सरफेस के नीचे है तो इंट्रूसिव, ऊपर है तो एक्सट्रूसिव। एक्सट्रूसिव वाली रॉक्स जो हैं वो पार्टिकल्स अलग हुए, उनकी अपलिफ्टिंग हुई। ग्राउंड के सरफेस के ऊपर जो रॉक्स आपको नजर आती हैं उनको आउटक्रॉप बोलते हैं। इनके पार्टिकल्स अलग अलग हो गए, सेडिमेंट्स अलग अलग हो गए। अब ये सेडिमेंट्स नीचे दबते चले गए तो फिर उसके बाद कंसोलिडेट हो गए, नीचे जाकर के कंसोलिडेटेड लेयर्स फॉर्म हो गई, तो इनको सेडिमेंट्री रॉक बोल दिया। इन सेडिमेंट्री रॉक के अंदर मेटामॉर्फिज्म का प्रोसेस हुआ तो मेटामॉर्फिक रॉक बन गई। मेटामॉर्फिक रॉक से फिर से दोबारा से मेटामॉर्फिक रॉक्स भी बन रही हैं, फिर उनमें से कुछ मेल्ट होकर मैग्मा बन गई, फिर से ये इग्नियस रॉक के फॉर्म में आ गई और ये ओवरऑल रॉक साइकिल बन गया। Igneous rock, sedimentary, metamorphic rock. Igneous के अंदर फिर फर्दर टाइप आ जाते हैं, एसिडिक हो सकते हैं, बेसिक हो सकते हैं। सॉलिडिफिकेशन ऑफ मैग्मा बहुत ही ज्यादा डेप्थ पे हुआ तो प्लूटोनिक, कुछ कुछ डेप्थ पे हुआ तो हाइपाबेसल, सरफेस के ऊपर हुआ तो वॉल्केनिक रॉक बोल देते हैं। Sedimentary rocks on the basis of sediments clay containing हो सकती हैं, आर्जिलेशियस, एरिनेशियस या रुडेशियस हो सकते हैं। On the basis of mode of formation mechanical, chemical या फिर ऑर्गेनिक ओरिजिन की हो सकती हैं। मेटामॉर्फिक जो है वो टेक्सचर के अकॉर्डिंग, सरफेस के अकॉर्डिंग, और ये जियोलॉजी वाला पोर्शन है, इतना ज्यादा एग्जाम में हमसे रिलेटेड नहीं पूछा जाता है। आप अगर ओवरऑल वैसे बात करेंगे तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या क्या चीजें याद रखनी है उनके ऊपर चलते हैं। ये थोड़ा ज्यादा ही डिटेल है, जियोलॉजी वाला पोर्शन है ये। जियोलॉजी अगर पढ़ें तो उसमें पढ़ना है आपको।
स्टोन्स के अंदर अगर आए तो क्वेरिंग ऑफ स्टोन होता है सबसे पहले। क्वेरिंग ऑफ स्टोन मतलब जो आपकी खदानें हैं वहां से इनको हम निकाल करके लाएंगे स्टोन को, फिर उसके बाद इसकी ड्रेसिंग करेंगे, इसको सही शेप देंगे। स्टेप वन रॉक है, फिर क्वेरिंग करेंगे, फिर ड्रेसिंग करेंगे। क्वेरिंग जो आप करते हैं वो डिगिंग किससे कर सकते हैं, ब्लास्टिंग से कर सकते हैं। डिगिंग से करेंगे तो Steel वेज का यूज करके, ड्रिलिंग का यूज करके, स्विलन हार्ड जो पेग्स हैं उनका यूज करके कर सकते हैं। ब्लास्टिंग की बात करें तो बोरिंग करके होल के अंदर आप एक्सप्लोजिव जो है वो डाल सकते हैं। चार्जिंग विद एक्सप्लोजिव, टैम्पिंग कर सकते हैं, फायरिंग कर सकते हैं, इनके थ्रू करेंगे। सो नेक्स्ट क्वेरिंग के जो टूल्स होते हैं वो वेज यूज कर सकते हैं, पिन यूज कर सकते हैं, हैमर यूज कर सकते हैं, drill, ripper, tamping bar, jumper, crow bar etcetera, ये सब यूज करते हैं आप क्वेरिंग के अंदर। बस नाम याद रख लीजिएगा कि क्वेरिंग के हैं ये सारे। मेथड्स ऑफ क्वेरिंग में एक्सकेवेट करके कर सकते हैं, वेजिंग के थ्रू कर सकते हैं, आप एक पोर्शन को हटा करके वेज शॉप वेजिंग इनकी करते चले जाएंगे उससे हटा सकते हैं। हीट करके आप रॉक्स को तोड़ सकते हैं, हीट के कारण भी टूट जाए टूट जाएंगी कि रॉक के ऊपर जाके कुछ भी फ्यूल डाल दिया, कोई भी कचरा डाल दिया, कुछ भी जिसको हम जला रहे हैं तो वो रॉक हीट हो जाएगी और उसके कारण वो स्प्लिट कर जाएगी। Next, explosive such as blasting powder, blasting cotton and dynamite are used. Operation involving are boring, charging, tamping and firing. Exam के अंदर क्या क्वेश्चन आपसे पूछा गया, quantity of explosive required last year पूछा था, तो A equals to L square upon zero point zero zero eight होता है, जहां पर A है क्वांटिटी ऑफ गन पाउडर और डायनामाइट, L जो है length of line of least resistance, तो L square upon zero point zero zero eight quantity of explosive हम कैलकुलेट ऐसे करते हैं। क्लासिफिकेशन की बात करें, जियोलॉजिकल, फिजिकल और केमिकल क्लासिफिकेशन। जियोलॉजिकल के अकॉर्डिंग इग्नियस, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक, जिसमें प्लूटोनिक, हाइपरबेसल, वॉल्केनिक आ जाती हैं इग्नियस के एग्जांपल्स। इग्नियस रॉक सरफेस के ऊपर तो एक्सट्रूसिव, सरफेस के नीचे तो इंट्रूसिव रॉक्स हो जाती हैं। प्लूटोनिक बहुत ज्यादा डेप्थ पे होगी अर्थ के सरफेस के नीचे, मैग्मा अगर सॉलिडिफाई हो रहा है सरफेस के कुछ कुछ डेप्थ पे तो हाइपाबेसल, अगर सरफेस के ऊपर है तो वॉल्केनिक रॉक्स कहलाती हैं। एग्जाम्पल्स की बात करें तो ग्रेनाइट प्लूटोनिक रॉक है, बसाल्ट जो है वो वॉल्केनिक रॉक है, डॉलराइट जो है वो हाइपाबेसल है। Sedimentary rocks already existing rocks के पार्टिकल सेटल होते चले जाएंगे और प्रेशर के कारण वो एक लेयर फॉर्म कर लेंगे, कंसोलिडेट हो जाएंगे, तो इसको सेडिमेंट्री रॉक बोलते हैं। मेटामॉर्फिज्म का प्रोसेस होगा, टेम्परेचर और प्रेशर के इफेक्ट के कारण एग्जिस्टिंग रॉक्स नई रॉक्स की फॉर्म में चेंज हो जाएंगी, तो उनको हम बोल देते हैं मेटामॉर्फिक रॉक और उस प्रोसेस को मेटामॉर्फिज्म। स्ट्रेटिफाइड रॉक्स जैसे कि सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं, लेयर्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं उनके अंदर, अनस्ट्रेटिफाइड में कोई लेयर्ड स्ट्रक्चर नहीं होता। फॉलिएटेड रॉक्स में बहुत ही पतली पतली शीट्स की फॉर्म में वो एग्जिस्ट करते हैं। केमिकली क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो सिलिका कंटेनिंग, क्ले कंटेनिंग और Lime कंटेनिंग रॉक्स हो सकती हैं, सिलीशियस, आर्जिलेशियस और कैल्शियस रॉक्स। एग्जाम्पल में बसाल्ट याद रखना है, ग्रेनाइट याद रखना है आपको, गैब्रू याद रख लीजिएगा, ऑब्सीडियन, प्यूमाइज, ये ग्लासी स्ट्रक्चर होता है इनके अंदर।
सेडिमेंट्री के अंदर सैंडस्टोन याद रखना है, लाइमस्टोन याद रखना है, चौक याद रखना है आपको, और मेटामॉर्फिक के अंदर आपको मेटामॉर्फिज्म के जो प्रोसेस होते हैं किससे क्या फॉर्म होता है ये याद रखना है। तो इनमें से ग्रेनाइट से ग्नेस फॉर्म होता है, सैंडस्टोन से क्वार्ट्जाइट फॉर्म होता है, लाइमस्टोन से मार्बल फॉर्म होता है, शेल से स्लेट फॉर्म होता है, मडस्टोन से स्लेट फॉर्म होता है, डोलोमाइट से भी मार्बल फॉर्म होता है, कॉन्ग्लोमेरेट से ग्नेस फॉर्म होता है। ये तो आप याद रख ही लीजिएगा। नेक्स्ट आगे बढ़े, यूजेस ऑफ स्टोन कहाँ कहाँ यूज होते हैं आप सबको पता है। स्टोन्स के अंदर जो स्ट्रेंथ होती है वो इसके जो प्लेन्स होते हैं उनके परपेंडिकुलर ज्यादा होती है, प्लेन्स के परपेंडिकुलर स्ट्रेंथ ज्यादा होती है। पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में से आपसे पूछा जाता है, 100 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर कम से कम क्रशिंग स्ट्रेंथ होनी चाहिए, अपीयरेंस अच्छी होनी चाहिए, हार्डनेस 17 से ज्यादा रोड वर्क के लिए, 14 से 17 medium hardness, less than 14 poor hardness, wear and tear 3% से ज्यादा नहीं होना चाहिए स्टोन्स के अंदर, रेजिस्टेंस टू फायर होना चाहिए, स्पेसिफिक ग्रेविटी 2.7 से ज्यादा होनी चाहिए, वाटर एब्जॉर्प्शन 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव में पूछता है, डिजायरेबल है 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, रिजेक्ट कर देंगे अगर 10% से ज्यादा वाटर एब्जॉर्ब कर रहा है तो। टफनेस ग्रेटर देन 19 है तो हाई टफनेस, 13 से 19 medium, less than 13 low toughness. Durability test के अंदर स्मिथ टेस्ट करते हैं, ब्राड्स टेस्ट करते हैं, एसिड टेस्ट करते हैं। स्मिथ टेस्ट के अंदर क्या करेंगे, स्टोन का एक टुकड़ा लेंगे और उसको क्या करेंगे, एक कॉइन के बराबर टुकड़ा ले लिया, पानी के अंदर डाल दिया। अब उसके अंदर अगर वो उसके पार्टिकल्स उस पानी के अंदर जा रहे हैं, वो उसको मडी बना रहा है, तो मतलब वो अच्छा नहीं है। अगर क्लियर पड़ा है पानी तो वो स्टोन ठीक है, उसकी ड्यूरेबिलिटी ठीक है। ब्राड्स टेस्ट के अंदर क्या करते हैं, few small pieces of freshly quarried stone are immersed in boiling solution of sulphate of soda and are weighed. फिर उसके बाद उनको रिमूव करेंगे, कुछ दिनों तक वैसे ही सस्पेंडेड रखेंगे और फिर से वे करेंगे। लॉस इन वेट इंडिकेट कर देता है कि फ्रॉस्ट के कारण कितना रेजिस्टेंस आया, तो फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस के लिए ब्राड्स टेस्ट हम करते हैं। एसिड टेस्ट की अगर हम बात करें तो वेदरिंग रेजिस्टेंस चेक करते हैं। वेदरिंग रेजिस्टेंस के लिए आप क्या करेंगे, 100 ग्राम ऑफ स्टोन चिप्स को आप 5% सॉल्यूशन ऑफ H2SO4 के अंदर डाल देंगे 3 दिन के लिए। फिर उसके बाद आप उसको निकालेंगे और अगर उनके कॉर्नर्स अगर शार्प हैं या फर्म हैं तो आप कहेंगे कि वो स्टोन, स्टोन जो है वो साउंड है। क्रिस्टलाइजेशन टेस्ट की अगर हम बात करें तो क्रिस्टलाइजेशन टेस्ट के अंदर आप स्टोन जो है उसकी ड्यूरेबिलिटी, इंडियन स्टैंडर्ड जो है वो क्रिस्टलाइजेशन टेस्ट यूज करता है। इसके अंदर दो सॉल्यूशंस या दो सॉल्ट्स जो है वो यूज किए जाते हैं जिनके अंदर लॉस ऑफ वेट 12% या 18% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। वो कौन कौन से दो सॉल्यूशन है जल्दी से बताएं, जल्दी से बताइए।
Sodium sulphate, magnesium sulphate use करते हैं। Next, the process of providing smooth face and regular face to stone is known as dressing बोलते हैं इसको हम। If the rocks are formed due to alteration of original structure under heat and excessive pressure, then they are known as metamorphic rock उनको बोलते हैं। Find the one which is not used in quarrying, तो क्वेरिंग के अंदर मार्बल पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। Gun powder, gun cotton, dynamite ये सब एक्सप्लोजिव्स हैं। The process of production of natural stone is known as quarrying बोलते हैं इसे। Rocks having alumina और clay as their major constituent are known as argillaceous आपकी रॉक्स होती हैं। सैंडस्टोन is sedimentary rock है। Most suitable stone for building pier granite है, लेकिन ड्रॉबैक एक ही है कि ये महँगा बहुत ज्यादा होता है। बसाल्ट की अगर हम बात करें तो basalt stone is by nature volcanic है। Under heat and pressure granite can transform into granite जो ट्रांसफॉर्म होता है वो ग्निस के अंदर ट्रांसफॉर्म होता है। Quartzite and marble are by nature metamorphic है। Following stone is suitable for damp proofing, तो स्लेट का इस्तेमाल करते हैं हम इसमें। Pegmatite is an example of surface के अंदर मिलती है हमें, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक है ये। The sub classification of sedimentary rock, sedimentary rock को फिर से मैकेनिकल, केमिकल और ऑर्गेनिक बेसिस पे क्लासिफाई किया जा सकता है। Identify the process responsible for sedimentary rocks, तो अलग अलग छोटे छोटे पार्टिकल, चाहे वो इग्नियस रॉक के हों, मेटामॉर्फिक हों या सेडिमेंट्री के हों, बहुत सारे सेडिमेंट जब सेटल हो जाएँगे और कंसोलिडेट हो जाएँगे तो उनसे बन जाएगी फिर से एक और सेडिमेंट्री रॉक। केमिकली अगर हम बात करें तो कैल्शियम कंटेनिंग रॉक है मार्बल। प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है, जिप्सम की अगर हम बात करें तो यही आपसे पूछा है, plaster of Paris can be obtained from the calcination of gypsum. Calcium sulphate dot two H two O होता है जिप्सम, और अगर प्लास्टर ऑफ पेरिस की बात करें तो calcium sulphate hemihydrate half H two O होता है उसके अंदर। क्वार्ट्जाइट जो है वो क्या है, सिलिशियस रॉक है एक। Marble is an example of, marble किसका एग्जाम्पल है, मेटामॉर्फिक रॉक का एग्जाम्पल है। Granite mainly composed of quartz and feldspar particle is obtained from granite आपको किससे मिलता है, इग्नियस रॉक से मिलता है। The light weight aggregates are obtained from volcanic source के एग्रीगेट जो होते हैं वो लाइट वेट होते हैं। Which one of the following could be the specific gravity of stone to be used as a building material? 2.7 कम से कम होनी चाहिए। A stone is rejected, 10% से ज्यादा मॉइस्चर ऑब्टेन करेगा तो रिजेक्ट कर देंगे, 5% से ज्यादा नहीं ऑब्टेन करना चाहिए। Which of the following is the reason for the decrease in the use of stones? Stones जो होते हैं उनकी स्ट्रेंथ आप पर्टिकुलरली बता नहीं सकते हैं कि किस प्लेन के अलोंग कितनी है। So strength of stone can not be rationally analysed. Crushing strength of stone कम से कम 100 एमपीए होनी चाहिए। The natural bedding plane of stones and the direction of pressure in stone masonry is, आप परपेंडिकुलर रखेंगे, प्लेन के नॉर्मली लोड लगना चाहिए। What is the Mohs hardness number for topaz? Topaz के लिए 8 होता है।
टेल्क के लिए 1, डायमंड के लिए 10 होता है, फ्लोराइट के लिए 4। Which of the following is the chemical classification of rock? तो सिलिका केमिकल क्लासिफिकेशन हो गया। टफनेस इंडेक्स गुड कितना होगा अगर उसका नंबर 19 से ज्यादा है तो। In rock masses reduction in strength occurs due to the presence of relatively large quantities of orthoclase. Large quantity में अगर प्रेजेंट होगा तो उसके कारण स्ट्रेंथ में रिडक्शन आता है। Stone is placed along its natural bed ताकि लोड उसके परपेंडिकुलर लग पाए, नॉर्मली लग पाए। Marble is quarried by wedging से मार्बल को क्वेरी किया जाता है। Which of the following is hardest mineral? तो इनमें से क्वार्ट्ज, फेल्सबार, गार्नेट और एम्फीफोल में से आपका गार्नेट हार्डेस्ट है। Which of the following is the softest mineral? इनमें से सॉफ्टेस्ट जो है वो जिप्सम रहेगा। Syenite is a deep seated plutonic rock. Which of the following pairs is correctly matched? इनमें से करेक्टली मैच्ड है लाइमस्टोन जो कि एक सेडिमेंट्री रॉक है। ग्रेनाइट ग्निस में फॉर्म हो जाता है। Dolomite after metamorphism forms to marble. Which of the following is not a tool used for dressing stones? कौन सा ड्रेसिंग में इस्तेमाल नहीं होता है? तो जंपर जो आपका है वो इस्तेमाल होता है क्वेरिंग के अंदर। Which of the following stone has least percentage of water absorption? तो स्लेट का सबसे कम वाटर एब्जॉर्प्शन है out of the following. Slate हो गया, ग्निस हो गया, ग्रेनाइट हो गया, इनका सबसे कम water absorption. Which of the following stone has maximum percentage of water absorption by volume? तो शेल का मैक्सिमम वाटर एब्जॉर्प्शन होता है जो कि 10 होता है, 10% तक। ट्रैप क्या है? सिलीशियस रॉक है, सिलिका कंटेनिंग रॉक है। The chemical use to protect stones in industrial towns is baryta या बेरियम हाइड्रोक्साइड इस्तेमाल किया जाता है। The most suitable stone for building pier granite. For stones Mohs scale is used to determine hardness. Hardness of the rock can be tested in situ. किसकी मदद से हार्डनेस आप पता कर सकते हैं? हार्डनेस इनमें से किसकी मदद से पता करेंगे आप? स्किमिड रिमाउंट हैमर टेस्ट से, क्योंकि बाकी तो ड्यूरेबिलिटी के टेस्ट थे। Out of the following which may be termed as an unstratified rock? Marble unstratified rock है। शिंगल है, डिसइंटीग्रेटेड लेटराइट को शिंगल बोलते हैं। Slate and marble stone belongs to किस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं? Metamorphic rock. What must be the height of cylindrical sample for split tensile test of stone? Stone के स्प्लिट टेंसाइल टेस्ट की हाइट जो है वो 100 mm होनी चाहिए, डायमीटर 50 mm होना चाहिए, याद रखिएगा स्टोन के लिए। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं Paints के ऊपर। Paints की अगर हम बात करें दोस्तों तो पेंट क्या होता है किसी को बताने की ज़रूरत है ही नहीं। पेंट के अंदर क्या क्या होता है ये डिस्कस कर लेते हैं। बेस होता है एक सॉलिड सब्सटेंस पाउडर्ड फॉर्म के अंदर होता है, जैसे कि वाइट लेड यूज करते हैं वुड सर्फेसिस पे पेंट करने के लिए, रेड लेड जो है वो आयरन सर्फेसिस के लिए, जिंक ऑक्साइड जो भी जिंक बेस्ड Paints होते हैं उनके लिए यूज करते हैं।
व्हीकल कैरियर बाइंडर, ये एक ऑयल होता है जिसके अंदर पूरा पेंट के जो भी मटेरियल हैं, इंग्रेडिएंट्स हैं, वो सारे बने हुए रहते हैं। लिनसीड ऑयल और टंग ऑयल इसका एग्जांपल है। लिनसीड ऑयल सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। टंग ऑयल अगर सुपीरियर क्वालिटी का आपको व्हीकल कैरियर बाइंडर यूज़ करना है तो वो आप यूज़ कर सकते हैं इसमें। ड्रायर्स या प्लास्टिसाइजर्स पेंट को ड्राई करने में मदद करते हैं, ऑक्सीजन जो है ये एब्जॉर्ब करके ड्राइंग का प्रोसेस इनिशिएट करते हैं। कलरिंग पिगमेंट्स, जो भी इम्परफेक्शंस होती हैं दीवार के ऊपर, अभी कुछ कुछ हो रखा है, खराब हो रखी है दीवार, पेंट किया तो वो इम्परफेक्शन छुप गई, वो किस कारण से? कलरिंग पिगमेंट्स के कारण से। सॉल्वेंट या थिनर्स जो होते हैं ये पेंट को इजीली स्प्रेड करवाने में मदद करते हैं, तो टर्पेंटाइन इस्तेमाल किया जाता है, बेंजीन और नेफ्था भी यूज कर सकते हैं इसमें। फिर उसके बाद आते हैं कवरिंग पावर ऑफ Paints के ऊपर। तो कवरिंग पावर ऑफ Paints की अगर हम बात करें तो कवरिंग पावर को एक्सप्रेस किया जाता है in terms of area covered in square metre per litre. कितना एरिया कवर हुआ पर लीटर के अंदर। तो अगर हम प्राइमिंग कोट की बात करें तो 10 मीटर स्क्वायर एक लीटर में कवर हो जाता है, और अगर Varnish की बात करें तो Varnish के केस में ये 15 तक चला जाता है। फर्स्ट में 12, सेकंड में 15, तो 10 से लेकर के 15 तक लगभग इनकी कवरिंग पावर Paints की होती है। नेक्स्ट आता है volume of pigment in paint upon total volume of non volatile constituents of paint. इसे बोलते हैं पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन। लास्ट 2-3 साल से एग्जाम में लगातार सवाल इससे आ रहे हैं। फ्लैट होता है, सेमी ग्लॉस होता है या ग्लॉस होता है। फ्लैट के अंदर अगर हम बात करें तो 50 से 75, सेमी ग्लॉस के अंदर अगर हम बात करें 35 से 45, ग्लॉस में अगर हम बात करें तो 25 से 35 पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन होता है। जितना ज्यादा पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन उतना ही ग्लॉस कम हो जाएगा। तो जैसे फ्लैट के केस में ये ज्यादा था तो ग्लॉस कम था, ग्लॉस के केस में पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन कम हो गया आपका। एक्सटेंडर्स अगर ऐड कर देंगे पेंट के अंदर तो उससे उसका पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, लेकिन उसकी वॉशेबिलिटी, उसका ग्लोस, ये सब रिड्यूस हो जाता है। अडेजन, वॉशेबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी, ये सब रिड्यूस हो जाता है। Varnish की अगर हम बात करें तो Varnish ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशंस होते हैं, रेजिन होता है इसके अंदर एक स्टिकी सब्सटेंस और ये ट्रांसपेरेंट होते हैं, जैसे वुड के सरफेसेस के ऊपर Varnish हम करवाते हैं। सो रेजिन्स या रेजिनस सब्सटेंस जो होते हैं, कोपाल, लैक, शेलाक, इनका यूज कर सकते हैं। एम्बर, मैस्टिक, गम डैमर, ये भी यूज हो सकते हैं। ड्रायर इनके अंदर इस्तेमाल होंगे, litharge, white copper, lead sulphate. Solvent जो होंगे वो रेजिन के ऊपर ही डिपेंड करेगा कि किस प्रकार का रेजिन है। बॉइल्ड लिनसीड ऑयल का यूज कर सकते हैं अगर एम्बर या कोपाल है आपके पास। Methylated spirit of wine use कर सकते हैं, लैक और शेलैक है, एंड सो ऑन, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। टाइप्स ऑफ Varnish की बात करेंगे तो अगर ऑयल यूज किया है तो ऑयल Varnish, स्पिरिट यूज किया है स्पिरिट हो जाएगा, टर्पेंटाइन Varnish या वाटर वार्निशेज हो सकते हैं। इनेबल की अगर हम बात करें तो इसके अंदर जिंक ऑक्साइड जैसे बेसिस प्रेजेंट होते हैं।
कलरिंग पिगमेंट जैसे हमें चाहिए होते हैं वैसे यूज कर सकते हैं। एनेमल पेंट जो होते हैं वो इंटरनल और एक्सटर्नल वर्क्स के लिए यूज किए जा सकते हैं। एप्लीकेशन ऑफ वुड वर्क के ऊपर भी इनको किया जा सकता है। एसिड रेजिस्टेंस होते हैं, not affected by alkalis, gases and are waterproof. तो एनिमल Paints आपने आजकल देखे होंगे यूज होते हैं। The surface of wood is rubbed with the sand paper, clean करते हैं, फिर प्राइमर कोट लगाएंगे, फिर उसके बाद इनका कोट यूज कर सकते हैं। डिस्टेम्पर का मतलब होता है सिंपल पानी के अंदर चौक यूज कर लिया, कलर यूज करना है तो कलर भी यूज कर लिया, so that is distemper. Paint fade होने लग जाता है, इसके कुछ पोर्शन फ्लिक, फ्लिकिंग, इनकी फ्लेकिंग या पीलिंग, पील अवे होने लग जाते हैं, एडहेजन कम हो जाता है इनके बीच में। बीच में अगर एयर या मॉइस्चर एंट्रैप हो गया तो ब्लिस्टर्स फॉर्म हो जाते हैं, इसमें वाटर वेपर्स अगर अंदर एंट्रैप हो गई। ब्लूम्स के केस में ये डल पैचेस बनने शुरू हो जाते हैं। रनिंग के केस में आपको पेंट जो है वो बह के आगे निकल जाता है, तो कुछ सरफेस अनकवर्ड रह जाता है। रिंकल्स, बहुत ज़्यादा थिक पेंट अगर आपने कर दिया तो रिंकल्स दिखेंगे पेंट के अंदर आपको। ग्रीनिंग के अंदर पेंट कर देने के बाद भी अगर अंदर का सरफेस क्लियरली दिख रहा है तो ग्रीनिंग हो गई। एफ्लोरेसेंस के अंदर क्या होगा, यहाँ पर एल्कलीज के कारण वो स्पॉट्स अगर पेंट के ऊपर बन रहे हैं। ब्रश मार्क्स, अगर ब्रश अच्छा नहीं यूज किया या फिर ब्रश करने वाला अच्छा नहीं है जो उसको पेंट कर रहा है तो ब्रश के निशान रह जाएंगे अगर। The distemper is use to coat, distemper का इस्तेमाल इंटीरियर सरफेसेस के लिए करते हैं, एक्सटीरियर के लिए नहीं करते हैं। The most commonly used base for timber painting is white lead. The most durable varnish is oil varnish, सबसे ज्यादा ड्यूरेबल होती है। स्नोक्रीट जो है वो एक वाइट, जो Cement होती है, waterproof cement. In paints the pigment is responsible for, colour के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। रेजिन्स जो होते हैं वो स्टिकी सब्सटेंसेस होते हैं, पानी के अंदर सॉल्यूबल नहीं होते हैं, स्पिरिट में सॉल्यूबल होते हैं, Varnish में इस्तेमाल किए जाते हैं। पुट्टी के अंदर क्या होता है, पाउडर चॉक होता है और लिनसीड ऑयल होता है इसके अंदर। Base material for distemper chalk होगा, वाटर होगा उसके अंदर। टर्पेंटाइन ऑयल का इस्तेमाल करते हैं हम किसके लिए, टर्पेंटाइन ऑयल का यूज करेंगे एक थिनर के लिए। फिर detachment of paint film from the surface is known as, उसको हम क्या बोल देंगे, डिटैचमेंट होना पेंट फिल्म का, फ्लेकिंग या फिर पीलिंग बोल देंगे। The paints that are most resistant to fire are, fire resistant paint जो होते हैं वो एस्बेस्टोस पेंट होते हैं। Which of the following is the homogeneous solution of resins in alcohol, varnish होते हैं। Which of the following is used as a carrier in paint, तो लिनसीड ऑयल का यूज करते हैं कैरियर में। एडिंग एक्सटेंडर्स, एक्सटेंडर्स के कारण पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन इंक्रीज कर जाता है, ग्लॉस रिड्यूस हो जाता है, वॉशेबिलिटी रिड्यूस हो जाती है, एडेजन रिड्यूस हो जाता है। Which of the following is added at as vehicle in paints, vehicle इनमें से कौन है? सुपीरियर क्वालिटी की बात करें तो टंग ऑयल वरना linseed oil. What is the full form of PVCN, pigment volume concentration number. Which type of varnish is used on hardwood substances, hardwood substances के अंदर फ्रेंच पॉलिश यूज की जाती है। In paints, vehicle is an oil to which the base is mixed, vehicle carrier binder. When paint is applied in three coats, पहले कोट को हम क्या बोलते हैं, प्राइमिंग कोट, फिर अंडर कोट आता है, फिर फिनिशिंग कोट आता है हमारे पास।
Then comes कुछ और miscellaneous terms. Bitumen, asphalt, tar की अगर हम बात करें तो Bitumen एक स्टिकी ब्लैक सब्सटेंस है, रोड पेवमेंट्स को कंस्ट्रक्ट करने में इस्तेमाल होता है ये। Asphalt की बात करें तो Bitumen, सैंड, एग्रीगेट ये सब मिक्स हो गया तो Asphalt बन गया। कोल टार की बात करें तो डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल से या फिर वुड से हमें ये मिलता है। Bitumen अगर पेवमेंट्स के अंदर यूज कर रहे हैं तो पेविंग ग्रेड का, इंडस्ट्रियल वर्क में यूज हो रहे हैं तो इंडस्ट्रियल ग्रेड का आपका Bitumen कहलाता है। नेक्स्ट आते हैं ब्लोन Bitumen. अगर एयर को पास करके हाई प्रेशर से आपने Bitumen को बनाया है तो ब्लोन Bitumen कहलाएगा। कट बैक का मतलब उसके अंदर अगर कुछ सॉल्यूशंस आपने डाल दिए हैं जिससे आप उसकी डेंसिटी को रिड्यूस कर रहे हैं या फिर आप यूं कह लीजिए कि उसकी विस्कोसिटी को एडजस्ट कर रहे हैं तो वो आपका कट बैक वाला Bitumen हो जाएगा। प्लास्टिक Bitumen इसके अंदर थिनर होगा, कुछ इनर्ट फिलर भी होगा इसके अंदर। Straight run bitumen, it is the bitumen being distilled to definite viscosity और penetration without further treatment. Viscosity, ductility, softening point, resilience, ये कुछ Bitumen की प्रॉपर्टी है। टार जो है वो आर वन से लेकर के आर टी फाइव ग्रेड तक आप इनको कैटेगराइज करते हैं। हिल रोड्स के अंदर इस्तेमाल जो यूज होता है वो आर टी वन होता है। R T two standard surface painting में यूज होता है। आर टी थ्री की अगर हम बात करें सरफेस पेंटिंग या रिन्यूअल कोट्स में यूज होता है। R T four pre mixing tar macadam में और ग्राउटिंग के अंदर आर टी फाइव इस्तेमाल होता है। टार अगर कोल से बनाया तो कोल वाला, वुड से बनाया तो वुड वाला। डिस्टिलेशन ऑफ बिटुमिनस शेल से अगर बनाया है तो मिनरल टार कहलाएगा। Asphalt ऑलरेडी अभी भी डिस्कस किया था हमने कि Bitumen के साथ साथ कुछ और मटेरियल्स जो हैं वो भी हम मिक्स कर देते हैं। गैल्वेनाइज्ड आयरन मतलब आयरन के ऊपर आपने जिंक की कोटिंग लगा दी जिससे कि वो इकोनॉमिकल हो गया, इसको हम बोल देते हैं जी आई, गैल्वेनाइज्ड आयरन। तो इसकी शीट भी हो सकती है, इससे ट्रंक्स बना सकते हैं, कंटेनर्स बना सकते हैं, कम कॉस्ट होगा और इसके ऊपर जिंक की कोटिंग लगने से अब ये इसमें कोरोजन भी नहीं होगा। Aluminium third most plentiful element है, आपको पता है, बॉक्साइट से फॉर्म होता है। इसकी डेंसिटी जो है वो Steel के वन थर्ड होती है, स्ट्रेंथ अच्छी होती है, खराब नहीं होता इतने जल्दी, हल्का होता है, तो इसीलिए एविएशन इंडस्ट्री के अंदर भी इसका इस्तेमाल होता है। Production of two K G of production of one K G of aluminium requires two K G of alumina. एक किलोग्राम एल्यूमिन अगर एल्यूमिनियम बनाना है तो उसके लिए दो किलोग्राम एल्यूमिना लाना पड़ेगा और दो किलोग्राम एल्यूमिना के लिए लगभग चार किलोग्राम बॉक्साइट लाना पड़ेगा। तो चार किलोग्राम बॉक्साइट से एक किलोग्राम एल्यूमिना आपका बनता है। मेल्टिंग पॉइंट 660 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। Steel पूरा का पूरा Steel डिजाइन चैप्टर में पढ़ लेते हैं। उसके बाद बात करें अगर हम प्लास्टिक्स की, तो प्लास्टिक क्या होता है बताने की जरूरत ही नहीं है, अलग अलग टाइप्स के प्लास्टिक होते हैं उनकी बात कर लेते हैं। सो प्लास्टिक्स आपके पास विद रिस्पेक्ट टू हीट का अगर बिहेवियर देखेंगे तो थर्मोप्लास्टिक, थर्मोसेटिंग, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग होमोजीनियस, हेट्रोजीनियस, फिजिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग देखेंगे तो रिजिड, सेमी रिजिड, सॉफ्ट या इलास्टोमर्स होते हैं हमारे पास।
अब थर्मोप्लास्टिक्स की अगर हम बात करें तो थर्मोप्लास्टिक वो इलास्टिक्स होते हैं, वो प्लास्टिक होते हैं जिनको एक बार हीट किया तो सॉफ्ट हो गए, ठंडा किया हार्ड हो गए, फिर से हीट किया तो सॉफ्ट हो गए। तो ऐसे अगर रिपीट कर सकते हैं आप उन्हें तो थर्मोप्लास्टिक्स बोलते हैं। तो पॉलीविनाइल क्लोराइड, PVC, पॉलीअमाइड, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की अगर हम बात करें तो एक बार हीट किया तो जो शेप देनी है दे दीजिए, उसके बाद अगर आप उसको कूल करके दोबारा से हीट करेंगे तो अब आप उनको फिर से रीयूज नहीं कर पाएंगे। तो लगभग 127 से 177 डिग्री सेल्सियस तक इसको हीट किया जाता है। इनके एग्जांपल्स जो हैं वो epoxies, polyesters, nylon, silicones etcetera, ये सब इनके एग्जांपल हैं। होमोजीनियस कार्बन के स्ट्रक्चर अगर प्रेजेंट है उसके अंदर तो होमोजीनियस कहेंगे। इसके अलावा कुछ और आ गया, कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, तो हेट्रोजीनियस प्लास्टिक हो जाता है। Rigid plastic, semi rigid, soft plastic, elastomers, तो ये अलग अलग मैकेनिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग जैसे जैसे उनका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी रिड्यूस होता जाएगा वैसे वैसे हम इनकी कैटेगरीज बता रहे हैं। फिर आते हैं PVC, पॉलीविनाइल क्लोराइड, थर्मोप्लास्टिक है ये, ऑब्जेक्टिव में यही क्वेश्चन पूछता है, PVC is thermosetting, thermoplastic कैसा है, तो ये थर्मोप्लास्टिक है और पाइप्स के अंदर इस्तेमाल होता है। पॉलीथीन टेरिपथैलेट या पीईटी या पीईटी शॉर्ट में इसको बोल देते हैं। Most widely produced plastic in the world, सबसे ज्यादा कौन सा है, पीईटी है। फिर उसके बाद पॉलीथाइलिन है, तो इसके अंदर लो डेंसिटी का आता है, हाई डेंसिटी का आता है। लो डेंसिटी जो पॉलीबैग्स जो बैन हो गई, जो यूज नहीं करने चाहिए, हाई डेंसिटी पॉलीथाइलिन जो ये कंटेनर्स होते हैं हमारे पास। CPVC होता है क्लोरिनेटेड पॉलीविनाइल क्लोराइड, वर्केबल होता है, मशीनिंग यूज कर सकते हैं, वेल्डिंग और ऐड कर सकते हैं, इनकी भी पाइप्स यूज होती हैं। कोरोजन रेजिस्टेंस होता है, हाई टेम्परेचर पर भी ये सस्टेन करता है। फिर आते हैं PPF, polypropylene fibre, 100% synthetic fibre होता है, which is transform from 85% polypropylene, thermoplastic nature का होता है। बस ये एग्जांपल्स याद रख लीजिएगा कि ये क्या होते हैं। Glass की अगर हम बात करें तो Glass को ऑब्टेन किया जाता है सिलिका, चॉक, Lime और पोटाश। लगभग 1100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर हम इनको मिलाते हैं। मेजर इंग्रेडिएंट है सिलिका, पोटैश, सोडा। सिलिका का काम है मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट इसका। Potash, it renders glass infusible and gives fire resistant property. Soda जो है वो फ्यूजन ऑफ Glass आपस में मिक्स करवाने का काम करवा करवा रहा है वो। Lime provides durability and toughness, और कलर्ड जो होते हैं ब्रोकन Glass पीसेस होते हैं, तो उससे ओवरऑल कॉस्ट कम हो जाता है या इकोनॉमिक हो जाता है Glass को फॉर्म करना। शीट Glass हो सकते हैं जो कि 2 से 6 एम एम थिकनेस के अंदर प्रेजेंट होते हैं, डोर्स विंडोज के अंदर यूज होते हैं। प्लेट Glass जो आपके होते हैं ग्लेजिंग वर्क या जो टेबल्स होते हैं, जो आप डाइनिंग टेबल देखते हैं, ये सब किसके होते हैं, प्लेट Glass के। कलर्ड Glass, अगर कलर पिगमेंट आपने ऐड कर दिया तो कलर्ड Glass हो जाएगा। वायर्ड Glass जो होते हैं ये फायर जो एस्केप डोर्स होते हैं उनके ऊपर आप देखते होंगे इनको, तो fire proof doors, high class roofing works, इनके अंदर इनका इस्तेमाल होता है। लैमिनेटेड Glass जो होता है जो व्हीकल्स के विंड स्क्रीन, जिसको शीशा बोल देते हैं हम आगे वाला, वो शीशा नहीं होता एक्चुअल में, विंड स्क्रीन बोलते हैं, जो कार का मेन स्क्रीन होता है जिसके थ्रू हम रोड को देखते हैं, तो वो विंड स्क्रीन जो बनती है वो लेमिनेटेड Glass की बनती है। उनके अंदर प्लास्टिक्स की लेयर्स होती हैं और Glass होता है बीच में, तो जिसकी वजह से जब भी वो टूटता है तो वो बाहर ही गिरता है, हमारे अंदर नहीं गिरता। अंदर भी गिरता है तो बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में गिरता है, वो नुकसान नहीं पहुंचाता है। So sheets of glass glue together with celluloid layer. Bullet proof glass जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा थिक के होते हैं, हैवी थिकनेस के होते हैं, लगभग चालीस चालीस एम एम थिक होते हैं। मतलब बुलेट उनके थ्रू पेनिट्रेट नहीं कर सकते, इम्पैक्ट तो कर ही सकती है, बहुत सारी शीट्स लगी हुई होती हैं, एक दूसरे से प्रेशर से वो ज्वाइंट होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि बुलेट उनके थ्रू ही पास नहीं हो सकती। कंटिन्यूस अगर फायर किया जाएगा एक ही जगह पर तो तो ऑब्वियसली बुलेट प्रूफ Glass जो है उसके थ्रू भी वो पास कर जाएगा, लेकिन हाँ दूर से किया जाएगा तो चांसेस है कि उस पर कुछ निशान बनेंगे, इंप्रेशंस बनेंगे, लेकिन कंप्लीटली पेनिट्रेट नहीं करेगी। फाइबर Glass के अंदर अगर हम बात करें तो Glass वूल से वो बनता है, वियर एंड टीयर रेजिस्टेंट होता है, थर्मल या साउंड इंसुलेशन में इस्तेमाल होता है। फिर उसके बाद फ्लिंट Glass होता है, जहां पर भी आपको बहुत ज़्यादा शाइन करता हुआ Glass चाहिए तो वहां पे फ्लिंट Glass का यूज़ कर सकते हैं। Glass ट्रांसपेरेंट होता है, ये पता है आपको, स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए, वर्केबिलिटी, आप उसको जो शेप में मोल्ड करना चाहें मोल्ड हो जाए। ट्रांसमिटेंस की अगर हम बात करें तो लाइट उसके थ्रू कितनी ट्रांसमिट हो सकती है वो ट्रांसमिटेंस है। यू वैल्यू क्या होती है? U value represents the amount of heat transferred through the glass. If a glass is said to be insulated then it should have lower U value. तो जो भी आप जैसे नहीं रिसेंटली कई कार्स आती है तो उनके अंदर ऐसे सनरूफ्स होते हैं जो सनरूफ कार के अंदर हीट बहुत ज़्यादा प्रोवाइड कर देते हैं, तो उन ग्लासेस के जो यूज़ किए गए उनकी यू वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से इतनी हीट को वो अंदर अलाउ कर रहे हैं। तो आप पूछ सकते हैं जब भी कोई कार खरीदने जाएं कि ये जो Glass यूज़ हो रहा है उसकी यू वैल्यू क्या है या कितनी हीट को वो अलाउ कर रहे हैं। रिसाइकलेबल वो प्रॉपर्टीज उनकी होनी चाहिए। The ultimate tensile strength of structural mild steel is 420 newton per mm square. Bitumen solid state में है तो Asphalt बोलेंगे, सेमी फ्लूइड में है तो मिनरल टार, फ्लूइड के अंदर है तो पेट्रोलियम। Bitumen जनरली ऑब्टेन किया जाता है पेट्रोलियम प्रोडक्ट से। Modulus of elasticity of high strength steel जो है वो माइल्ड Steel के बराबर ही होती है, सारे Steel का Young's modulus of elasticity same है। Polyvinyl chloride PVC is a thermoplastic material है। Which one of the following types of steel is used in manufacturing of rails? Manganese steel इस्तेमाल होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। As per IS code concrete should be cured at 27 degree Celsius. Split tensile test 2P upon pi DL होता है।
Impact test are used to determine toughness के लिए इंपैक्ट टेस्ट यूज करते हैं। Which of the following oxide is maximum in cement, तो कैल्शियम ऑक्साइड होता है। बुलेट प्रूफ Glass जो बनाया जाता है उसके अंदर लेयर्स किसकी लगी हुई होती है, हाई स्ट्रेंथ प्लास्टिक की। Which of the following constituent in the manufacturing of glass acts as an accelerator for the fusion of glass and excess of which will be harmful? तो सोडा जो है ये काम करता है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो को अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर सकते हैं और ये जैसे ही लाइव स्ट्रीम खत्म होती है आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं। और साथ ही साथ में आप ये जानकर भी खुश हो सकते हैं कि लगभग लगभग हमने 920 के आसपास 920, 920 पेजेस अभी हमने पढ़े हैं एक session के अंदर कंटिन्यूअसली। कल ट्रैफिक इंजीनियरिंग भी कर लेंगे और सिविल 101 जो है उसके ऊपर हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का मैराथन session करेंगे कल शाम को 8 बजे से। सो मेक श्योर आप वो अटेंड कर लें अगर आपको स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पढ़ना है या पूरा रिवाइज करना है विद क्वेश्चंस। ठीक है दोस्तों, thank you so much for your love, thank you so much for your support और इसी तरीके से बस बने रहिए। उम्मीद करता हूँ कि इस session की वजह से कुछ आपकी हेल्प हो पाई होगी। TELEGRAM CHANNEL पर इसका PDF मिल जाएगा, TELEGRAM CHANNEL का लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा और अपने दोस्तों के साथ आप इसे शेयर कर सकते हैं। सारी स्लाइड्स लगभग 925 के आसपास थी, जिसमें से ये thank you वाली और स्टार्टिंग वाली दो मान सकते हैं, दो हटा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, thank you so much. और लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद कमेंट करके आप अपने वैल्यूएबल इनपुट्स यहाँ पर बता सकते हैं और आपके जो भी सजेशंस हैं वो भी आप बता सकते हैं। ये session कैसा लगा इसके बारे में भी आप ज़रूर बताइएगा। Thank you so much, take care, bye bye, good night. खुश हो जाइए कि आपने मेहनत की, आपने पढ़ाई की, उसके बाद आप आज जाकर सो रहे हैं। हमेशा अपने आप को कोसना अच्छा नहीं होता, हमेशा अपने आप को ऐसे तंग करते रहना कि तुम आज कुछ नहीं किया, आज कुछ नहीं पढ़ा, अभी ये पढ़ना है वो पढ़ना है। कभी ना कभी अपने आप को अप्रिशिएट भी करना चाहिए। जो काम आप करते हैं उसको भी अपने आप को भी बताना चाहिए कि हाँ तुम अच्छा कर रहे हो, कल और ज़्यादा अच्छा करोगे। Okay, thank you so much, take care, bye bye, good night.